जैन दोस्तों आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत ही बढ़ी होंगे ये वीडियो है रिगार्डिंग CA Final SFM Revision Mergers and Acquisition की चाप्टर का ठीक है इससे पहले कि हम आगे बढ़ें कुछ बाते आप लोगो को बता देता हूँ कि अगर आपने हमारा ये चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर लीजे क्यूंकि हम लोग ऐसे कई सारे वीडियोज FR और SFM के आयने वाले दिनों में भी लेके आने वाले है FR के लाइब सेशन भी हम लोग बहुत जल्दी कर लोगो को इस वीडियो के बारे माँ बता देता हूँ कि यह रिविजिन वीडियो है SFM के रिविजिन वीडियो जहीं यानि अगर आप ये चाप्टर देख रहे हैं सबसे पहले ये सबसे लास् रिकॉर्ठ हुआ है बागी के चाप्टर के बार तो इसमें बहुत सारे concept ऐसे हैं जो दूसरे chapters में cover किये गए हैं तो जो concept दूसरे chapters में cover किये हैं यहाँ पे cover नहीं किये गए हैं इस video को बनाते समय दूसरा हमने सिर्फ ICI module की पूरी तरीके से मदद ली है यानि जो पढ़ाय है वो ICI module से पढ़ाय हुआ writing time नहीं दिया गया है आप लोगों को क्योंकि institute की answers वहाँ पे हैं मैं यह उमीद करता हूँ कि आप लोग जब यह video देख रहे हैं solve कर रहे हैं मेरे साथ तो आप calculator के उपर सारे calculation ज़रूर कर रहे हैं जो हम लोग बूल रहे हैं तो calculation आप साथ साथ में देख रहे हैं और presentation आप institute को आपके सामने हैं तो आपको एक idea आ रहा है कि किस तरीके चाहा हम लोग पंसर को प्रेजेंट करना है विटियो duration हम लोगों ने यह 100 hours लिखा है हाला कि 100 hours दया नहीं है roughly 65 hours तक के यह complete हुआ है हमारा target था कि हम RTP, MTP के भी questions को इसमें cover कर लेंगे यानि काफी सारे questions को cover कर लेंगे पर comparatively वो फिल्हाल नहीं हो पाया because of results और हमारी FR की जो batch start भी उससे related however मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जैसे total recall हमारे FR के हैं वैसलि हम SFM की भी सारे chapters के total recall लेके हैं इस सारे videos हम लोग उने chapter wise डाले थे और दो महिने में videos आने वाले थे तो बस अब July end हो रहा है June के start से हम लोग उने शुरुआत किया था July end में ये last video हम लोग upload कर रहे हैं हम doubt solving नहीं provide कर रहे हैं SFM की reason being मेरा काफी समय FR की batch और FR की students के पीछे जाता है तो फिलहाल अभी time availability नहीं है और हमने पूरा का पूरा SFM free provide किया है पर हम definitely से doubt solving live sessions in future जरूर लेख आएंगे ठीक हैं आप सभी से request है कि क्योंकि हम पूरा SFM free provide कर रहे हैं तो please हमारे जितने भी videos हैं ये share कीजे जो भी students है सभी लोग के लिए helpful रहेगा क्योंकि पूरा का पूरा content हम free provide कर रहे है so all the best and thank you for watching the videos आप continue कर सकते हैं यहां से ये video thank you so हमारा अगला chapter और last chapter जो हम record कर रहे है is mergers acquisitions corporate restructuring जैसा कि नाम बता रहे है पहला part अगर हम पढ़े mergers acquisition तो बता रहे है कि आप किसी entity को acquire कर रहे है तो अगर आप किसी entity को acquire करेंगे तो आपने कितने share देना चाहिए या अगर आप दे चुके है तो उसकी value कितनी है उस entity के value determined करना उस entity को कितने share देना चाहिए अगर आप cash देक own acquire कर रहे है तो कितना cash देना चाहिए उसके कारण आपके EPS पर क्या impact होगा, आपके PE पर क्या impact होगा, value of the organization जो पर क्या impact होगा, वो सारी की सारी बाते डिसक्स की गईगे इस chapter के अंदर, ठीक है, तो हम इन्हें solve करने की कोशिश हरेंगे, अब तक हमने जितने भी chapters पड़े, हम mutual fund में बोल सकता हूँ कि is easiest, उससे थ बोड़ा उपर आता है, ठीक है, पर फिर भी comparative SFM का हम लोग पूरा portion देखें, तो इसमें ये easy ही कहलाएगा, बहुत जादा difficulty कहलाएगा, financial ratios जो होता है, ratio analysis वागेरे, उसमें हम लोगोंने कई तरह के ratios पड़े हैं, हम कही ना कहीं उन ratios को यहाँ पर use करने माले हैं, तो ratios का का ही काम पड़ेगा, पर वो repeated ratio जाएगा, बहुत जादा मेनत नहीं रहेगी, initially थोड़ा अजीब लगेगा, पर एक बार सारे questions हो गया ना, तो practice हो जाएगी, आदत हो जाएगी, क्योंकि एक ही चीज़ा बार बार करते रहेंगे, उस तरह के से, ठीक है, तो मैं शुरुआत ही तो types दो होते हैं, आप किसी entity को acquire कर रहे हैं, तो cash दे के acquire कर रहे हैं, दूसरा shares दे के acquire कर रहे हैं, जब आप किसी entity को acquire करते हैं, तो आपका value of the firm कैसे change होता है, उसमें एक synergic benefit होता है, उसका भी calculation कभी कभी आता है, तो बस उतना ही है, उससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं ह तो mergers and acquisition में, इस chapter में जो data दिया है ना, वो data निकालना अगर आपको आता है, तो फिर आपको M&A की field में काम मिलता है, ठीक है, I hope आप लोगों को एक base idea मिल गया, मैं आपको request करूँगा, कि जो TYK के questions है, उसमें question number 20 open कीजिए, 20, हम शुरुबात वहाँ से करेंगे, question number 20 था की 28 था, 20 था, हाँ 20 था, 20, open कीजिए, following information relating to acquisition acquiring company, अभिमान, and target company, अभिशेक, अभिमान वो company है, जो acquire करना चाहता है, किसको, अभिशेक कमनी को, तो अभिमान को क्या बोलेंगे, acquirer, और अभिशेक को क्या बोलेंगे, acquiree, ठीक है, चलो, both companies are promoted by multinational company Trident, the promoter's holding is 50 and 60 percent, तो यह जो Trident है, यह promoter है, और इसके पास 50 percent shares है, अभिमान के 60 percent shares है, अभिशेक के, ठीक है, फिर उनका कुछ data दिया है, data में free float market capitalization दिया है, free float market capitalization, free float market capitalization मतलब वो वाले shares का market capitalization, जो market में freely floated है, याने वो shares जो promoter के पास नहीं है, समझ में है, freely floated है, मतलब promoter के पास नहीं है, याने in case of अभिमान, यह बात कर रहे हैं, 50 percent shares की जो promoters के पास नहीं है, and 40 percent shares of अभिशेक की जो promoters के पास नहीं है, उनका market capitalization, market capitalization कैसे निकलता है, market capitalization is market price of the share multiplied by number of shares, market price multiplied by number of shares is market capitalization, यह free float है, free float मतलब market में freely available shares, याने अदधान promoter share multiplied by share price, multiplied by share price, आप उपर देखेंगे तो आपको share capital दिया हुआ है, 200 lakh अभिमान का, 200 lakh अभिमान का, और नीचे दिया हुआ है 100 rupees paid up value per share, paid up value per share, बरबर है, इसका मतलब shares कितने हैं अभिमान के market, total, total shares कितने हैं अभिमान के, तो अपन बोल सकते हैं 2 lakh shares है, 100 each, 2 lakh shares 100 each, इसमें से 50 percent promoters के पास है, 50 percent promoters के पास है, मतलब market में 1,00,000 share market में 1,00,000 share same कोशिश कीजिए अभिशेट में निकालने की share capital 100,00,000 share capital 100,00,000 face value 10 है market में total 10,00,000 share market में total shares 10,00,000 share market में 40% है याने 4,00,000 share आपको ये 4,00,000 share के basis पे अभिशेट का market price मिल जाएगा share का आसान विक्कत नहीं भी कुछ पैसी अभिमान कब भी निकल जाएगा चलो आगे बढ़ते हैं फिलाल बोलता है दोनों कमनी के shareholders को justice करना है जाहिर सी बात है एक कमनी दूसरे कमनी को acquire कर रही है वो अपने shares देगी इसलिए justice करने की बात हो रही है shares देगी for this the swap ratio यह swap ratio वर्ड से आपको समझ में आएगा कि एक कमनी दूसरे कमनी को shares देना चाहती है swap ratio are assigned to different parameters by the board of directors as under कि book value के basis पर अब देको exchange ratio define होगा एक कमनी दूसरे कमनी को share दे रही है तो उसका exchange ratio define होगा तो कैसे define होगा वो बोलता है आप book value के basis पर define करो दोनों के आप EPS के basis पर define करो दोनों के आप market price के basis पर decide करो दोनों के ठीक है अरे तो तीनों में से कौन सा लूँ तो तीनों का उन्होंने weight दे दिया कि book value का 25% लीजेगा जो भी ratio बनता है EPS का 50% ले लीजेगा जो भी ratio बनता है market price का 25% ले लीजेगा जो भी ratio बनता है Sir ratio कैसे निकलेगा निकाल लेंगे पर पहले book value जाने तो सही दोनों कमनी का पहले EPS तो जाने है पहले market value तो जाने है फिर आगे बढ़ेंगे market value तो हम निकाल चुके थे मतलब और ली तो निकाली चुके थे अना लिखके निकाल लेंगे अभी EPS निकल जाएगा book value निकल जाएगा कोई बड़ी बात नहीं है पहले इतना कर लेते हैं फिर आके दिमाग लगाएंगे ठीक है चलिए तो सबसे पहले हम बना देते हैं table अभी मान अभी शेक हमेशा ध्यान रखिएगा कौन अक्वाइर है और कौन अक्वाइरी है ये जानना बहुत ज़रूरी होते है ठीक है चलिए तो सबसे पहले तो market value निकाल देते हैं share capital 200 और 100 एक काम करते हैं सबसे पहले book value निकाल लेते हैं क्योंकि reserves भी दिये हैं reserve 800-500 हमको पता है कि जो book value है जो book value है मतलब nothing but network book value is nothing but network तो ये 1000 है ये 600 है shares कितने हैं तो हमने निकाले थे 2,10,000 2,10,000 ये तो आप समझ गया होंगी face value के basis पे face value के basis पे हमने निकाले थे तो book value per share book value per share 500 और 60 500 और 60 I've got this clear network को divide कर दिया number of shares network को divide कर दिया number of shares है face value से divide किये थे share capital को तो number of shares आ गये थे चल अब उन्होंने बुला था free float market capitalization उसके पहले मैं promoters share लिख देता हूं promoter share पहले वाले case में 50% थे 1,00,00, दूसरे वाले case में 6,00,00 थे मतलब free float shares कितने हैं free float shares 1,00,00 और 4,00,00 free float market capitalization दिया हुआ है free float market capitalization 400 और 128 400,00,00 और 128,00,00 इसका मतलब market price per share इक तो कुछा था book value per share फिर भोला market price per share free float जो भी capitalization है divided by free float के shares free float के shares भई, market price multiplied by number of shares market capitalization मिलता है market price multiplied by free float shares free float market capitalization मिलता है free float market capitalization से free float share divide कर देंगे market price per share मिल जाएगा तो यह आ रहा है 400 और यह आ रहा है 32 I hope it is clear चल और आखरी पूचा था EPS आखरी पूचा था EPS EPS के लिए earning चाहिए यार earning तो दिया नहीं पर PE दिया है PE price earning multiple 10 और 4 PE multiplied by EPS price earning multiple multiplied by EPS is nothing but market price of the share या market price of the share divided by EPS is nothing but PE तो जब यह दोनों पता है तो EPS निकालना कौनसी बड़ी बात है हाना तो EPS क्या होगा 40 और 32 divided by 48 I hope यहां तक के figures सही आये हैं तो अपन पहले question number 20 में यहां तक के figures compare कर लेते हैं ठीक है नंबरों share 12 book value per share 500 हमारा 400 आया था कहा नहीं 500 ही आया था free float market capitalization hence total market capital market price 2400 और 32 और EPS 48 ठीक है तो यहां तक के तो अपन एकदम सही पहुंचे हैं तो अब आ जाते हैं swap ratio पे कि भई swap ratio क्या होना चाहिए swap ratio अगर मैं book value के basis पे निकालू ठीक है ना swap ratio निकलने की कोशिश करते हैं हम दोक और swap ratio सबसे पहले तो निकालते हैं book value के basis पे कि क्या होना चाहिए तो अपन जब exchange ratio बोल रहे हैं on the basis of book value per share आपन बोल रहे है कि अभीमान का एक share 500 का मैं आपन झालते हैं और अभी एक a 60 है अभीछक का उस्च में देना आपन बोल रहए हए तो अपन एक share लिएक शेर तो नहीं देंगो बना 500 का 60 का दूदकों का, it doesn't make sense तो आपन बोलेंगे कि यह 90 का share और यह तेरे जादा शेर लेंगे ताकि हम हमारा एक शेर दे स्वेव उसके कितने शेर ले रहा है भी शेख के बदले ये मोटिव नहीं है रेचो कैसे नीकालेंगे रेचो का लेडियों आप प्सक्रा inspired बात ही दे43 को मैं मेला कितना शेर दोग औ η एक शेर क के बदले मेल मेरा कितना share दूँगा ठीक है I hope it is clear समझ में है अगर आपको ऐसा ratio निकालना है तो ratio हमेशा रहेगा acquire का जो भी चीज आप ले रहे हैं वो numerator में और acquirer का जो भी है वो denominator में ठीक है ना उससे आपको ratio मिलेगा यानि क्या book value per share के basis पे swap ratio बोलूँ तो 60 divided by 500 60 divided by 500 यानि 0.12 यह 0.12 क्या बोलना चाहता है कि भाई मैं मेरा ते को 0.12 share दूँगा तेरे एक share के बदले मैं मेरा ते को 0.12 share दूँगा तेरे एक share के बदले ठीक है I hope यहाँ तक कि पुरा का पुरा clear है आगे बढ़ते अगला ratio है EPS EPS जैसा मैंने बुला same pattern continue कीजिए acquiring numerator में और acquiring denominator में तो 8 divided by 40 0.2 यानि यह बुलना चाहता है कि भाई मैं तेरे एक share के बदले मेरा 0.2 share दूँगा 0.2 अभिमान का 0.2 share जाएगा अभिशेक के एक share के बदले ठीक है तीसरा है market price market price यानि 32 by 400 32 by 400 ठीक है तो यहाँ पे वह आपको यहाँ पे किता हा रहे है तो इस विल बी 32 divided by 400 0.08 0.08 चलिए पहले वाले का 25% लेना है दूसरे वाले का 50% लेना है और आखरी वाले का भी 25% लेना है तो इस इस 0.12 into 25 0.2 into 50 and 0.08 into 0.25 सब मिला के 0.15 ठीक है ना अड़ करना है इनको आपस में यहाँ तक निकाल ली जा रहा है कि नी आ रहा है देख लीजे एक बाद एक बाद देख लीजे मतलब अभिशेक के एक शेयर के बदले अभीमान अपना 0.15 शेयर देगा अभिशेक के एक शेयर के बदले अभीमान अपना 0.15 शेयर देगा तो number of shares to be issued number of shares to be issued सामने वाले के shares है 10 lakh ठीक है 10 lakh ही है so 10 lakh in 2.15 1.5 lakh 1.5 lakh I hope it is clear what is the swap ratio based on above weights तो पहला part अपना हो गया let's compare the answer 0.15 चले coming back तो बस इन question में ऐसे ratios आ सकते हैं आप लोगों को range of share transfer आ सकते हैं जैसे range of share transfer अगर मैं आपको बोलूँ range of share transfer तो ये तीन methods आ गए एक book value आ गया, एक EPS आ गया, एक market price आ गया अभी के लिए हम एक rough idea समझ रहे हैं कि हम minimum shares किते देंगे सामने वाले को rough idea अभी कुछ ये exact नहीं है इसमें थोड़ी गड़बड है हम हमारे calculation के सबसे बोल रहे हैं कि हम minimum सामने वाले को 0.08 share देंगे अपना उसके एक share के बदले and maximum data rate we are ready to give us 0.2 क्योंकि अभी हमने सिर्फ तीन ratios देखे हैं पर ये सही नहीं बोला मैंने मैं असे वापको बता रहा हूँ ये एक range बन सकती है, हो सकता है ये range ये range हो सकती है तो 0.08 से 0.2 हाना, minimum, maximum एक range बोल दिया पर ये सही अंसर नहीं है, इसको ऐसा सही अंसर मत पकड़ लेना चलो तो ऐसे range आते हैं, बस ऐसा पन discuss कर रहा है अब वो बोलता है what is the book value, book value बताओ EPS बताओ, expected market price बताओ of abhimaan, after acquisition acquisition के बाद, assuming P.E. ratio of abhimaan remains unchanged और हम almost जितने भी question करेंगे सब में यही होगा, कि जो acquirer है, उसका P.E. नहीं बदलेगा सामने वाली entity को भी उसी का P.E. लग जाएगा, यान आप ऐसा सोच के देखो, एक example अगर आप लोगों को इतने में ध्यान में होगा, तो अपनी ये जो company थी byju, तो byju ने take over किया था white hat junior को तो byju ने जब take over किया था, उसके पहले शायदा white hat junior को इतना जानते भी नहीं होंगे coding company, आपको कबसे पता चला कि वो बच्चों को coding सिखाते हैं जब से TV पर बहुत जादा आड आने लग गई, ठीक है ना, तो आड तो byju कराने लगा, तो उसने उस company को take over कर लिया हो सकता है, उस company का P-E ratio 4 था पर byju के अंदर का वो पार्ट हो गया, इसलिए उसका P-E बढ़ जाता है comparatively क्योंकि sale बढ़ जाता है क्योंकि कभी कभी किसी और का पार्ट बनने से sale बढ़ जाता है, क्योंकि जैसे एक फैकल्टी जोगिरे कभी अगर अगर आपन बोलें कि आपने इतने साल अपने जब C.A की पढ़ाई की तो कभी कभी अपन एक बहुत अच्छी फैकल्टी के पास में पढ़ रहे हैं बहुत senior faculty है, कभी famous faculty आप उनके पास पढ़ रहे हैं क्योंकि अब वो अभिमान company का part हो गया तो उसके कारण में उसका P.E. बढ़ जाता है 10 वो in general बोल रहा है, जरूरी नहीं है कि हर बार होगा बट उसका बोलने का मतलब यह है, मैं यह समझा रहा हूँ उनको and all assets and liabilities are taken over at book value यानि asset liabilities are book value पे हुग है, pooling of interest method pooling of interest method, काईदे से इसमें pooling of interest method लग भी सकता है क्यों? promoter के पास 50-60% शहिस थे, promoter के आस पहले दोनों company का control था अभी भी दोनों company का control उसी promoter के पास है तो index 103 में appendix होता है, तो अगर आपने F.R. पढ़ा होगा तो ध्यान में होगा कि appendix to index 103 लग रहा है, common control uncommon control, cooling of interest method, कोई goodwill नहीं आएगा कोई goodwill नहीं आएगा ठीक है ? तो company को book value पर टेक ओवर ?, ठीक है? भाई ? book value पर टेक ओवर किया जा रहा है यानै asset liabilities को book value पर मARE किया जा रहा है finance के अउंगल से कहा नहीं वो नहीं, accounting के अउंगल से बात हो लिए 1600, 1600, I hope it is clear, ठीक है न, यह lakhs में की क्रोर में, lakhs में, चलो, पर जाहिर सी बात है, share capital and reserves का ratio बदल जाएगा, क्यों बदल जाएगा, क्योंकि यह जो हमारी company है, अभीमान, अभीमान उसको take over कर रहा है, तो अभीमान के shares थे 200 lakh के, उसने issue किया 1.5 lakh shares of 100 each, तो अब share capital तो 350 lakh हो गया मैं उसका share capital तो add नहीं कर सकता न, आप ऐसा तो नहीं बोल सकते हैं कि 200 और 100 add कर गे 300 कर दो, यह तो नहीं कर सकते हैं, यह तो नहीं कर सकते हैं, हमने उसको 1.5 lakh shares दी है, हमारे एक share का face value 100 है, तो 1.5 in 200, तो share तो market price पे issue होगा, हम market price की बात ही नहीं कर रहा है, common control की बात कर रह तो ultimately share capital में तो इत्ता ही गया न, share capital में तो इत्ता ही गया, इसका मतलब reserve में बचा हुआ balance गया, 1600 minus 350, 1250 lakhs, यह present करना पड़ता है, बस और कुछ नहीं, presentation के लिए required है, कि share capital का कितना हो गया, reserves कितना हो गया, अलग-अलग बताना पड़ता है, otherwise ऊपर network तो 1600 रहेगा, यह easy है, ह अभिमान का और other assets लिख देना, फिर दोनों companies को acquire करना, अभिमान में share premium आ जाएगा, क्योंकि उसका share market price पे issue हो रहा है, इसलिए, और जो अभिशेक है, उसकी balance sheet तो close हो रही है, उसकी balance sheet तो close हो रही है, तो आपको अभिमान में share premium मिल जाएगा, वो share premium को reserves में डालता है, reserve में फिलाल आगे बढ़ता है, यह तो clear है, अपन डिसक्स नहीं कर रहा है हो सब, यह होगा, यह base idea है, बस, उसने पूछा क्या था अपने को, उसने पूछा था है यार बताओ book value क्या होई, बताओ book value क्या होई, तो जो shares थे, वो हो गए, 3.5 lakh, तो book value per share हो गई, 16,000 divided by 3.5, 457.14, 457.14, फिर उसके बाद में उसने बोला कि देखो यह तो आपने बता दिया book value अच्छी बात है, अब आप बताओ यह EPS, EPS बता देते हैं, earning chain नहीं होगा, earning chain नहीं होगा, अभी P.E. मत लगा देना, market capitalization का add करके P.E. ला दाद होगे, earning दोनों के add कर, earnings कितनी हैं, फेले earnings पता करो, यह EPS है, EPS add नहीं होगा, earnings, earning कितनी थी, EPS multiplied by number of shares, ठीक है, 40 multiplied by 2,8,8,8,8 multiplied by 10,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8,8, 45.71, 45.71, तो उसने पूछा था, what is book value, बता दिया, EPS बता दो, बता दिया, expected market price of abhimaan after acquisition, तो अब आता है market price, तो market price क्या होगा, EPS multiplied by PE, PE remains unchanged, PE remains unchanged, तो 10 से multiply किया, तो 457.1, 10 से multiply किया, तो 457.1, आईए देखते हैं, 457.1, share capital और reserve जैसा हमने discuss किया, EPS 45.71, market price 457.1, ठीक है, 457.14, तो यहां तक के होगया हम लोगों का market price, EPS, book value per share, यह भी हमारा पूरा का पूरा होगया, match, चलो, आगे बढ़ते हैं, sir इससे किसको फाइदा हुआ, किसको नुकसान, यह सब हम बाद में discuss करेंगे, पहले हम लोग इस question को पूरे तरीके से complete करने की कोशिश करते हैं, फिर इस question में further analysis करेंगे, हमारे समझने के लिए, क्योंकि आगे कुछ question में वो काम आ सकता है, अब बोलता है, बताओ, प्रमोटर की revised holding कितनी है, प्रमोटर की revised holding कितनी है, चलो देखते हैं, जो हमारे प्रमोटर है, उनके पास अभी मान के पहले, एक लाग शेयर थे, दो लाग का 50%, अब अभी शेयक के, उनके पास 6 लाग शेयर थे, उन्हें हर एक शेयर के बदले, 0.15 शेयर मिला, हर एक शेयर के बदले, 0.15 शेयर मिला, तो ये हुआ होगा उन्हों का नए number of shares, जो उनके पास है, 0.9, यहने total 1.9 lakh shares, 1.9 lakh shares, percentage में अगर मैं बोलूं, तो 1.9 divided by 3.5, 54.29%, 54.29%, I hope it is clear, ठीक है, आसानी है, तो कोई दिक्कत नहीं है, free float market capitalization, free float market capitalization, तो उसके लिए पहले तो free float shares चाहिए, 3.5 में से 1.9 हमारे पास है, अगर मैं वो हटा दूँ, तो 1.6 lakh free float shares है, तो free float market capitalization, आपने शेयर का price तो निकाल लाई था, 457.1, हाना, उसको multiply कर दो, market price of the share multiplied by market में आपके कितने shares है, market में आपके कितने shares है, free float market capitalization, I hope यहाँ तक clear है, चलो, तो यहाँ तक तो बहुत easy था, यहाँ तक है कोई बहुत जादा tricky है, हमने कुछ भी discuss नहीं किया, also calculate, number of shares, number of shares, EPS, book value, if after acquisition, after acquisition you decide to issue bonus shares in the ratio of 1 is to 2, 1 is to 2, हर 2 share के बदले 1 share bonus देंगे, 1 is to 2, हर 2 share के बदले 1 share bonus देंगे, तो देखिये shares थे 3.5, तो bonus दे दिया 3.5 by 2 into 1, 1.75 lakh shares, bonus दे दिया, and, यानि दोनों एक साथ अलग अलग नहीं solve करना है, आएक साथ, split shares into 5 each, split shares into 5 each, तो 100 रुपे के share को 5 में split कर रहे हैं, यानि 20 shares, 20 shares, तो split अगर मैं multiply कर दूं, इसमें, 3.5 plus 1.75 मैं split अगर multiply कर दूं, तो हो जाएगा 5.25 into 20, I hope it is clear, 100 रुपे face value गए एक share था, आप उसको 5 रुपे कर रहे हो, 100 रुपे face value के share को 5 रुपे कर रहे हो, यानि 100 by 5, 20 share देना पड़ेगा, 20 share देना पड़ेगा, तो इसका मतलब यह हो गया, 5.25 into 20, 105, 105 lakh shares, 105 lakh shares, मैं आपको फिर से share capital, share premium बता देता हूँ, sorry share capital and other reserves बता देता हूँ, 105 shares हो गए, 5 each, 5 each, 525, 350 से 525 कैसे हो गए, जाहिर सी बात है, इन उनों का total, 350 और 175, bonus, bonus reserve से दिया होगा, bonus reserve से दिया होगा, तो फिर से share split क्यों नहीं add हुआ, share split भी तो add होना था, यह तो से bonus और share capital का total है, share split या share consolidation से, share split या share consolidation से, share capital chain नहीं होता कभी, यह बात ध्यान रखिएगा, तो reserves, जो आपके पहले, 12.50 थे, देख लो, मैं उसमें से सिर्फ bonus माइनस करता हूँ, 175, 1.75 of 100 each, फिलाल 100 के इसाब से ही बता रहा हूँ आपको, ठीक है, तो 12.50 माइनस 175, 1075, तो total तो अपना अभी भी 16 सो ही रहेगा न, bonus के कारण कोई share के, वनलब network थोड़ी change हो जाएगा, share split के कारण network change नहीं हो जाएगा, तो वो ही आ रहा है, वो ही आ रहा है, तो मैंने वो समझाने की कोशिश किया आप लोगों को इसके तरू, उसने आप से ये नहीं पूछा, ये तो मैंने बता दिया आपको, कि भाई कोछ चेंड नहीं हुआ है, वो बोलता है, number of shares बताओ, बता दिया, EPS बताओ, EPS बताओ, तो अपनी अर्निंग तो नहीं बदली इन सब चीज़ों के गरण, तो अर्निंग थी 160 लाक्स, हमने निकाला था न, 160 लाक्स, EPS नहीं हो जाएगा, 160 लाक्स डिवाइड बाई, number of shares हो गए 105 लाक्स, 105 लाक्स, तो 1.52, 1.52, और बोलता है, book value भी बता दो यारब, book value भी बता दो, तो book value per share, ये तो share capital 1600 ही है, divided by 105, तो हो गया होगा, 15.24, 15.24, I hope it is clear till this particular point, तो ये हमने तीनों के तीनों चीज़े निकालने ही कुशिश लाएगा, चले, आगे बढ़ते हैं, question नहीं तहीं मांगा था, question यहां खतम हो गया, हम question को analyze करने की कुशिश करते हैं, कि ये जो भी हमने किया, इसके कारण अभिशेक को फाइदा हुआ, या अभिमान को फाइदा हुआ, let's try to understand, कि अभिशेक को फाइदा हुआ, कि अभिमान को फाइदा हुआ, ठीक है न, trying to find benefit, क्योंकि आगे जाके काम आ सकता है आपके, एक तो है अभिमान, और एक है अभिशेक, ठीक है, ANA के ऐसे लिक रहा हुआ, market capitalization, अभिमान के shareholders का, before acquisition, क्या था, before acquisition, आप लोगो ने market price निकाला था, market price of the share, 400, market price 400, और shares थे 2,00,00, याने 800,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00, dud, और यह जो अभिशेक है, इसका market capitalization, 32 का price और 10,00,00 share, 32 का प्राइज, और 10 लाग शेयर याने 320 लाग वाल्यू के अंगल से बात हो लिए, वाल्यू के अंगल से, आफ्टर एक्विजिशन ना, अभिशेक कंपनी डिसॉल्व होगी, अक्वायर कर लिया ना, अभिमान ने तो अभिमान ने अपने अंडर में उसको मर्ज कर लिया होगा, तो अभिशेक कंपनी डिसॉल्व होगी, अपने समान रहे हैं कि उसको लीगल एंटेटी खतम कर दिया और अभिमान में तो अब शेयर ओल्डर्स के अंगल से सोचना है, किसके अंगल से, शेयर ओल्डर्स कि आफ्टर एक्विजिशन अभिमान के ओरिजिनल शेयर ओल्डर्स थे 2,00,00,00,00 और अभिशेक के शेयर ओल्डर्स हो गया 1.5,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 कहां गया अपने निकाला था ना 457.1 और उनको मिले देड़ लाग शेर्स इन्टू 457.1 ठीक है तो 914.2 और 685.65 देखो फाइदा दोनों को हुआ इनको 114.2 लाग का फाइदा हुआ और इनको तो जबरदस फाइदा हुआ 685.65 माइनस 320, 365.65 सर ऐसा क्यों हुआ कि अभिशेक के शेर्स को जाधा फाइदा हुआ और अभिमान के शेर्स को कम फाइदा हुआ अभिशेक के शेर्स का तो PE ratio ही 4 से 10 हो गया था 4 था ना या 5 था जो भी था 4 से 10 तो एक तो drastic change अब ratio of shares भी काईदे से वैसे ही कुद तो maintain होने चीए था यानि market price of the share के basis पे maintain होने चीए था अगर हम market price of the share के basis पे ratio बोले हैं तो ratio ratios पे जाईए ratios जो आपने निकाले था market price के इसाब से तो एक share के बदले 0.08 share देना चीए था market price of the share के बदले में यानि कि एक share अगर आप अभिशेक का ले रहे है तो आपने अपना तो 0.08 share ही देना चीए था आप अल्मूस्ट उसका डबल दी हो 0.15 तो जाहिर सी बात है na benefit नोजएक टो उनको पास अगुए तो value-wise, value-wise अभिशेक के shareholders फायदे में रहे हैं ऐसा निए कि अभिशेक के shareholders को फायदा नी मादि की रहे है कि उनको फायदा हुवाई है पर अभिशेक के shareholders जादा फायदे में रहे है about this synergic benefit थेक है यह value-wise benefit पट हुआ, earning wise check करते हैं earning wise बिफोर acquisition in-case shareholders का earning था 80 lakh और in-case shareholders का earning था 80 lakh after acquisition abdish Web dissolve हो गया तो abishék का अलग से कोई earning नहीं है ये धियान में रखिए bonus issue split के पहले की बात कर रहा है bonus issue बात कर रहा है जो EPS अपने निकाला था वो EPS निकाला था 45.71 45.71 तो मैं बोलूंगा 2 lakh shares into 45.71 और यहां 1.5 lakh shares into 45.71 तो 2 into 45.71 91.42 और 1.5 into 45.71 इस 68.56 5 lakhs अब यहां अगर आप earning wise देखेंगे तो फाइदे में रहे अभिमान और loss में रहे अभिशेक क्यों फिर swap ratio देखें फिर swap ratio देखें कि swap ratio में अगर हमसे earning के साब से चलें तो share देने चीए थे आपने 0.2 0.2 पर दिये 0.15 कम दिये ना कम दिये तो जही सी बात है फाइदा अभिमान को पासओन हुआ फाइदा अभिमान को पासओन हुआ समझ आ रहा है मैं ratio की basis भी बता दे रहा हूँ आप वही बात है आगे बढ़ते हैं अगला आ रहा है book value per share अब इसमें तो एक को फाइदा एक को नुकसान हुआ earning में पर market price में ऐसा नहीं हुआ market price में पी एक को फाइदा एक को नुकसान हो सकता था अगर वो PE ratio सेम रखने की बात नहीं करता वो market capitalization सेम रखने की बात करता अगर वो बुलता नहीं market capitalization will be same तो एक को फाइदा एक को नुकसान होता हम देख लेंगे बाद में पहले हम लोग अभी basic idea ले रहे है अभी basic idea ले रहे है एक book value के basis पे भी पढ़ लेता है क्योंकि वो भी एक ratio हमने निकाला था तो before के basis पे अगर हम लोग book value बोले मैं per share basis पे नहीं लिख रहा हूँ overall basis पे लिख रहा हूँ कि overall basis पे book value था 1000 और 600 1000 और 600 and after acquisition अगर मैं बोलू हूँ तो book value per share तो आपने निकाला ही था per share 455.14 457.14 457.14 457.14 into 2 and 457.14 into 1.5 914.28 685.71 इनको 85.71 का फाइदा हो गया इनको exactly होत्ता ही नुकसान हुआ हो 85.72 मैं 72 लिख रहा हूँ अगर आप इसको भी यहाँ पे 72 कर देंगे तो वही हो जाएगा उपर भी यह हुआ होगा अगर आप देखेंगे 80-91.42 इनको फाइदा हुआ 11.42 का और उनको 80-68.565 11.043 आ रहा है मैं उसको भी 42 ही लिख रहा हूँ कि उत्ते कही नुकसान हुआ है ठीक है जबकि market capitalization में ऐसा नहीं हुआ because of P उसे explain कर दूँँगा अभी अगर P same नहीं होता तो क्या हुआ होता हम समझ लेंगे ठीक है Sir तीनों में हमने ये देखा पहले में तो ठीक है दोनों को फाइदा हुआ पर जादा फाइदा अभी शेक को हो गया बाकि दोनों में एक को फाइदा एक को नुकसान तो हो मानेंगे क्यों वो मानेंगे क्यों तो देखो क्या बुक वैल्यू बर्शेर मैंटर करता है सही में काईदे से नहीं irrelevant है सवाल उठता है अर्निंग मैंटर करती है की value तो आप मैंसे कई लोग ना बोलेंगे Sir अर्निंग मैंटर करती है मैं क्या कमा रहा हूँ वो ज़रूरी है नई आज की डेट में इन फैक्ट फाइनांस जगत में अर्निंग मैंटर ही नहीं करती value मैंटर करता है आप कितना कमाते हैं इस इर्रेलिवंट आपकी बाजार में कीमत क्या है is the main thing that is relevant और उसको uncash करना बड़ी बात होती है देखो एक कमपनी कितना profit कमा रही है और एक कमपनी का share price क्या है shareholder को किस से ज़्यादा मतलब है आप बोलोगे sir earning से ही share price define होती है नहीं PE से define होती है बहुत सारी ऐसी companies आपको दिखेगी online चेक कीज़ेगा निफ्टी की 500 companies में अगर आप चेक करेंगे तो एक जैसी दो companies होगी याने similar industry companies निकाले हो एक जैसी earning होगी दोनों की दोनों का EPS सेम आ रहा होगा पर दोनों का market price अलग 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 होगा because of the PE ratio because of the PE ratio दोनों का market capitalization हो सकता है कि तो उनों का सब कुछ सेम होगा फिर PE अलग अलग होगा जिसके कारण market price अलगाता है shareholder को share price से मतलब होता है shareholder को मतलब नहीं होता कि earning क्या है एक penny stock हर रोज 5% upper circuit लगा रहा है और एक बहुत बड़ी company है लेट से हिंदुस्तान Unilever जो से 0.1% up-down कर रही है आप कौन सी company का share खरीदना पसंद करोगा अगर मैं पूछो तो कई सारे लोग बोलेंगे 5% upper circuit लगा उसमें ये भी risk है कि 5% lower circuit लग सकता है और एक बार खरीदोगी क्योंकि उसमें मुनाफ़ा बहुत तेजी से कमा लिया जाएगा आपको value of the firm में मतलब था आपको कोई मतलब नहीं था कि उसकी earning क्या है तो matter करता है कभी भी ये ratio ये ratio irrelevant है I hope it is clear समझ में आया होगा आपको चलिए अगर P.E. same नहीं होता अगर P.E. same नहीं होता तो acquisition के बाद market capitalization इन दोनों का total होता unless acquisition के कारण कोई synergic benefit हुआ वो अभी हम लोग पहुँचे नहीं हो आप तो दोनों को मिला के इतना ही हुआ होता बराबर यानि 1-1-2-0 रहा होता market capitalization 1-1-2-0 रहा होता market capitalization इसका मतलब market price per share रहा होता 1-1-2-0 divided by 3.5 ठीक न अगर question बोलता कि P-E ratio के इसाब से नहीं है तो यह होता P-E ratio के इसाब से नहीं है तो यह रहा होता काईदे से हमने यह देखा था कि देना चीए था 0.08 देना चीए था 0.08 दिया 0.15 यानि कि अभिमान नुकसान में है और अभिशेक फाइदे में है ये यहां दिखेगा आपको ये यहां दिखेगा आपको कि before capitalization before capitalization 800 और 320 है और after capitalization इसके 2,0,00, शेश इंटू 320 और इसके 1,5,00, शेश इंटू 320 तो 2,0,000, टू 320 है 640 और देड़ इंटू 320 है 480 तो अगर आपने P.E. सेम नहीं रखा होता तो यहां 160 का नुकसान हुआ होता और यहां 160 का फाइदा मतलब कंपनी का benefit पासओन हो गया होता अभी शेक के शाउटर उसको ठीक है Merger and Acquisition में swap ratio क्यों इतना important होता है उसका यह सबसे बड़ा reason है कि अगर आपने बीच में सुना होगा कि MDH को actual acquire करने का offer दे रहा है ऐसा एक market में rumor आया था और EDFC का price तेजी से किरा था ठीक है उन सब reasons होते है यह market capitalization concept कि हो सकता है company का existing value उनको pass on हो जाए ऐसा क्यों हुआ होगा maybe MDH का PE ratio बहुत कम है और actual का बहुत जादा अब आप बोलोगी sir MDH तो listed नहीं है तो listing के angle से थोड़ी बात होती है unlisted भी बहुत सारे valuations होते हैं तो उसमें आया था ना कि इतने पर value किया गया है तो valuation से लोगों ने PE निकाल लिया होगा आप समझें उसके कारण impact आया होगा ऐसा कुछ और होगा कि जाद pass on Hindustan Unilever का benefit उनको pass on हो रहा है तो यह हम बस एक rough idea ले रहे हैं मैं आपको बहुत सारी चीज़ें हवा में बता रहा हूँ क्योंकि एक ताम ऐसा practically चीज़ों को लिखा के नहीं बता सकता ना अभी तो marginal and acquisition आपने शुरू किया है और हम revision के angle से पढ़ रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ें बता नहीं पा रहा हूँ पर हां वो example को आप इससे correlate ज़रूर कर पाएंगे हां यार ऐसा कुछ हुआ होगा हवा में इससे ही पर correlate ज़रूर कर पा रहा हूँ ठीक है I hope it is clear So this was a particular question जो हम लोग समझ रहे हैं अगरी से पहला question हम लोगों ने किया है समझ रहे हैं कि इस तरह के question इस पूरे chapter में हम लोगों को पढ़ना है चलिए तो हम अगला question देखता है Question number 28 Same pattern में कुछ ratios को हम determine करने की कोशिश करेंगे चलिए BA and DA Both companies operate in same industry आपको financial data दिया हुए Sales वगेरे भी दिया हुए Assume that both companies are in the process of negotiating a merger through exchange of equity shares Exchange करना है shares को You are asked to assist in establishing equitable exchange terms पहला Decompose the share price Decompose the share price Into EPS and PE component यहने बोल रहा है share price के दो तुपडे कर दो EPS निकल दो और PE निकल दो तो यह तो आसान है हमको पता है इन दो लों का multiplication ही share price होता है आपको share price दिया हुआ है 40 और 15 40 और 15 तो question पूरा पढ़ने से पहले ही हम कोशिश करते हैं उसको solve करने की ठीक है जितना भी हम solve कर सके तो BA और DA 2 है आपको दिया हुआ है share का price तो share का price दिया हुआ है 40 और 15 ठीक है EPS और PE निकालने के लिए at least अपने पास earning available for equity shareholders है और earning के basis पे number of equity shares भी है तो मैं EPS तो बता ही सकता हूँ परबर है तो अगर मैं आपको बोलूँ की EPS क्या है तो पहला वाला 2,10,000 divided by 1 लाक 2.1 और दूसरा वाला 99,000 divided by 80,000 याने 1.2375 1.2375 इन दोनों के basis पे अपन PE निकाल देंगे ठीक है I hope यहाँ तक है clear है पहुँच सिंपल था आपको pad दिया है number और share दिया है divide कर दिया हम इने EPS मिल गया उसके basis पे PE निकाल देंगे आई यह PE निकाल देंगे क्या रहा है 19.05 12.12 ठीक है 12.12 और 19.05 चलिए अल्सों segregate EPS figures इन्टो return on equity and book value book value को ही वो लोग बोल रहा है intrinsic value पर share book value intrinsic value पर share ठीक है return on equity क्या होता है कि आपने shareholder से कितना पैसा लिया और उस पे आपने कितना कमा है उस पे आपने कितना कमा है तो return on equity is nothing but pat divided by net worth pat divided by net worth या दूसरे वो शब्दों में EPS divided by book value कोईश है बरबर either case लिख सकते हैं आई balance sheet से पहले net worth ले लेते हैं net worth इन दोनों का total तो बारा लाग और आट लाग ठीक है shares एक लाग और असी अजार book value per share मतलब बारा और 10 इसका मतलब return on equity को यह EPS divided by book value per share कर देंगे ठीक है 2.1 divided by 12 17.5% और 1.2375 divided by 10 याने 12.375% I hope यहाँ तक है clear है तो इन्होंने पहला तो उन्होंने आपको पूछा कि आप बताईए कुछ चीज है एक तो बताया EPS फिर बोला कि PE रितल लिया तो EPS निकाल लिया पी निकाल लिया फिर बोला कि ROE बताई या ROE निकाल लिया book value निकाल लिगे book value को intrinsic value बोल रहा हूँ इसके लिए आपको थोड़ी मेनद करनी पड़ेगी और याद करना पड़ेगा हम लोगों ने जो भी portfolio management में पड़ा है ठीक है आपको dividend payment ratio दिया है dividend payment ratio याने retention ratio पता है retention ratio पता है dividend payout ratio है ठीक है payout ratio dividend का ratio नहीं कि इतना percent of face value dividend का rate नहीं है dividend payout ratio याने हमारे earning का इतना percent हम बाट दे रहे हैं याने बचा हुआ रिटेन करने है और दूसरे का 40% हुआ इसका मतलब growth rate इन दोनों का multiplication तो 17.5 का 60% हो गया 10.5% और 12.375 का 40% हो गया 4.95% ठीक है 4.95% I hope यहाँ था कि पूरा का पूरा clear है growth rate था तीसरे पार्ट पर आ रहे हैं based on expected operating synergies जो भी उपर आप लोग उने निकाला वो synergies BA limited estimates that intrinsic value of DA DA के equity share का intrinsic value है 20% उसके share का करीब करी price 20 होना चाहिए on its date of acquisition on जिस दिन acquire करेंगे उस दिन you are required to develop a range of justifiable equity share exchange ratios that can be offered justifiable ratios that can be offered by BA limited to the shareholders of DA limited based on analysis in 1 and 2 याने उपर जो दोनों किये उसके basis पर अपना analysis दीजे उसके basis पर अपना analysis दीजे would you expect the negotiated terms to be closer to the upper और lower exchange ratio limits and why तो पहले तो आपको बोल रहा है based on above operating ratios एक तो हम मान रहे हैं कि रफली इसका intrinsic value 20 रुपर होगा ऐसा मान रहे हैं और उपर आपको जो भी data दिया हुआ गया है one and two में आपने जो भी data निकाला उसके basis पर आप लोग थोड़े कुछ ratios बताइए कि क्या ratios होना चीं यहां पर आपको क्या बूल रहा है यहां पर आपको क्या बोल रहा है तो बात कीजिए, तो देखे, earning justifiable नहीं होता, यह मैंने बताया था पिछले question में, value of the firm is the best solution, फिर भी हम निकाल लेते हैं ratios, तो हम एक तो निकाल रहे है, EPS के basis पर ratio, EPS के basis पर ratio क्या होना चीए, उसकी earning 1.2375 है, कम है, और अपनी earning जादा है, acquirer की earning जादा है, 2.1, तो जाहिर इसी बात है, अपन कम shares देंगे, तो 1.2375 divided by 2.1, अपन इसको देंगे, इसके हिसाब से 0.5928, 0.59 shares लिख देता हूं, या 0.59, 2 decimal पर लिखते हैं, 0.59 share, उसका हर एक share के बदले, अपना 0.59 share देंगे, यह पहला ratio यूज किया, PE के basis पर exchange ratio नहीं होता, market price के basis पर हो सकता है, जो स 15 by 40, 15 by 40, यह सबसे best ratio है, 0.375, पर उसने आपको intrinsic value दे रखा है, 20, अब यहाँ थोड़ा confusion आपको हो सकता है, यहाँ वो intrinsic value बोल रहा है 20, और उपर वो बोल रहा है intrinsic value, book value, तो कोई भी बच्चा यह सोचेगा, कि जब यह intrinsic value 20 दे रहा है, और acquisition date में intrinsic value 20 होगा है, इसा हम assume कर र दिमाग में तो यही आएगा न, उसने ऊपर आपको बोला था, कि भई intrinsic value मतलब book value, intrinsic value मतलब book value यही बोल रहा था हो आपको, और अब वो बोलता है intrinsic value 20 हो जाएगा acquisition date पे, तो बताव आप उसके basis पे ratio, यहाँ अपने दिमाग में तो यह click होगा न, कि वो book value की बात कर रहा है, जबकि उपर वो intrinsic value को book value बोल रहा था और यहाँ वो intrinsic value को book value नहीं बोल रहा है, तो यह थोड़ा सा confusing point है, यह इंसेट्यू की दरब से थोड़ा सा confusing point है, यहाँ वो intrinsic value को intrinsic value ही बोल रहा है, जो normally intrinsic value होता है, और वो intrinsic value को book value बोल रहा था, क्योंकि hash करके दिखाया था न, उसने अपने को वहाँ पर ऐसे अपन समझ पा रहे थे तो यहाँ basically उसने लिखना चाहिए था intrinsic value मतलब intrinsic value क्या होता है भई हम expect कर रहे हैं यह price होगा उसका यानि market price के comparison में यह वाला price बोल रहा होगा आपको तो intrinsic value के basis पर हम expect कर रहे हैं कि price 15 होगा यानि कि 0.20 होगा यानि 0.5 0.5 का exchange ratio 0.5 का exchange ratio I hope यहाँ तक clear है चलो तो अपन ने EPS use कर लिया book value per share भी use कर लेते हैं अपन निकाल तो लेते हैं काम क्या आएगा वो बात अलगे अपन निकाल तो लेते हैं 10 by 12 अब काईदे से यह तो सबसे गलत ratio है 0.83 सबसे गलत ratio होगा यह तो बाकी सब में इतना कम आ रहा है और in fact आप अगर compare भी करेंगे तो एक company जिसका P E जादा है वो BA BA का P E जादा DA का P E कम जिसका P E कम है जाहर से बात है उसको कम share देंगे क्योंकि उसका P E बढ़ेगा अपने कारण यह की नहीं अपना P E गिरेगा उसके कारण दूसरा network हो गया book value per share जाने दीजिए return on equity BA का जादा है return on equity BA का जादा है DA का कम तो return on equity के इसाब से DA को कम share देना चाहिए growth rate भी BA का जादा है DA का कम BA का जादा DA का कम again काईदे से DA को number of shares कम देना चाहिए समझ में आ रहा है न यहां तक के पूरा का पूरा तो कहीं ना कहीं book value वाला ratio तो गलत ही है अपने कौन सा ratio यूज करना चाहिए EPS भी गलत ही है अपने को पता है सही ratio market price है वैसे तो market price है पर उन्होंने intrinsic value दिया है तो वो भी ratio बन रहा है क्योंकि दोनों के दोनों 40 को ही base मान रहे है दोनों के दोनों 40 को ही base मान रहे है तो उनके basis पे ही हम इनको solve करने की कोशिश करेंगे और उन्हीं के basis पे institute ने भी solve किया है जितना मुझे ध्यान में है आईए हम question number 28 का यहाँ पे answer देख लेते है उसने 1 and 2 के basis पे analysis बोला इसलिए हम लोगोंने सारे के सारे लिख दिये पर institute ने सारे के सारे नहीं लिखे है जितना मुझे ध्यान में है आईए देखते है retention ratio 10.5, 4.95 यह अपना match हो गया 17.5, 12.37 यह भी अपना match हो गया ठीक है P भी match हो गया 19.05, 12.12 अब उसने नीचे justifiable ratio एक तो दिया 0.5 और एक दिया 0.375 जिसको वो lower और upper limit बोल रहा है वापस पढ़ लेते हैं question क्या बोल रहा है हो सकता है कि हम question को बराबर interpret नहीं कर रहा है आईए question की Hindi language को समधने की कोशिश करता है question आपको बोल रहा है based on the expected operating of operating synergy उनके आपस के synergy पे BA estimate कर रहा है कि intrinsic value 20 हो जाएगा यनि 15 से 20 हो जाएगा जाहिए सी बात एक बड़ी company तुमको ले रही है तो तुम्हारा share price बड़ेगा उसके काने तो 15 से 20 हो गया ठीक है you are required to develop range of justifiable equity share exchange ratios that can be offered हम सामने वाले को क्या range of shares दे सकते हैं ये बताईए आप आप justify कीजिए कि क्या देना चाहिए फिर उसके बाद में full stop है वहाँ full stop और फिर वो बोलता है कि उपर आपने analyze किया था one or two में उसने यह full stop कर दिया फिर उसने बोला आपने one or two में कुछ analyze किया था उसके basis पर बताईए उसके basis पर बताईए कि किस तरफ पर you are required to give justifiable range of ratios पहले तो एक ratio नहीं मांगा range of ratios मांगा कि minimum कितने shares देना चाहिए maximum कितने shares और फिर बोलो ये जो minimum maximum आप बोल रहे हैं वो वहाँ पर आपने जो one and two में identify किया उससे आप justify किजिए कि क्या सही है क्या सही है समझ मैं है exam में अगर आप ये पूरा एक साथ पढ़ें तो ये confusion हो सकता है कि आप ये सारे के सारे निकाल दे और आप ये सारे के सारे निकाल के बोल दे कि minimum इन में से 0.375 और maximum 0.83 ये range हो गया हाना जिबकि question ये नहीं बोल रहा तो line का interpretation मैं अब समझा रहा हूँ आप लोग को कि उसने पहले बोला आप एक range बताईए आपके हैसाब से क्या होना चाहिए और आपने जो one and two में ऊपर जो analysis का chart बनाया इसके basis पे बताईए कि उस range में क्या सही है उस range में क्या सही है lower वाला सही है कि अपर वाला सही है तो काईदे से range EPS से नहीं निकलती B book value per share से नहीं निकलती हमने first question में discuss किया यानि range इन दोनों से निकलना चाहिए market price और intrinsic value तो इन दोनों के basis पे अपना 40 रुपय का है वो shareholder 15 के नीचे मानेगा नहीं वो बोलेगा minimum में को 15 तो consideration चाहिए ही वो 15 के नीचे क्यों माने वो बोलेगा में को 15 के नीचे में को मैं नहीं बेचू मा मेरा share तो आपको से 15 रुपय वर्त का अपना share देना पड़ेगा आपका 15 रुपय वर्त का आपका share 0.375 है 0.375 into 40 पंदा रुपय होता है एक ही नहीं तो minimum आपको उसका उत्ता देना ही पड़ेगा acquisition के बाद उसका share 20 रुपय का हो गया acquisition के बाद याना acquisition date पे उसका share 20 रुपय हो गया बराबर पिछले question में आपने देगा था P.E. ratio की current benefit हुआ था तो दोनों को फाइदा हो रहा था market capitalization में हमने compare गया था maximum आप कित्ता देने को तयार होंगे उसको उसको maximum आप कित्ता देने को तयार होगे जितना भई मेरा price hamper ना हो मेरे जेब से maximum पर फाइदा से też पासान का ना हो गया था भई तेरा को मेरे अंदर में जोडने के कारन में को synerg connects हुआ मैं maximum बोट रहाँ मैं दे दूँगा यह क्यों मैं maximum देने को तयार के होइउ हुआ मेरा तोड़ी उसको पासान गरूँगा बही मैं जो already कमा रहा हूं जिसके कारएंट मेरा market capital बना हुआ है वो pass on नहीं करूँगा बही मैं maximum minimum ते को कितना दूँगा जितना ते को चीए और maximum उतना दूँगा कि तेर को लेने के कारएंट में को synergic benefit कितना हो रहा है PBA का अच्छा, ROE BA का अच्छा, Growth Rate BEE का अच्छा, यह सबकुत तो BA का अच्छा है तो BA का अच्छा है तो BA ने अपने कम shares देना चीए उसके shares लेने के लिए भई हम अच्छे हैं तो हम वो synergy का फाइदा रखें उसको क्यो pass on करें सबकुत तो हमारा अच्छा है, तो हमने उसको 0.375 देना चीए, अपना 1 share 0.5 नहीं देना चीए काईदे से 0.375 देना चीए, यह comment करके आना है, बस, यह comment करके आना है तो यहां तक हम समझने की कोशिश की है, ठीक है अब वैसे तो question है, पर question के अंदर ही मैं आपको समझा रहा हूँ कि देको range कैसे निकली, range हमेशा value के basis पे निकलेगी ठीक है, value के लिए जो भी दिया रहे है, EPS, book value यह सब हाल तो उपकाते है, main चीज क्या है, market price अब वो range में justify कैसे होता है, उनके कई सारे reasons होता है, कि जहां हम अच्छे हैं, उसके साब से justify करो तो एक lower दे दिया 0.375, यह 0.375 के, या उससे थोड़ा बहुत उपर, उससे ज्यादा नहीं देना चीए, यह होगा third part का answer fourth part पर है, calculate post-merger EPS, post-merger EPS पूछ रहा हो, अगर exchange ratio 0.4 is to 1 defined हुआ है, 0.4 is to 1 defined हुआ है, तो बताओ कि EPS क्या होगा, being offered by BA and indicate the immediate EPS accretion or dilution, याने कि कि किसको क्या फाइदा हुआ, किसको नुकसान, हम table नहीं मनाए थे EPS का, वो table का फाइदा नुकसान पूछ रहा हुआ, accretion बताओ, dilution बताओ, if any that will occur for each group of shareholders, each group of shareholders को कितना कितना फाइदा होगा, उसके कारेंट, हाई, निकलते हैं, BA, DA, shares कितने DA, तो BA के पास तो already shares थे, एक लग, बरबर, और DA के 80,000 shares थे, उसके हर share के बदले, हम हमारा 0.4 share दे रहे हैं, उसके हर share के बदले, हम हमारा 0.4 share दे रहे हैं, याने 32,000, पहले earning कितनी थी, पहले earning कितनी थी, question में दिया हुआ था, 210,000 और 99,000, I hope it is clear, बाद में किसका कितना हिस्सा बन रहा है, तो form की combined earning दोनों मिलाके हो जाएगी, 210,000 और 99,000, 210,000, 3,09,000, इसके लिए shares हो गए, 1,32,000, 1,32,000, याने EPS हो गया, 2.34, पर EPS से compare नहीं किया जा सकता, EPS से compare नहीं किया जा सकता, यह EPS multiplied by BA के shares, यह EPS multiplied by BA के shares, तो 2,00, 34,000, 1 shares, और यही EPS multiplied by 32,000 shares अगर मैं करूं, तो 74,909, किता हो रहा है, 234, minus कर देता हूं मैं, 3,09,000, 75,000 लिख रहा हूं मैं, ठीक है, वह actually 2.34 something something था, तो अभी दोनों का total match करने के यह साब से 75,000 लिख रहा हूं, याने अपने को दिख रहा है कि इसको 24,000 का benefit हो गया, और इसको 24,000 का loss हो गया, accretion और dilution का मतलब यह था, कि वह किसको क्या फाइदा हो गया और किसको क्या नुकसान, कैसे निकाल रहे हो, आपने क्या निकाला, कि acquisition के बाद EPS क्या हुआ, EPS multiplied by BA के तो औरिदनली shares, और DA को आपने कितने shares दिए, उससे multiply कीज़े, DA को कितने share दिए, उससे multiply कीज़े, पिछले बार भी यह किया था हमने, EPS निकाला था दोनों का combined, फिर उसके बाद में जितने और इतना shares थे, अभिमान के पास, और अभिशेक का multiply किया था, कि उसको कितने share दिए उससे, उससे हम लोग निकाल रहे थे, accretion dilution, इस तरीके से, बहुत सारी books में, एक और तरीका दिया है, if you feel comfortable कीजिए, if you feel comfortable कीजिए, जहाँ EPS compare किया था, कि EPS of DA, 1.2375 है, उसको आप अपना 0.4 share दे रहे हो, और अब, जिस company का 0.4 share दे रहे हो, उसका EPS 2.34 है, उसका EPS 2.34 है, तो 2.34 multiplied by 0.4, 0.936, आप ऐसे भी dilution निकाल सकते हो, multiplied by number of shares, multiplied by original number of shares, ठीक है, तो 0.936-1.2375, multiplied by, 80,000 shares, 24,120 आ रहा है, अपने 24,000 लिख रहा है, तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, तो बहुत सारी जगाँ पर आपको वैसे दिखेगा, मैं इस तरीके से बताता हूँ, यह मैं को यह simple लगता है, यह मेरा personal opinion है, आप अगर उस pattern से comfortable है, कि भई, DA का एक share, के बदले हम लों से 0.4 share दिया, अब EPS 2.34 है, तो 2.34 multiplied by 0.4, अब उसको इतना earning हो रहा है, 0.4 के एसाब से हो रहा है, आप से निकाल रहा है, और पहले उसको इतने पर ही 1.2375 मिल रहा था, तो उसको कितना नुकसान हुआ, multiplied by उस original shares, अब इसमें आप multiply करते समय गडबड कर सकते हैं, कुछ calculation में गडबड कर सकते हैं, मुझे डर लगता है, इसलिए मैं यह pattern बताता हूँ, तो टोटालिटी में compare कर लो, टोटालिटी में वैसे भी बता नहीं है, कि क्या gain हुआ और क्या loss, इसलिए, आप इस लिए, तो फोथ पार्ट हो गया, फिफ्थ पार्ट पर आते हैं, बेस ऑन 0.4 इस्ट वन, सेम रिशो, assuming BA limited pre-merger PE ratio, will continue after merger, उसको वही वाला PE लग जाएगा, combined गमनी को, combined गमनी को BA का PE लग जाएगा, estimate post-merger market price, estimate post-merger market price, तो post-merger market price तो बहुत आसान है निकलना, कैसे, अपन ने post-merger EPS निकल लिया, 2.34, मैं उसको multiply कर देता हूँ, BA के PE से, 19.05, 19.05, क्योंकि वह continue होगा, ऐसा निका कहना है, 2.34 x 19.05, अभी आप लोगों को थोड़ी सी दिक्कात हो रही होगी, ऐसा हो सकता है, यार क्या हो रहा है, अभी इससे क्यों multiply करना है, अभी इससे क्यों करना है, पर हम हर question में यही करते रहेंगे, तो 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 यही करेंगे, तो दिमांद में बढ़ आएगा हो, हां कि यार ऐसी होता है, ठीके ना, तो चलता रहेगा, चलता रहेगा, समत्ते जाएगे, पहले questions में समझा रहा हूँ, ऐसा मत सोतना यार मैं solve नहीं कर पा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, इसलिए question की मदद से समझा रहा हूँ, इसलिए नहीं तो पहले खुद question frame करूँ, आपको समझा रहा हूँ, फिर ये question solve करूँ, उससे अच्छे direct question से ही समझा रहा हूँ, तो that's where the difference lies, इसलिए थोड़ा ऐसा हो सकता है, बहुत सारे steps हो जा रहा है, ठीक है पर question में जो जीद मांगी होँ निकाला है, नया कुछ नहीं किया, question ने बुला post merger बता हूँ, तो post merger EPS multiplied by P, अब वो आपको बोलता है, also show accretion dilution, तो accretion dilution निकाल लेंगे, चलो B A, D A, market capitalization, तो market capitalization था इनका, 40 और 15 के हिसाब से, 40 into 1 lakh, 40 into 1 lakh, 40 lakh before, फिर दूसरे का price था 15, और shares थे 80,000, 15 और shares थे 80,000, ठीक है, 12 lakh, 12 lakh, after, हमने market price निकाल लिया, तो 44.577 into 1 lakh, और 44.577 into 80,000, मत कर देना, इनको 32,000 shares दिये गया, ठीक है, तो यह हो गया, 44.57 lakhs या 5 lakhs, और यह हो गया, 14.26 lakhs, तो दोनों को ही फाइदा हुआ है, दोनों को ही फाइदा हुआ है, इनको फाइदा हुआ है, 4.598 lakh, और इनको 2.26 lakhs, ठीक है, comparative benefit BA को जादा हुआ, DA को काम, आई हो किया तक लियर है, अगर हम market capitalization के basis पे करते, तो क्या हुआ होता, market capitalization के basis पे करते, तो क्या हुआ होता, कहीं ना कहीं, market capitalization basis पे करते हैं, तो फाइदा DA को pass on हो गया हुआ हुआ, फाइदा DA को pass on हो गया हुआ हुआ, ठीक है, क्यों, market capitalization के basis पे तो ratio होना चीए था, 0.375, तो आपने दे दिया 0.4 share, आपने दे दिया 0.4 share, यह कि नहीं, तो फाइदा हो पास on हो गया, वो दिखता है, मैं इन ratio से भी आपको यह बहुत सारे फाइदे नुकसान EPS का भी समझा सकता हूँ, आप आप EPS का देखो ना, 0.59 दिया हुआ, तो देना चीएदा 0.59 share, पर आपने दिया 0.5, EPS का आप से देना चीएदा 0.59 share, आपने दिया 0.5, इसका मतलब नुकसान DA को हुआ, और BA को फाइदा, यहां वही हुआ था, 24,000 का, यह समझ में भी आता है महाँ से, ऐसा बुल रहा हूँ, market capitalization question में मांगा नहीं है, question खतम हो गया है, मैं solve करवा रहा हूँ, मैं solve करवा रहा हूँ, एक बार समझ लीजिए, BA, DA, अगर market capitalization देखते हैं, अभी हमने लिखा ही था, 40,000 और 12,000, तो combined market capital 52,000 होता, combined market capital 52,000 होता, तो अगर मैं after की बात करूँ, after की बात, तो 52,000 for, 1,32,000 shares, तो एक लाग shares का कितना, 39.39 लाक्स, और वहीं पे 32,52 लाग, और 1,32,000 shares, तो 32,000 shares का कितना, तो 1.26 लाक्स, 1.26 लाक्स, I have a bit is clear, ठीके देखे लो, 39.39 plus 1.26, क्या बट बट कर रहा है, 52,00, दिवाइद, 52,00, दिवाइद बाइ 1,32,000, इंटो 1,639,00, तो ये तो बराबर निकाला हमने, और 52,00, दिवाइद बाइ 1,32,000, इंटो 32,000, 12., ये 1.26 थोड़ी है, 12.60, जिरो लाक, सिक्स वन लाक्स, 12.61 लाक्स, तो इन दोनों को आड कर दीजे, 12.61 प्लस 39.39 बराबर 52 आ रहा है, अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन होता तो इसको फाइदा हो जाता, यही मैंने आपको बुला था और इसको नुकसान हो जाता, यही डिसकस किया था हमने, यह द नुमबर 31 देखते हैं, 31, 31 है पे नुमबर 13.48 पे, अब हम कैश पेमेंट वाला कुश्चन देख रहे हैं, कि शेर की जगे अगर कैश देखेंगे तो कैसे बतलेगा, चलिए, XYZ लिमिटेड का शेर करेंटली ट्रेड हो रहा है 24 पर शेर, 24 रुपीस, XYZ has total 10 लाक एक्विट 30 shares outstanding and promoters are holding 40%, तो अब हम बोल सकते हैं कि promoters के पास 4 लाक शेर है और free float में 6 लाक शेर है, ये शेर का market price है 24 रुपीस पर शेर, 24 रुपीस पर शेर, PQR Limited wishes to acquire XYZ because of likely synergy, an estimated synergic benefit है 80 लाक रुपीस, तो इससे पहले हमने जब भी questions किये, तो हम लोगों ने ऐसा किया कि P.E. सामने वाले का maintained, जिसके कारण हमने देखा कि जाहिर सी बात है, market capitalization बढ़ रहा था, वो कोई कमनी को acquire कर रहे था, जिसका P.E. कम था, हम उसको हमारा P.E. applicable ह बढ़ रहा था, तो हम इसको बोलते थे, synergic benefit, बराबर है, अभी तक हमने जो भी questions किया, हम उसके basis पर बोल रहे थे, synergic benefit, तो 80 लाक रुपे का synergic benefit, इस question में amount wise उन्होंने आपको दे दिया, कोई P.E. नहीं कुछ नहीं, कोई calculation मत कीजिए, अगर ये company को आप acquire करते हैं, तो आ lower salaries and fewer perks, top management will lead to a saving of 4 lakh per annum, 4 lakh रुपा per annum की saving हो सकती है, the management with their families, our promoters, जो management कर रहा हूं, वही promoters है, याने family business है, family business है, और इसका present value है 30 lakh, तो इसका present value है 30 lakh, तो savings का valuation हम बोल रहा है 30 lakh, एक तो synergic benefit है, और एक savings का value उन्होंने बोला 30 lakh, additional information P.Q.R. की दीवी है, अपनी entity, XYZ, इसको अ acquire करना है, यह वो company है, जो acquire करना चाहती है, EPS 4 रुपय, total number of share outstanding है 15 lakh, और इनका market price है 40, what is the maximum price per equity share debt, which can be offered to P.Q.R., एक होगा minimum, एक होगा maximum, तो पहले वो बुल रहा है, maximum तुम कितना offer करने को तयार हो सामने वाले का share खरीदने के लिए, अब ध्यान रखो, अगर मैं किसी का share ख capitalization है, उतना पैसा तुम्हां उसको देने को तयार रहोंगा ही, जितना उसका market capitalization है, उतना पैसा दो देने को तयार होंगा ही, market price 24 रुपय into 10 lakh shares, maximum बोल रहा है, maximum कितना दूँगा, यार उसको acquire करने से अपने को कुछ फाइदा भी हो रहा है, मैं वो फाइदा भी अगर उसे pass on कर दूँँ, मैं वो फाइदा भी उसको अगर pass on कर दूँँ, तो I am ready to, मतलब ठीक है, मेरी company वो ही value पर रहेगी, maximum बोल रहा हूँ, maximum, minimum की बात नहीं हो रही, तो theoretically 80,20,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, के वर synergic benefit, saving भी तो 30,00,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 हो गया 35 रूपीस पर्श है 35 रूपीस पर्श है अब बात करते हैं what is the minimum that we are ready to pay तो minimum के तो basically दो तुकड़े होंगे एक होगा promoter एक होगा free float काहिदे से तो ऐसे दो तुकड़े नहीं हो सकते but इसको समझने की कोशिश करते हैं free float वालों को तो मैं 24 रूपए देने को तयार हूँ यानि वो shares कोई अपन 24 रूपए में खरीदने को तयार है पर promoter अपना share 24 रूपए में नहीं देगा promoter अपना share 24 रूपए में नहीं देगा क्यों sir क्यों नहीं देगा देखो promoter वो था जो company से family business schwach रहा था उर एक्सरा निकाल रहा था एक्स्ट्रा सैलेरी निकाल रहा था कि चार्लाग रुपय थ्यूसर नहीं निकाल रहा होता इट लया का घ्स सेहर का प्राइज कितना उपर होता सिंस अंपन इसकोम मैं कुछ समझा रहा हूं गंच्ट स्वुशनन नहीं दिखा रहा है फिलाल कंपनी का वाल्यू है 20.10 अगर वो एक्स्ट्रा पैसे नहीं निकाल रहे होते हैं तो 30 की एक्स्ट्रा वाल्यू बढ़ जाती डिवाइड बाइड बाइड बाइट 10 लाक शेज तो यह हो जाता क्या 27 रुपीज इनके पास 40 पर सेज है प्रमोटर्स के प पासas तो 30 लाक रुपतरा प्रमोटर्स को कही ओर निकाल रहा था इं? नहीं मिलेंगे family business था इसलिए निकाल ले रहा था तो यह जो 4 lakh रुपे extra रुप निकाल ले रहा था यह भी तो आपको उसे compensate करके देना पड़ेगा तो management को अगर आपको pay करना है तो management को तो आपको 30 lakh भी pay करना पड़ेगा तो plus 30 lakh divided by 4 lakh 24 into 4 plus 30 divided by 4 31.5 इसे बोलते है acquisition cost इसे बोलते है acquisition cost controlling stake acquire करने का cost आपको controlling stake चीए तो इतना देना पड़ेगा पर इसमें एक चोटी सी problem है आप ऐसा थोड़ी कर सकते हैं कि कोई shareholder को 24 से share खरीद रहा है और किसी का 31.5 से लगे तो कुटो भी बात होगी ना ये तो कुटो भी गोगी है तो वैसे तो देखा जाए तो काईदे से आपको पूरे के पूरे shares ही 31.5 पे खरीदना पड़ेगा क्योंकि 31.5 के नीचे management नहीं मानेगा तो that will be the minimum price that you will have to pay to all shareholders अभी नहींने वही समझाया है 240, 80, 30, 35 रुपीज पर शेर maximum निकाला अब minimum देखिए ये calculation मैं नहीं समझा रहा है हमारे लिए इतना relevant नहीं है management को 24 रुपे के हिसाब से 96,00,00,00 बराबर है फिर 30,00,00, 126 उनके 4,00,00,00 शेर तो 31.5 minimum price at which management of XYZ will be willing to offer their controlling interest तो management तो 31.5 के नीचे नहीं मानेगा आप maximum 35 देने को तैयार है management 31.5 के नीचे नहीं मानेगा ठेके ना तो हमको बस ये दो answers देने थे हमको पूरी कमनी 31.5 पे खरीदना है क्या सबूरी नहीं है obviously आप पूरे 100% शेर्स खरीदना चाता है तो 31.5 पे खरीदना पड़ेगा practically आप क्या करेंगे practically आप 31.5 पे चार लाग शेर्स खरीद लेंगे control आपके पास आगया और फिर बाद में अगर आपको बाद में बचवे शेर्स खरीदना है तो market से धीरे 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 steak उठा लेना I hope it is clear समझ में आया होगा ये पूरा का पूरा कुश्चन का concept this was cash concept तो अग्ला कुश्चन देखते हैं question number 29 page number 13.47 during the audit of weak bank limited RBI suggested the bank should either merge with another bank or may closed ठीक है question को important भी mark कर देजेगा क्योंकि bank के एक ही question है strong bank submitted the proposal to merger of weak bank और आपको balance sheet दी हुई अब अगर देखेंगे तो weak bank का NPA बहुत जादा है non-performing assets बराबर है बहुत जादा है strong bank का कम है ठीक है अब वो इसको एक weight assign कर रहा है मतलब वो बोल रहे हैं कि आप जो swap ratio define करेंगे ना swap ratio उनमें इनको कित्ता कित्ता weight देखना है तो देखो 30, 28, 32, 100, or 10 अब इसकी बात है पूरे का total 100 होगा ठीक है तो ये उन लोगों में बोला है कि इतने इतने weight देना है आप इसके basis पर ratio define कीजिए अब NP हमारा main point है जो हमको यहां पर discuss करना है अगला है capital adequacy ratio कि आपका capital कितना adequate है याने total capital हमारा कितना है share capital plus reserve divided by risk weighted asset याने कि जो asset के ऊपर कितना risk देना है आपके उसके basis पर आपका capital कितना adequate है ठीक है तो ये जितना ज्यादा उतना अच्छा NPA जितना कम उतना अच्छा अब तक हमने जितने भी questions किये उन में कोई questions में हमने ये नहीं देखा कि ये जितना कम रहेगा उतना अच्छा पहली बार हम देख रहे हैं तो NPA is the main point of discussion ठीक है तो capital adequacy ratio जितना ज्यादा उतना अच्छा market price first है जितना ज्यादा उतना अच्छा इनके basis पर swap ratio बोल रहा है book value भी देखे रखाया हो उसने book value दिया है न book value को 10 का weightage है दिया नहीं है अपने को निकालना है निकाल लेंगे अपन बड़ी बात नहीं हो तो खेर अपने लिए ठीक है और फिर हो बोलता है कि trading weak bank की बहुत irregular होती है और strong bank की बहुत frequent trading होती है तो चलिए आईए हम NPA छोड़के पहले बाकियों के basis पे swap ratio निकाल लेता है capital adequacy ratio है ने swap ratio उन्होंने देखे रखाया ratio अपने को उसके basis पे swap ratio निकालना है है कि नहीं तो अपन पहला लिख रहे है capital adequacy ratio उसके इसाब से swap ratio क्या होना चाहिए weak bank का 5 है strong bank का 16 है ने 5 by 16 5 by 16 I hope it is clear 0.3125 और इसको weight देना है 28% ब्राबर तो हमने weights के basis पे किस तरीके से हम swap ratio निकालता है है हमने देखा है इससे पहले भी question चलिए दूसरा market price तो market price आपको दिया हुआ है 12 और 96 याने 12 by 96 0.125 इसको weight दिया है आपने 32% ठीक है तो यह होगया 0.04 तीसरा book value बुक वाल्यू पहले निकाल लेते हैं आपको दिया हुआ है paid up capital or reserves टोटल होगया net worth net worth divided by 10 रूपी का एक share है या 150 divided by 10 15 lakh shares 15 lakh shares तो इन दोनों का total हो रहा है 150 plus 80 230 weak bank की बात कर रहा है 230 divided by किते 15 lakh shares 150 by 10 150 by 10 15.33 और strong bank का है 6000 divided by 15 लिग दिया 50 divided by 50 तो यह हो जाएगा 120 shares 120 lakh shares ठीक है अब ध्यान दीजे यहाँ preliminary expense भी लिख रहा है और net worth में तो preliminary expense भी minus होता है net worth में preliminary expense भी minus होता है तो यहाँ पर वो minus करने के बात price निकालना चाहिए था तो यह price अपना गलत हो गया तो 230 minus 50 divided by 15 बारा रूपे हो गया 12 रूपे अब यह निकल गया book values book value के basis पर ratio निकाल रहे है 12 divided by 120.1 और इसको weighted दे रहे हो आप 10% यही लिखाता था न 10% 10% याने 0.01 चलिए आखरी आते हैं NPA अगर NPA में भी हम ऐसी ratio निकाल दें अगर हम ऐसी ratio calculate कर दें 40 by 5 तो आज आता है 40 by 5 अगर आप करते हैं तो वो बोलता है कि हर एक share के बदले या rather हमारा एक उसके एक share के बदले हम हमारे 8 share देंगे अभी तक क्या आप क्या बूल रहे थे अभी तक क्या बूल रहे थे उसके एक share के बदले capital adequacy ratio हम हमारा 0.3125 share देंगे इसके एक share के बदले market price के हिसाब से हमारा 0.125 share देंगे book value के हिसाब से हमारा 0.1 share देंगे और NPA के हिसाब से अगर आप ऐसा ही ले लेते हैं 40 by 5 तो आप बोलोगे एक share के बदले हमारे 8 share देंगे उसके NPA जादा है अपनों उसको जादा share देंगे तो पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम कोई खराब चीज के basis पे भी share allocation की बात करें अभी तक कि अपन लोग अच्छी चीज हो के basis पे allocation की बात करते थे EPS, market price, book value पहली बार हम NPA बोल रहा है कि खराब तो खराब ratio की case में आपको ratio भी तो उल्टा करना पड़ेगा ना फिर खराब जितना जादा उतना अच्छा नहीं होता है अब तक ratio कैसे कर रहे थे जो चीज जितनी जादा है उतनी अच्छी तो उसके basis पे ratio नहीं कर रहे थे अब उल्टा यार यह जितना कम रहेगा उतना अच्छा तो ratio भी reverse करना पड़ेगा ratio भी reverse करना पड़ेगा that was the main core of discussion यहाँ 40 by 5 नहीं करेंगे गलत हो जाएगा 5 by 40 exam में हापन क्या pressure में रहते हैं हापन लोग solve करनेंगे ना तो गलत हो जाएगा तो 5 by 40 0.125 इसको wait देना है 30% 0.0375 पूरा add कर लेते हैं तो सब मिलाके 0.175 share बन रहा है एक आप सामने वाले की एक share के बदले है week limited एक share के बदले है strong अपना 0.175 share देगा ठीक है तो question no.29 मैंने पढ़ा ही नहीं था कि question क्या मांग रहा है पर हाँ swap ratio दिया है तो obviously बात है वो तो मांगे गई वो तो बस मैंने solve कर दिया चलिए देखते है तो 0.175 सबसे पहला part तो अबना सही है उसमें किसी प्रकार की कोई दिकत नहीं है I hope यहाँ तक clear है main point जो mark करना था वो था NPA question के सामने लिख दीजेगा इसे ultra consider करना है क्योंकि यह खराब ratio ठीक है इसे ultra consider करना है क्योंकि यह खराब ratio ऐसा लिख देना था कि ध्यान जाए exam चाहिए अब question क्या मांग रहा था पहले तो गुला swap ratio अपने निकाल दिया a certain number of shares to be issued number of shares to be issued तो सामने वाले के 15 lakh shares है अनो shares to be issued सामने वाले के 15 lakh shares है in 2.175 2.625 lakh shares issue करेंगे अपने ठीक है I hope it is clear prepare balance sheet after merger अब balance sheet बनाने के लिए वैसे तो उन लोगों ने अपने को देना चाहिए था सब asset liability की value याने fair value सामने वाले की दिया नहीं है तो अपन pooling of interest लगा रहे हैं याने book value कोई fair value मान रहे हैं book value कोई fair value मान रहे हैं और आगे बट रहे हैं चलो देखो 2,900 2,000 20,100 30,500 20,70 काईदे से 50 कोई asset होना नीची है ना फिर भी एक बार इसे हटा ही देता है ना इसे नहीं लिखेंगे अपन इसे अपन reserve में से minus कर देंगे फिर भी इक बार institute का अंसर बाद में देख लेंगे क्या हो रहा है share capital पर ध्यान दीजेगा आपके shares थे 500 आपके shares थे 500 और आपने issue कर दिये 2.5625 of 10 each price तो 10 है ना तो 26.25 तो 526.25 526.25 reserves पर बाद में आता हूँ 48,000 other liabilities 2500 plus 890 3390 3390 चो आपके share का market price 96 है मैं मान रहा हूँ कि आपने 96 पर issue किया होगा है इसा मैं assume कर रहा हूँ फिलाल तो फिलाल तो मैं assume कर रहा हूँ कि यहाँ आपने 96 पर issue किया होगा ठीक है अगर मैं ऐसा मान लूँ कि आपने 96 पर issue किया होगा तो इसमें से 10 रुपया हटा रहा हूँ 86 multiplied by 2.62 file actions यह securities premium है ठीक है securities premium चलो इतने से तो अपने reserves बढ़ जाएंगे तो 5500 प्लस 225.75 securities premium ठीक है अब देखना यार balancing figure क्या आया था balancing figure क्या आया था तो काइदे से हमने जो purchase consideration दिया वो दिया 2.62 file actions और अपने share का बाजार बाउ 96 252 ऐसा आपन मान रहे हैं ऐसा मान रहे हैं ठीक है सामने वाले के net assets अपने 180 निकाले थे जिता मैं को याद है तो 252 माइनस 180 यहां पर goodwill आ रहा है 72 का तो यार यह तो नहीं होना चीए काइदे से अब गुडविल तो बनता नहीं है यार इस company का अपन ने तो बहुत ही खराब company को take over गिया तो गुडविल बोलना तो गलत होगा हना तो मेरे हिसाब से इस तरह का calculation करना गलत है SFM के angle से सोतना logically सोतना accounts के angle से मत सोतना SFM के angle से सोतना कि यार यह सोच अपनी गलत बन रही है यह सोच नहीं बनननी चाहिए अपनी तो फिर क्या करें sir तो मान लेते हैं shares face value पे account हुए और ऐसा कोई भी securities premium था ही नहीं ऐसा कोई भी securities premium था ही नहीं अगर ऐसा मानते हैं तो purchase consideration हो गया आपना 26.25 हा ना 26.25 जो अपने shares दिये तो 153.75 का capital reserve बन जाना चाहिए उस से साब से तो 153.75 अब देखते हैं institute ने क्या किया है यह अपनने सिर्फ discuss किया है ना ऐसा ज़रूरी नहींगी यही answer होगा discuss किया है अपनने देखते हैं balance sheet में क्या किया गया है balance sheet after merger 526.25 share capital 5500 अपनने भी तो 5500 ही लिखा था अरे अपन तो वहीं पर बना रहे थे 153.75 यह देख लो अपनने यही निकाला 153.75 ठीक है बाकी तो सब कुछ as it is added है कोई दिक्कत नहीं है बस यह point है जो में को लगता है कि गलत है अब इसका मतलब institute ने क्या किया है institute ने pooling of interest method लगा दिया होगा पर अगर pooling of interest method लगाया होता तो बड़ा mix है बड़ा अजीब सा scenario है उन्होंने मान लिया कि shares face value पर account हो है मान लिया है कि shares face value पर account हो है और फिर उसके basis पर balance sheet बना दी बड़ा अजीब सा है logically गलत भी नहीं है ना यार goodwill तो बनता ही नहीं है खराब company का goodwill का income ठेकिन I hope it is clear तो goodwill दिखाना गलत था इसलिए मैं भी ऐसा कर दिया होगा so this is what you need to remember in exam अब मैंने ऐसा क्यों किया मैंने पहले goodwill बना के क्यों किया कि exam में ये confusion आपको हो सकता है और अगर ये confusion हुआ और आप वैसा solve करके आ गए ठीक है goodwill बना के आ गए तो फिर घड़बड हो जाएगी ना बैलें जी उसलिए मैंने ऐसा लिख दिया था तब वहाँ पे goodwill वाला ठीक है तो आप इसके answer के उपर में यहाँ पे उपर लिखिएगा कि अगर balance sheet बनाते समय है जो balance sheet उनोंने बोला आपको prepare the balance sheet आप टम हो जा अगर balance sheet 96 के market price पे बनाएं तो goodwill आता है इसलिए हम face value पे share बान रहे है इसलिए हम face value पे share बान रहे है market price पे नहीं है इसा लिख के रखिएगा इसके सामने था कि एक्जाम में एकदम देखते ही क्लिक हो कि हाँ यार अपन क्यो 96 पे नहीं कर रहा है क्योंकि written practice अपन generally करते नहीं आना तो ये confusion पे सीधा एक्जाम में आता है इक्जाम में जब अपन ये balance sheet बना रहे है तब ये confusion आएगा कि यार अरे ये 96 पे कर रहे है तो goodwill आ रहा है अपन जब किये थे class में तब goodwill नहीं आ रहा था क्या गलती होगी यार एक्जाम में प्रेशर आएगा एक्जाम में ये प्रेशर नहीं आना चाहिए इसलिए यहाँ पर अपन लोग ये चीज़ लिखके रख ले रहे है यहाँ पर लिखके रखोगे न तो एक्जाम में revision की समय वो point पे नजार आजाएगा आयर अपने को ना face value के उपर में करना अगर ये question आ जाता है तो वैसे ठीक है चलो calculate capital adequacy ratio gross NPA of strong bank after merger merger के बाद में capital adequacy ratio क्या होगा अब ऐसा simply दोनों को add करके नहीं बोल सकते हैं कि हाँ 10% हो जाएगा अपने को कुछ calculations इसके करने पढ़ेंगे तो पहले तो अपन बात करते हैं NPA की NPA easy है इसलिए 40% NPA NPA किसका होता है NPA किसका होता है जाहिर सी बाते advances का होता है जाहिर सी बाते advances का होता है तो अपना आते है NPA calculation NPA weak strong 40% 5% किसका होगा advances का advance कितने है 3500 और 27000 3500 और 27000 दोनों को मिला दे तो 3500 यह हमने balance sheet में लिखा था इसका मतलब amount of NPA हो गया 3500 का 40% 1400 और 27000 का 5% 1350 यहने 1350 और 1400 मिला के 2750 के NPA है 2750 के NPA है 2750 किसका 3500 का 3500 का बस अब divide कर दीजे अब divide कर दीजे 9.01% 9.01% I hope it is clear तो वैसे तो उन्होंने उपर भी आपको लिखके दिया होगा नहीं उपर नहीं लिखके दिया है पर यहाँ पर आपको दिया हुआ है तो you don't need to very much अंसर मैच कर लेते हैं 2750 amount ही पूचाता लगता है सिर्फ formula तो लिखा उन्होंने पर बाकी सिर्फ amount लिखाया है 2750 उन्होंने percentage नहीं निकाला आईए यह बीच का एक part था जो अपन ने किया नहीं यह अगय थे number of share अच्छे यह book value का calculation था ठीक है यह तो अपन ने किया ही था कोई बात नहीं कोई बात नहीं आगे बढ़ते हैं question का अगला part है C.A.R. और उन्होंने आपको C.A.R. का formula दिया है total capital upon risk weighted assets अब यह risk weighted assets तो नहीं पता capital तो निकाल लेंगे अपन capital निकाल लेंगे पर risk weighted assets अपने को नहीं पता हाँ न? तो देखो मैं लिख लेता हूँ capital adequacy ratio weak का strong का तो पहले तो अपन C.A.R. लिख रहा है उनका कितना है 5% और 16% 5% और 16% यह हो गया capital adequacy ratio फिर अपन लिख लेते हैं total capital ठीक है total capital तो total capital क्या होगा? तो वो तो मैं paid up capital reserve का total लिखूँगा 180 और 6,000 180 और 6,000 इसका मतलब जो risk weighted assets है हो कितने होंगे? यह हमको नहीं मालूम है risk weighted asset, question में नहीं दिया है question में नहीं दिया है, जो है समझना पड़ेगा कि हमको calculate करना है risk weighted asset जैसे उपर NPA का amount calculate करना था है यहा risk weighted assets calculate करना है ठीक है? तो total capital upon risk weighted assets यह percentage है 5% यह 5% क्या है? total capital upon risk weighted assets या नि रिस्क weighted assets क्या हुआ? total capital upon capital adequacy ratio अगर CAR होता है total capital upon risk weighted assets तो risk weighted assets हो गया total capital upon capital adequacy ratio बरबर याने 180 divided by 5% 3600 और 6000 divided by 16% 37500 इन दोनों को add कर देते है 41,100 41,100 चीक है? capital अपना जो नया capital है अपना जो नया capital है उसमें यह capital reserve 153.75 भी आ गया बरबर तो अपना नया capital है 526.25 प्लस 5,500 प्लस 153.75 सब मिला गे 61,80 61,80 जो उपर दिया है वोई आ रहा है वोई आ रहा है तो 61,80 divided by 41,100 पुर रहा है कुछ 15.03% 15.03% इन दोनों को डिवाइट गया 15.03% आई यह answer को मैच करते है तो total capital को लेके exam में confusion आ सकता है 15.04 confusion ही आ सकता है कि total capital में क्या क्या लेना है capital reserve लेना है कि नहीं लेना है यह चोटी मोटी बात हैं आ सकती है तो बहुत simple answer है और कुछ नहीं है main कहानी थी risk-weighted assets को अपने को identify करना है इस question का जो main crux था दो चीज़ें थी एक तो था NPA ultra ratio लेना है और दूसरे risk-weighted assets को अपने को consider करना है तो question ऐसे बहुत tricky है मतलब पढ़ने जाएंगे तो बड़ा अजीब लगेगा और solution बहुत easy है solution बहुत easy आप रिस-weighted assets और NPA पर ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा नहीं है solution तो बहुत easy बनता है I hope यह question पूरे तरीके से आप लोगो समझ में आया होगा हमने कैसे solve किया कुछ easy questions देख लेते हैं आपने बहुत difficult questions अभी तरके solve किया है ratio of 1 is to 2 मतलब 0.5 share for every 1 share of T T का एक share लेंगे और अपना 0.5 share देंगे अपना 0.5 share देंगे PAT दिया है equity share outstanding दिया है EPS दिया है मतलब वो तो वैसे ही निकाल सकते थे P ratio दिया है market price दिया है EPS और market price तो आपन ही निकाल सकते थे कोई बाद नहीं number of equity shares to be issued कितने shares issue करना है तो सामने वाले के 1,80,000 shares है हर एक share के बदले अपना 0.5 share simple हर एक share के बदले अपना 0.5 share 90,000 what is the EPS of A after acquisition acquisition के बाद का EPS क्या होगा तो दोनों के profit add हो जाएंगे 21,60,000 और shares हो जाएंगे 6,90,000 हाना 21,60,000 divided by 6,90,000 3.13 3.13 नया point क्या पढ़ने जा रहे हैं determine the equivalent earning per share of T हम अब तक क्या करते आएंगे हैं हम क्या करते थे हम बोलते थे कि तुमारा जो पुराना EPS है वो है 3 और 2 3 और 2 अब हम क्या करते थे हम पुरानी earning दिखाते थे overall हम पुरानी earning दिखाते थे overall 18,00,000 और 3,60,000 18,00,000 और 3,60,000 अब हम बोलते थे कि after acquisition का EPS बन रहा है 3.13 इंटो 6,00,000 and 3.13 इंटो 90,000 ठीक है ठीक है ठीक है 18.78,00,000 तो यहां पर हम बोलते थे कि इसका तो accretion हो गया और इसका dilution हो गया देख लो calculate करके 3.6 माइनस 2.82 0.78 तो इकका accretion हो गया इकका dilution हो गया उसने यह नहीं पूछा आपसे accretion dilution नहीं पूछा उसने बना equivalent DPS बताओ T का equivalent EPS बताओ तो उसका पहले का EPS था 2 वो बोलता है equivalent बताओ यानि कि उतने कही comparison में आज EPS कितना मिल रहा हूँ तो पहले वो अपने T के 1 share के बदले 1 share के बदले 2 रुपय कमा रहा था अब उसको उस 1 share के बदले में 0.5 share मिला उसको 1 share के बदले 0.5 share मिला वो 0.5 share के equivalent उसको EPS क्या मिल रहा हूँ वो 0.5 share का equivalent EPS उसको क्या मिल रहा है तो ये तो आसान है निकालना हमको ये पता है कि नहीं वाली जो firm है उसकी earning 3.13 है नहीं firm की earning बोले नहीं firm की earning 3.13 इसका उसको 0.5 share मिला है इसका उसे 0.5 share मिला है तो 3.13 into 0.5 3.13 into 0.5 1.565 1.565 एक तरीका यह है दूसरा तरीका ये institute का दिया हूँ ठीका ना दूसरा तरीका जो में को लगता है यार बहुत comfortable है अपने को ये तो पता है कि उसकी equivalent उसने इत्ता कमाया 2.82 2.82 lakh मैं इसको इसके पुराने shares जित्ते भी थे उससे divide गर देता हूँ 1.8000 1.8000 तो 2.82,000 divided by 1.8000 अगर मैं करूँ तो वो भी तो इत्ता ही आता है 1.566 आ रहा है 1.565 2.8000 सेमी तो आएगा सेमी आएगा I hope it is clear चाहें तो उसको allocated earning divided by उसके पुराने shares की basis पे किजिए ये comfortable लग रहा है तो ये किजिए कि पहले EPS 2 था अब EPS किता हुआ होगा नई वाले firm का EPS multiplied by कितना fraction shares को मिला अब इस question में पूछा है इसलिए हमको निकलना पड़ा, what is the expected market price of A limited after acquisition, assuming P multiple remains unchanged, याने इसका P e 10 ही रहेगा merged firm, merged firm का P e 10 ही रहेगा, तो 3.13 into 10, बरबर, 3.13 into 10, 31.3, 31.3, अब वो बोल रहा है determine the market value of the merged firm, तो market value of merged firm 31.3 multiplied by 6,90,000, हैगी नहीं, 215.97 lakhs, 215.97 lakhs, आईए, last answer जो है, 6th question का, उसको देखते हैं, I hope it is clear, take it, 31.3 market price, 1.57 बोल रहा है fractional chair, हमने 1.565 लिखा है, और कुछ नहीं, 3.13, तो overall अपना answer यहाँ तक के match हो गया, चलो, आगे बढ़ते हैं, question number 7, question number 7, आपको एक firm का, दो firm दीए, mark and mask, acquiring firm है mark, और target firm है mask, यानि mask को acquire करेगा mark, ठीक है न, पहली firm acquirer है, दूसरे acquire है, 2000 earning after tax, 200 number of share outstanding, spending, तो EPS, लिख देता हूँ, 10 रुपय, PE 10, PE 10, next page पर market price नहीं है, तो market price भी लिख देता हूँ, 100, ऐसी लगेगा तो सही, क्योंकि basic उपर जैसी, same similar type of questions कर रहा है, दूसरे वाले का EPS 4, देख लीचे, 4 और share का price 20, चलो, what is the swap ratio on current market price, market price के basis पर swap ratio, market price के basis पर swap ratio, तो निकाल नहीं पड़ा है, इसका उनलब EPS और market price, तो 20 by 10, 20 by 10, 0.2, 0.2 swap ratio हो गया, हर एक share उसका लेंगे और अपना 0.2 देंगे, what is the EPS after acquisition, what is the EPS after acquisition, तो after acquisition earning हो गई 2400 लाग, 2400 लाग, सामने वाले को shares देंगे 0.2 याने 20 लाग, 0.2, 20 लाग, तो 220 लाग shares हो गया, I hope it is clear, इसके बदले 20 लाग shares दे रहे हैं, उसके पहले से 200 लाग share outstanding है, तो 200 plus 20, 220 लाग, EPS 2400 divided by 220, तो कुछ चीज हैं, अपन ऐसी calculate कर ले रहे हैं, ठीके न, ऐसी calculate कर ले रहे हैं, EPS बोला न, तुने चल 10.91, चलो, what is the expected market price after acquisition, assuming P is unchanged, P 10 रहेगा, P 10 रहेगा, तो 10.91 into 10, 109.1, 109.1, Determine market value of the merged firm, तो merged firm में 220 लाग share outstanding है, 109.1 into 220 लाग, 24,000 लाग, 24,000 लाग, तो value अरी है, gain loss to the shareholders, ये बाद में निकाल लेता है, पहले ये पहले 4 compare कर लेता है, फिर gain loss निकालेंगे, question number 7 देखिए, हाँ भई, market price 120, ratio 0.2, shares 20 लाग देंगे उसे, 10.91, P 10K सबसे 109.1, 240 करोड, मैंने 24,000 लाग लिखा है, तो कोई फर्क नहीं है बहुत ज़ादा, चलो gain loss की बाद करेंगे, आईए, तो आप बोल रहे है, calculate gain loss to the shareholders of two independent companies after acquisition, तो mark और mask दो companies है, before वाले का, ये बोल रहे है, gain loss to the shareholders after acquisition, obviously value basis पे, value basis पे, तो before क्या था, before क्या था, number of shares 2000, market price 100, 200 और 100, 200 into 100, ठीक है, 20,000, और यहाँ पे number of shares outstanding है, 100, share का price 20, 20, तो ये थाड, 100 into 20, 2000, after acquisition, after acquisition share का price अपने 10.91 निकाल दिया, 10.91 ही निकाला न, दिखा नहीं है मैंने, नहीं रहा न, ये तो 10, 109.1, 109.1, 109.1, अब इसके shares थे, 109.1 multiplied by, इसके shares तो उत्ते ही थे 200, अना, और इसके हो गए 109.1 multiplied by, अपने इसको 20 लाक shares दिये थे, 20 लाक, तो 109.1 into 200, 21820, तो इसको gain हो गया 1820, ये P maintain करने के कारण होगा, दोनों कोई profit हो गया, in fact, मेरे साब से तो, 109.1 into 20, दूसरे वाले का value आ रहा है 2182, ये उसको profit हो गया 182 लाक का, तो दोनों ही gaining position में, this was because P remained unchanged, I hope it is clear, चलिए ये वाल answer match कर लेते हैं, question number 7 का, फिर चलेंगे question number 8 पे, 18.2 crore, 1.82 crore, I hope it is clear, चल, moving ahead, तो ये similar type है, आपने ये तीनों में एक देख लिया, तो बच्चे पे दो नहीं भी देखे, तो चलता वाली काहनी है, XYZ wants to purchase ABC by exchanging 0.7 share for each share of ABC, XYZ खरीदना चाहता है, ठीक है, XYZ खरीदना चाहता है, 0.7 shares दे रहा अपना, for each share of ABC, तो इस वाप ratio बन गया, अब उसने बोला, equity share outstanding, EPS और market price, आप कुछ बोला नहीं है, जाइड सी बात है, XYZ का data होगा, और ABC का data होगा, अपन ऐसा मान रहे हैं, चलो, illustrate the impact after merger on EPS of both the companies, दोनों का EPS का impact बताई गया, चलो, देख लेते हैं, इनका EPS रहा होगा, 400 lakhs, earning, earning, ABC, XYZ, before, EPS, तो रहा होगा, 40 और 10 lakh multiply होगया, 400 lakh, 28 इन्टो 4, 112 lakhs, बरभर, EPS multiplied by number of shares outstanding, after, तो combined होगया, 512 earning, आपने 0.7 share दिया, 4 lakh shares के against, 4 lakh shares के against, 0.7 share आप दे रहे हैं, याने 2 lakh, 2 lakh 80, 2 lakh 80, चलो, so divided by, 10 lakh, plus 2.8 lakh, 40 का EPS है, 40 का, तो 40 into 10, 400 lakhs, 40 into 10, 400 lakhs, चीक है, और उनको आपने, 2.8 lakh shares दिये, तो 2.8 into, 40, 112, 112, 112, ठीक है, तो लाग 80,000 shares, 10 lakh shares, चलो ठीक है, याने की, it is unchanged, it is unchanged, एक तरह से, मतलब, जो shares है, वो EPS के ratio में दिये गए है, वो दिख भी रहा, EPS के, Earning के ratio में नही, EPS के ratio में 28 by 40, 28 by 40, एक shareholder किता कमा रहा था, उस basis पे 28 by 40, ठीक है, 0.7, 28 by 40, 0.7, I hope it is clear, ठीक है, तो Earning remains unchanged, no impact, management, has quoted an exchange ratio, 1 is to 1, for the merger, merger, ABC के management है, assume P ratio will remain unchanged, P ratio will remain unchanged, after merger, what will be the gain from merger, for ABC, ABC को क्या gain होगा, अगर 1 is to 1 का exchange ratio रहा तो, ठीक है, तो चलो, पहले तो अपन बात करते हैं, कि P है कितना, तो 250 का market price, और 40 का EPS, मतलब 6.25, और 160 का market price, और 28 के हिसाब से, 5.71, ठीक है, पहले तो ये निकलेगा, और P will remain unchanged, याने कि 6.25, चलो, अगर 1 is to 1 दे रहे हैं, याने कि 4,00,000 shares दे दे देंगे, 1 is to 1 दे रहे हैं, याने कि 4,00,000 shares दे दे देंगे, अब, market price, before अगर मैं बोलूँ, before, तो मैं market, price, gain loss पूछ रहा है आपको, तो overall basis पही निकल लेंगे, gain loss पुरा, तो market price के basis पह अगर मैं निकल लूँ, तो हमारे number of shares outstanding, 10,00,000, 10,00,000, और 250 का market price, 250 का market price, याने 2500,00,000,000 market capitalization था, 160 का market price, and 4,00,000 shares outstanding, तो 160 into 4, 640,00,000,000 का market capitalization था, after अगर मैं बोलूँ, तो आपका जो price है, price, वो हो गया, 40 multiplied by 6.25, 250, market price बाद में हो जाएगा, 250, 40,00,000, 40 rupees का EPS, 40 rupees का EPS, multiplied by market price, EPS 40 था न, EPS remained unchanged है क्या, नहीं वाली firm का EPS है, हाँ, वो 40, अच्छा, नहीं, नहीं, रुकिये, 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 पहले तो में एको EPS recalculate करना पड़ेगा, अगर आपने 1 is to 1 कर दिया है, ठीक है, अगर आपने 1 is to 1 कर दिया है, तो में को EPS पहले recalculate करना पड़ेगा, मैंने यहाँ पर दियान नहीं दिया, हमारी जो earning है, हमारी जो earning है, वो हो जाएगी 512, earning हो जाएगी 512,00, और अगर आप 1 is to 1 के ratio में shares दे रहे हैं, तो shares हो जाएगे 14,00, shares हो जाएगे 14,00, I hope it is clear, याने earning हो गई 36.57, 36.57, अगर PE 6.25 भी रहा, अगर PE 6.25 रहा, तो market price हो जाएगा, 6.25 into 36.57, 228.56, I hope it is clear, यहां तक के समझ गए, तो 228.56 के हिसाब से, मैं दोनों की value निकाल दूँगा, ठीक है, तो यह हो रहा है 2285.6,00, और, इसको अपन ने, एक मेंट इसको में अच्छे से लिएता हूँ, 228.56 into 4,00, शेज ही दी है इनको अपन ने, ठीक है, तो 914.25,00, 914.25,00, I hope it is clear, तो, 2500-2285.6, 214.4 का loss है यहां पर, और, 640-914.25, 274.25 का gain है, अगर हम बात करें, XYZ की, आईए question number 8, का यह वाला पार्ट देख लेता है, तो पहला तो profit था, XYZ ABC, डेटा उल्टा दियावा था, ABC, XYZ wants to purchase ABC, relevant financial data is as under, पहला XYZ था, दूसरा ABC, पहला XYZ, दूसरा ABC, हमने भी वैसी किया था, पहला XYZ, दूसरा ABC, ABC, ठीक है, तो 10,00,40,00,400,00, 112,00,00, यहां तक के matched है, 6.25, 5.71, 250 और 160 का price, ठीक है, तो EPS 40 है, impact nil, यह हम लोगों ने कर लिया था, Exchange Ratio, 4,00, 1,00, 14,00, शेर्ज देंगे, 512,00 के इसाबसे, 36.57 का profit आना चाहिए, 6.25 के EPS के इसाबसे, 228.56 का market price हो गया, 160 before merger था, तो 68.56 का gain, per share, उन्होंने per share basis के बताया है, हमने overall बता दिया, overall बता दिया, 68.56 per share, 228 हो गया, उनका पहले का price 160 तो और, 1 to 1 के ratio में shares दिये गया है, 1 to 1 के ratio में shares दिये थे, तो उन्होंने per share बताया, हमने overall basis पे निकाल दिया, I hope it is clear, इतना problematic issue नहीं है, पर main चीज था हमारे एक calculation, अगर आप पुराना वाला profit ले ले लेंगे, तो गडबड हो जाएगा, EPS recalculate करना है, EPS recalculate करना है, वो सबसे main factor है, आई यह आगे बढ़ते हैं, What will be the gain loss to the shareholders of XYZ Limited, तो यह gain loss हमने निकाल तो दिया है, kind of, question का last part देखिए, Determine the maximum exchange ratio, maximum exchange ratio acceptable to XYZ Limited, maximum, यानि उं maximum किता देने को तयार होंगे, ध्यान रखिए, कोई इस बात को accept नहीं करेगा, कि उनका market capital, खराब होके, उसका एक part सामना आले को चले जा, काईदे से, कोई यह चीज accept नहीं करेगा, तो अगर आप देखेंगे, इसके नाम लिख लेता हूँ पहले, XYZ ABC, Earning की बात करते हैं, तो हमने दोनों की Earning लिखा था, 400 और 112, 400 और 112, अब Institute का जैसा answer है, मैं उस pattern में नहीं समझा रहा हूँ, मैं अलग तरीके से समझा रहा हूँ, पर answer अपना same आएगा, ठीके प्रेजेंटेशन में थोड़ा बहुत इदर उदर है, तो में को नहीं लगता मार्क्स कटेंगे, तो मैं जो बोल रहा हूँ, वो लॉजिकल लगेगा, समझ मैं रहा हूँ, PE, इनका 6.25 है, बरभर, याने इनका market capital, EPS multiplied by PE is market share, market price, market price multiplied by number of shares is market capital, समझ रहे हैं, earning per share multiplied by PE is market price, market price multiplied by number of shares is market capital, earnings multiplied by, earning EPS नहीं, earning multiplied by PE भी तो market capital ही होगा, PE multiplied by market price, EPS multiplied by number of shares, market capital, तो EPS multiplied by number of shares तो earning ही है न, तो earning multiplied by P में को सीधा market capital मिल जाएगा खेर हम पहले निकाल चुके हैं पर मैं यह logic समझा रहा था आपको 2500 तो XYZ कभी accept नहीं करेगा कि उसका जो market capital है 2500 से नीचे जाए existing shareholders का existing shareholders का market capital 2500 से नीचे नहीं जाना चाहिए in short वो यह चाहता है कि उसका share price 200 के नीचे नहीं जाना चाहिए 200 ही था ना 250 ही था जितना मुझे ध्यार में है 250 के नीचे नहीं जाना चाहिए बरबर है I hope यहां तक है clear है निकाल भी था पर ने 250 का price share का पहले चले खेर जाने दीजे फिलाल वो बात आगे बढ़ते जब आप ABC को take over करोगे उसकी earning आपकी earning में add होई उसका PE भी 6.25 हो गया उसका PE भी 6.25 हो गया मतलब यह earning पे अगर 6.25 लगा दे तो ABC market capital edition अगर मैं बोलू हो तो वो कितना होगा 112 into 6.25 बरबर so this will be the maximum we are ready to pay भाई उनके आने से हमको जो फाइदा हो रहा है वो हम उनको pass on कर देंगे उससे जादा तो देने को तैयार नहीं होगे न तो इतने पर आप उसको कितने shares दोगे इसका मतलब आप उसको कितने shares दोगे मैंने आपको क्या का open market capital 2500 in short आप नहीं चाहते कि आपके share का price 250 के नीचे जाए आपके share का price 250 के नीचे जाए 250 का share price यहां दिया हुए cushion में तो 250 के नीचे नहीं जाना चाहिए तो 700 lakh is the maximum that you are ready to pay to them share price आपका 250 है of XYZ share price of XYZ 250 यहने shares to be issued कितना होगा 700 divided by 250 2.8 lakh 2.8 lakh maximum number of shares जो हम ABC को देने को तैया रहे हैं वो है 2.8 lakh maximum number of shares भई इससे जादा तो नहीं देंगे तुमको ठीक है 2.8 lakhs I hope it is clear तो उपर जब 0.7 का ratio देख रहे हैं तो 4 lakh multiplied by 0.7 2.8 thousand यह है so that is maximum that you are ready to pay sir minimum क्या होगा minimum minimum उनके share orders का अंगल जा सोतना पड़ेगा उनके share orders को minimum क्या चाहिए यार तुम जितने भी share दो वो share का equivalent price equivalent value 160 आना चाहिए वो share का equivalent value 160 आना चाहिए 164 4 lakh shares 164 4 lakh shares याने उनको equivalent amount चाहिए 640 lakhs उनको किता पैसा चाहिए उनको चाहिए 640 lakhs ना 4 lakh shares है हर share का भाव 160 है तो वो बोलते है रंबो तुम 640 lakh रुपय दे दो उसके नीचे तो वो नहीं मानेंगे तो ये जो 640 है 640 अगर आप इसको divide करते हैं by their market price market price किसका XYZ का market price किसका XYZ का assuming market price के basis पे देंगे market price will be unchanged तो 2 lakh 56,000 2 lakh 56,000 तो minimum will be 256 question ने मांगा नहीं है हम calculate कर रहा है question ने मांगा नहीं है यहां रखिये तो 2 lakh 56 and maximum that we are ready to give is 2 lakh 80,000 I hope यहां रखके पुरा का पुरा clear होगा चलिए यह पाट यहां प्रेंट करते हैं तो चलिए question number 1 starting के कुछ initial questions है वो देखते हैं be limited highly successful wishes to expand by acquiring other forms it is expected high growth in earning and dividend reflected by a PE ratio of 17 तो इसका PE ratio 17 है अपने को यह पता है चलिए the board of directors have advised that it will take over a lower PE ratio form कोई lower PE वाली company को take over करने की बात कर रहा हूँ फिर उन्होंने बात किया C limited की possible target with a PE of 10 with a PE of 10 and 1 lakh shares in issue shares की बात करें तो इसकी 1 lakh shares है shares in issue with a share price of 15 तो market price अगर बोले तो 15 है be limited as 5 lakh shares be limited की shares की बात करें तो पाइल पाइल आक है और उन्होंने बुला है की market price 12 ठीक है calculate the change in earning per share of B if it acquires whole of C by issuing shares at a market price at a market price assume price of B will remain constant ठीक है exchange ratio market price पे है ठीक है तो जो swap ratio है वो market price पे है सामने वाले का share 15 का है अपना 12 का है जो take over कर रहा है तो हम लोग ultra ratio देख रहे हैं basically यहाँ पे तो 15 divided by 12 1.25 shares 1.25 shares आप issue बित्ते करेंगे 1.25 into 1 lakh 1,25,000 shares ठीक है टोटल इतने share issue करने वाले है अब वो बोलता है बताओ earning impact तो earning impact पहले तो market price और PE से अपन EPS निकल लेते है market price दिया हुआ है PE दिया हुआ है तो EPS निकल जाएगा बताइए calculate कीजे 12 divided by 17 0.7059 0.7059 और दूसरे वाले का 15 by 10 1.5 total earning बोलूँ अगर total earning तो 0.7059 multiplied by number of shares 5 lakh shares है तो 3.529 lakh shares 3.529 lakh amount 3.529 lakh total amount ठीक है और 1.5 multiplied by 1 lakh shares 1.5 lakh की earning combined earning देखते है combined earning 3.529 plus 1.5 4.029 lakh 5.029 lakh 5.029 lakh I hope it is clear ठीक है ठीक है EPS हो जाएगा 5.029 lakh divided by जो B है उसके 5 lakh shares थे और C को आपने 1.25 lakh shares दे दी है तो एक combined company का EPS हो गया 0.805 0.805 0.805 चलो मांगा क्या था calculate change in EPS of B B के EPS पर क्या impact है B के EPS पर क्या impact है तो B का old EPS हो पन देख रहे है 1.5 तो cumulative EPS पर impact बुला है earning पर नहीं तो EPS पर निकालना है तो new वाला तो नई वाली company की earning multiplied by उनको कितने shares मिले उनके एक share के बदले उनको कितने share मिले यानिकी swap ratio earning नहीं company का earning नहीं company का multiplied by इससे पहले भी हम लोगों नहीं किया है multiplied by swap ratio swap ratio 1.25 है देखिए तो 1.00 या 01 लिख जैता हूँ तो 0.49 का loss है इंका तो 0.49 का loss है I hope it is clear आईए इसका answer देखते है question number 1 3 5 2 9 4 1 1,50,000 total shares 6,25,000 0.8 तो present EPS है 0.71 तो EPS of B will increase from अच्छा आपने C का बता दिया क्या sorry sorry मैंने C का बता दिया आपनों को कि यह C का हो गया यह गडबड होगी मेरी C का मैं दूसरी form इसको समझ रहा था B का बता ना था तो B का तो बहुत ही आसान है B की present earning 0.7059 है 0.7059 और उनकी नई earning 0.805 हो गई तो उनको तो फाइदा हो गया उनको तो फाइदा हो गया, I hope it is clear ठीक है B का तो easy था, अपने C का निकल दिया गलती से, तो C के angle से समझ लीजेगा, C का मांगा नहीं है पर अपने समझ लिया यहां पर, मैंने गलती से उसको C समझ के निकल लिया था, ठीक है अब B का तो पहले भी एकी share था, अभी भी एकी share है, तो उसको तो कोई share का difference कोई लेना देना ली न, उसको सीधा नए EPS से compare करना है, तो हमने उसके पुराने EPS को नए EPS से compare कर दिया, बस उसको उसको फाइदा दिख रहा है, 0.70 से वो दिख रहा है कि 0.80 पर आ गया, ठीक है चलो, आते हैं question number 2 पे Elrond Limited, plans to acquire Dung Limited, present financial data आपको दिया हुआ है, market price और number of shares outstanding Merger is expected to generate gains, अगर वो दोनों merge हो जाते हैं तो एक synergic benefit आएगा gain, जिसकी present value आपको 200 दिविया है, इस question को mark कर लीजएगा as important, important in the sense इसको पढ़ने की ज़रत है, exam point of view से नहीं एक different question है, different चीज़ पूछी हुए, इसलिए इसको mark करके रखिएगा पढ़ने के लिए, the exchange ratio is 0.5, exchange ratio is 0.5, मतलब क्या doom limited के एक share के बदले, elron limited अपना 0.5 share देगा, बराबर है, तो सामने वाले के 10 लाग shares into 0.5 उसको 5 लाग share इसको पांच लाग share इसको करेगा, तो doom limited के अपनी खुद की एक market value है, 10 लाग share into market price, 25 रुपर, 200 लाग, तो भई मैं अगर उसको 200 लाग दे रहा हूं और मेरे पाँ 200 लाग रुपे की company आ रही है, तो as such मेरे जेब से पैसा कुछ नहीं लगा न, आप ये barter समझो कि मैंने पैसा दिया और पैसा देके मैंको तो company मिल गई, true cost is अगर मैं 200 के उपर कुछ दे देता, सही माई ने मैं कॉस दी कि barter transaction के जैसे सोची कि मैंने 200 देगे 200 की company खरी दी, ये relevant नहीं है, relevant क्या है कि अगर मैं इस company को acquire करने के लिए 200 से जादा देता कुछ, तो इसको बोलते true cost, तो इस case में अगर अगर अपन देखें तो बे, true cost क्या रहा, अपने तो shares दी है सामने होले को, अब share wise आप बोलेंगे, तो आपने अपने पांच लाग share दी है, आपने एक share का price 50 है, तो आप तो बोलेंगे sir, मेरे जेब से पैसा दोता ही है 250, तो cost तो लगी नहीं ना sir, ऐसे नहीं value है, वो जो synergic benefit है ना, उसको into 20,000, और सामने वाले की form की value 250, अब 200 से value बढ़ जाएगी, synergic benefit, question बोल रहा है, तो हमारे form की value तो होगी 1450, याने हमको पता हमारे share का price बढ़ने वाला है, तो आपने पहले जब दिया तब share का price या था, वो relevant थोड़ी है, बाद में क्या हो जाएगा, वो relevant है, खेर मैं share के price क business आपको नहीं समझा रहे हैं, institute ने जैसा किया, आपन वैसा समझ नहीं कोशिश कर रहे हैं, तो institute के हिसाब से, institute के हिसाब से, और गलत नहीं है, सही तरीका है, ऐसा हिसाब से नहीं बोलना चाहिए मैंने, आप सामने वाले को अपने 5,000,000 share दे रहे हैं, 5,000,000 share और अब आप के company के total shares हो जाएंगे 25,000,000,000, यानि आप सामने वाले को 20% stake दे रहे हो अपनी company का 20%, यानि कि इसमें सामने वाले का 20% stake आ गया 20%, बराबर है, ये value of the firm से, सामने वाले की value of the firm 20% है, यानि 14,50 का 20%, बराबर, 290 तो 290 क्रोर तो उसका हो गया 290 क्रोर या 290 लाक 290 लाक तो उसका हो गया तो 290 लाक is what you have given him to buy 250 का कंपनी तो आपका true cost 40 लाक है true cost 40 लाक है एक बार समझने की कोशिश करता है दूसरे sense में कंपनी की value अगर 14.50 हो जाती है और आप 25 लाक शेर्स दे चुके है याने की एक शेर का बाजार भाव फिल्हाल 58 होगा एक शेर का बाजार भाव 58 होगा आपके price से तो उपर ही चला गया अना excuse me याने company जब acquire की excuse me तो आप तो value कर रहे थे 50 के इसाब से जबकी synergic benefit के साथ आपको पता था की value तो 58 हो जाएगी value 58 हो जाएगी तो 58 के इसाब से दिना चीए था ना बढ़ आपने 58 के साब से नहीं दिया 50 के साब से दिया तो जो 8 है that is your loss that you have made by giving away तो 58 पे आपने 8 extra दे दिया मैं एक तर ऐसे ये बोल रहा हूँ हाना 8 extra for 5 lakh shares 5 lakh shares दिया उसको 8 रुपए extra गया उन 5 lakh shares के उपर multiply कर दी ये 40 lakh that is the true cost मैं ये concept समझा रहा था institute ने simple तरीके से बता दिया कि देखो यार सामने वाले को आपने 20 देना था दे दिया 290 true cost is 40 lakh उन्होंने ऐसे बता रहा है I hope ये बात समझ में आई होगी ठीक है तो that is question number 2 answer की तरफ नहीं जा रहा हूँ presentation देख लिजएगा institute ने किस तरीके से किया है we are moving ahead to question number 3 MK limited is considering acquiring NN limited और आपको data दिया है उनकी earnings दी भी है number of shares दिया और market price दिया है exchange of equity shares is based on current market value current market value सामने वाले का price 160 अपना price 200 तो 160 by 200 हम सामने वाले को अपना 0.8 share देंगे उसके एक share के बदले find the earnings of company after merger तो after merger earning होगी 78 बराबर after merger earning होगी 78 lakhs ठीक है earning per share बताना है आप उनको अपना 0.8 share देंगे तो आपके shares है फिलाल 60 lakh 60 lakh है ना नहीं 12 lakh 12 lakh आपके shares है 12 lakh और आप सामने वाले के 3 lakh shares के बदले अपने खुद के 0.8 share देंगे तो यह होगा नया IPS हाना 5.42 5.42 I hope it is clear तो बोलता है earning बताओ and exchange ratio बताओ ऐसा कि NN के shareholders को नुकसान ना हो अब यार तुम कौन से angle से बोल रहो हो पहले यह समदना ज़ूरी है क्योंकि इससे पहले भी ऐसा question हम लोगो नहीं किया था तब हम लोग यह देख रहे थे कि exchange law तो value of the firm के basis पर बोल रहे थे कि सामने वाले को नुकसान ना हो इसका क्या मतलब है value of the firm काईदे से यहां भी वही मतलब होना था कि exchange ratio बताओ ताकि NN limited नुकसान में ना हो तो NN तो नुकसान में हो गई नहीं क्योंकि हमने market price के basis पर शेयस दिये है पर यह statement first point को continue करके बोल रहा है कि earning बताओ firm की और ऐसा बताओ कि उसको नुकसान ना हो किसमे earning में यार लिखना चाहिए था यार लिखना चाहिए था क्योंकि generally अपने यह words पढ़ते हैं तो अपने को लगता है हाँ यार market price की बात कर रहा होगा market price पे उसका value capitalization का नुकसान उसका नहीं होना चाहिए shareholders का loss का value का loss नहीं होना चाहिए कौन सोता है earning का loss पटीग अब institute ने यहां पर first question के continuation में बोला कि EPS बताओ और ऐसा ratio बताओ कि नुकसान ना हो मतलब वो earning के point of view से बोल रहा है ऐसा समझना पड़ेगा ठीक है ऐसा समझना पड़ेगा तो earning के साथ अगर ऐसा question आ रहा है मतलब EPS की basis पर आपको ratio पुछ रहा है और market value अगरे की basis पर बोलेगा तो फिर कहानी कुछ और होगी तो इस तरह के से ध्यान रखना पड़ेगा ठीक है अब अगर वो इस तरीके से बोल रहा है आपको तो मैं तो बोलूँगा EPS की ratio में अ ठीक है इनका EPS जादा है इनका EPS जादा है तो ratio 6 by 5 रहना चीए था ratio होना चीए था 6 by 5 याने 1.2 share देना चीए था 1.2 share देखो 3,00,000 x 1.2 3,00,000 x 1.2 इतने share देना चीए था 12,00,000 है 78,00,000 के हिसाब से EPS हो जाता ऐसे में 3.6 plus 12 15.6 पांच रुपे का 5 रुपे का EPS हो जाता तो आप वो company की बात देखो उनका पहले EPS था 6 रुपे और बाद में अभी नए वाले का 5 रुपे नए वाले का 5 रुपे और आप बदले में 1.2 share देने की बात कर रहे हैं तो 6 रुपे it is unchanged अगर मैं ये ratio के basis पे बोलूँ तो पहले था उनका 6 रुपे और बाद में ध्यान कर रहे हैं तो ठीक है उन्नों को हो गया नुकसान उनको हो गया नुकसान I hope it is clear अब तो ये almost हर question में कर रहे हैं तो ये जमना शुरू हो गया होगा question number 3 हो गया अपना question number 4 ABC is intending to acquire XYZ by merger and following information is available number of share दे दिया earning दे दिया और बोलता है market value of the share दे दिया present EPS क्या है बताओ तो present EPS क्या है 50 lakh divided by 10 lakh 5 रुपे और 18 lakh divided by 6 lakh 3 रुपे इस प्रपोस्ट merger takes place what will be the new EPS for ABC Limited assume merger takes place by exchange of equity shares and exchange ratio is current market price exchange ratio is current market price ABC acquire गर रहा है XYZ को याने की 28 by 42 0.67 या 1 3rd share देगा उसके share के बदले 0.6666 recurring ही रखिएगा 0.67 मत ले लीजेगा सामने वाले की share है 6 lakh सामने वाले की share है 6 lakh तो हम issue करेंगे 6 lakh multiplied by 0.6666 4 lakh shares 4 lakh shares अपन उसको issue करेंगे तो बोलता ही कि नहीं earning क्या होगी तो दोनों की earning add कर दो 68 lakh divided by 10 lakh share plus 4 lakh share तो 68 divided by 14 68 divided by 14 4.86 4.86 I hope it is clear फिर हो बोलता है what should be the exchange ratio if XYZ wants to ensure that earnings of the member is same earnings of the member is same तो earnings same रखने के लिए तो swap ratio EPS के basis पे होना चीए अभी हमने यह discuss किया अब भी पिछले question में हमने यह discuss किया है same to same ही question होगे आप 0.6 रहना चीए था 0.6 रहना चीए था I hope it is clear तो अब मैं before after calculate नहीं कर रहा question number 4 में क्योंकि हम लोग उने बहुत सारे question में यह same चीज calculate करके रखिए ठीक है तो आगे बढ़ते हैं कुछ और questions देखते हैं अपने पहले 4 questions तो हो गए है यहां तक question number 11 देखिए page number 13.34 पे दो companies दी है Krishna Rama earning number of shares EPS PE ratio market price company Rama is acquiring company Krishna इस बार उल्टा है ठीक है न ध्यान दीजेगा Rama Krishna को acquire कर रही है on one to one basis one to one basis exchanging its shares on one to one basis based on market price of both company तो दोनों का market price 35 है तो बोल रहा है one is to one के ratio में हम लोगों को exchange करना है पूरे के पूरे हमारे जो shares है one is to one के ratio में exchange होंगे what will be the EPS subsequent to money EPS subsequent to money तो दोनों की earning add हो गई 17 लाक divide हो गया 6 लाक तो 17 बाइचे 2.83 2.83 2.83 simple what is the change in EPS of the shareholders of the company Rama and Krishna Rama and Krishna तो मैं दोनों का लिख देता हूं Rama Krishna पहले दोनों का EPS लिखते हैं before कितना था तो before में था ध्यान दीजिए उल्टा लिखना है 2.5 3.5 2.5 3.5 after अब Rama के shareholders के पास तो उत्ती ही shares है उनकी earning हो गई 2.83 उनकी earning हो गई 2.83 तो उनको तो फाइदा हो गया ठीक है Krishna के shareholders के पास 1 to 1 के ratio में shares मिले है मतलब fraction अभी ratio same है ratio is 1 तो क्या होता है नया EPS multiplied by swap ratio नया EPS multiplied by swap ratio तो इस question में तो easy हो गया आपके लिए तो वह भी 2.83 है तो Rama को फाइदा हो गया Krishna को नुकसान तो बस वो लिक्के देना है ठीक है ना difference निकाल देंगे यह आप चलो तो third part देखिए determine the market value post merger PE likely to remain the same PE likely to remain the same तो जाहिर सी बात है PE Rama का continue होगा 14 PE Rama का होगा 14 बराबर है तो आपने profit निकाला EPS 2.83 2.83 इंटो 14 यह होगा हमारा नया market price 39.62 आप बोर रहो market value बताओ market value यह तो सिर्फ share का price हुआ और shares हो गए 6 लाग 2 लाग और 4 लाग मिला के 6 लाग तो 39.62 इंटो 6 लाग 237.72 लाग 237.72 लाग market value I hope it is clear market value बूचा था post merger Are certain the profits occurring to shareholders? अब अगर आप fourth point पढ़ेंगे तो आप confused हो जाएंगे यार profits की बाद कैसे कर रहा है? Earnings की बाद तो second point पे कर ली फिर वापस क्यों बात कर रहा है? तो यह confusion हो सकता है यहाँ profit से मतलब है कि value of share के basis पे, value of share के basis पे shareholders को क्या फाइदा हो गया या क्या नुकसान? Shareholders को क्या फाइदा हो गया या क्या नुकसान? Both the shareholders of the companies को ठीक है यह value shares के point of view से पूचा गया है, shares के point of view तो यह समदना पढ़ेगा, third question के continuation में fourth question पूचा जा रहा है ठीक है, तो अपन बात करेंगे Rama Krishna की market capitalization पहले निकाल लेते हैं, पहले market capitalization था 35 रुपीज का share, 35 रुपीज का share, 2 लाक shares, 70 लाक, 70 लाक क्रिशना का और Rama का 35 रुपीज, 4 लाक shares, 35 रुपीज, 4 लाक shares, 140 लाक, ठीक है, before, अगर after देखें, तो काईदे से तो दोनों ही फाइदे में रहे, दोनों के share का price, 39.62 हो गया, तो 39.62 for 2 लाक shares, 79.24, और 39.62 for 4 लाक shares, 158.48, तो दोनों के share holders, overall benefit पे चले गए, आईए question number 11, एक बार answer match कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, exchange ratio दिया था, नया EPS 2.83, तो 2.83 compared to 2.5, 0.33 का gain 3.5, existing 3.5, तो उसके basis पे decrease 0.67, P ratio 14, 39.62 share का price, independently 158 compared to 140, 158 compared to 140, और 79 compared to 70, तो यह किया आपन ने पुरा कप्र, I hope it is clear, समझ गया होगा पुरा कप्र, basic question था, चले, question number 12, 11 कर लिया, 12, M Limited is studying the possible acquisition of N Limited by way of merger, the following data is given, 80 lakh earning, 24 lakh earning, number of equity shares दिया और market value दिया, मैं EPS लिख देता हूं, EPS, 80 lakh divided by 16 lakh shares, 5 रुपए, 24 lakh divided by 4 lakh shares, 6 रुपए, मैं PE भी लिख देता हूं, PE, यहां लिख रहा हूं PE, EPS market price by, EPS, PE यहने इसका PE 40 है, और दूसरे वाले का market price है, 160 divided by 6 lakh shares, 26.67, चलो, the merger goes through exchange of equity, and exchange ratio is based on current market price, 160 is to 200, 160 is to 200, यहने 0.8 share देंगे, उसके 1 share के बदले, N के 1 share के बदले, M अपना 0.8 share देगा, तो बताओ नए EPS के, बताना है नए EPS क्या है, तो 104 lakh divided by M के 16 lakh shares, और उसके 4 lakh into 0.8, तो रहे 3.2, 16 में आट कर दिया तो 19.2, 104 divided by 19.2, 5.42, 5.42, N wants to be sure that earning available to shareholders will not be diminished, कौन insure करना चाता है, N, कि उसके shareholders की earning diminish नहीं होरी, profit word नहीं उस हुआ है, earning, earning diminish नहीं होरी है, what should be the exchange ratio, हमने पढ़ा था, EPS के basis क्यों आची है, EPS के basis पे, यहने 6 by 5, यहने 1.2, same question अपन नहीं किया था, 0.8, 1.2, same ही कहानी है पुरी, चली, तो कुछ हाँ डिसकेस नहीं कर रहा है, repeat है, question number 13 देख रहा है, longitude limited is in the process of acquiring latitude limited, profit after share number of shares EPS PE दिया हुआ है, मैं market price निकल रहा हूँ EPS और PE के basis पे, 120, 50, pre-merger market price, पहला सबल कोई था, निकल लिया, maximum exchange ratio, maximum shares कित्ते देंगे ratio, longitude limited can offer without dilution of EPS, उसका EPS dilute नहीं होना चाहिए, उसका EPS dilute नहीं होना चाहिए, तो उसने maximum कितने shares देना चाहिए, तो जाहिए सी बात है, EPS dilute नहीं होना चाहिए, तो maximum shares कित्ते देंगा, जो EPS के ratio में रहेंगे, जो EPS के ratio में रहेंगे, क्योंकि उससे उपर अगर दिया तो EPS dilute हो जाएगा, तो EPS अगर हम देखें तो 5 by 8, 5 by 8, maximum share देगा 0.625, 0.625 और यह maximum है, इसके उपर अगर देगा तो EPS dilute हो जाएगा उसका, और बोलता है market value के basis पे, याने market value dilute नहीं होना चाहिए, याने market value के basis पे, market value dilute नहीं होना चाहिए मतलब, market value के basis पे, याने 50 divided by 120, 0.42 या 417, 4167, आईए देख लेते हैं, 13th question के 2 part, market price 5 by 8, 5 by 8 120, pre-merger pat, pre-merger pat, combined pat, longitude limited EPS 8, maximum number of shares 25 lakh, 5 to 80, तो direct आ सकता था, इन्होंने जिस तरीके से क्या, उसकी जरुद तो नहीं थी, देख लेते हैं, हमने 5 to 80 निकाला ना, हाँ 5 by 8 निकाला अगला देखते हैं, 0.417, अब इन्होंने जैसा किया, इतना solve करने की मेरे साब से तो जरुद नहीं है, market price के ratio पर directly निकाल सकता है, उन्होंने क्या क्या, उन्होंने निकाला बताओ, combined PE किता है, EPS किता है, अब EPS उत्ता ही होना अची है, जितना M का है, longitude का है, sorry, longitude का है, longitude के EPS से divide करके shares निकाले, longitude के share इतने हैं, मतलब उनको किते देंगे, या EPS का ratio सीधा लगा सकते हैं, वैसे उन्होंने same market price के लिए भी किया, तो मुझे लगता है इतना solve करने की जोरा था, आप लोग directly भी ratio से निकाल सकते हैं, और ratio के basis पर बता सकते है, number of shares निकालते हैं, फिर 5 by 8 multiplied by shares of latitude, वैसे ही नीचे भी market price divided multiplied by shares of latitude, चले, आगे बढ़ते हैं, तो हमने उत्ता detail solve नहीं कर रहा है, जितना institute का क्या हुआ, question number 13 हो गया हमारा, moving ahead, question number 17, question number 17, question number 18, question number 19, यह तीनों question हमने question number 20 किया था, अभिमान और अभिशेक का उसके basis पर, ठीक है, तो यह तीनों question उस basis पर यह आप नहीं भी करेंगे तो चलेगा, अगर आपने एक question किया है, तो यह तीन question skip किया जा सकते हैं, सिर्फ दिये वे हैं, इसलिए हम पढ़ रहे हैं, और कोई reason नहीं, the following is provided relating to acquiring company efficient limited and target company healthy limited, तो efficient acquirer है, healthy acquirer है, number of shares दिये है, market capitalization दिया है, number of shares दिये है, इससे अपने को market price मल जाएगा, market price 500 by 10, 50 और 750 divided by 7.500 रुपया, चलो, PE दिया हुआ है, reserve and surplus दिया हुआ है, और promoters holding दिया है, PE पता है, market price पता है, तो EPS बता सकते हैं, हाना, कोशिश कीज़े, कोशिश कीज़े निकलने की, कि market price पता है, PE पता है, तो EPS हो गया 5, वैसे ही, 20, ठीक है, board of directors of both the companies, decided to give a fair deal to the shareholders, share deal to the shareholders, with a swap ratio weight decided as, 40, 25, 35, earning को, book value को, और market price को, चलिए लिख लेते हैं, हम earnings निकाल चुके हैं, earning यहने earning per share, earning per share निकाल चुके हैं, 5 और 20, हाना, तो EPS के basis पे, अगर मैं ratio लिखूं, तो ratio हो जाएगा 20 by 5, 20 by 5, 20 का EPS, एक बार देख लेते हैं, 100 market price था, divided by 5 का पी, परबर, 20 का EPS है, और 20 by 5, 20 by 5, 4, दूसरा था, book value per share, book value per share, तो book value निकाल देते हैं, देखो, आपको number of shares पता है, of 10 each, तो यह share capital हो गया, share capital, share capital 100 efficient का निकाल रहा हूँ मैं, 100, share capital 100, reserve and surplus 300, reserve and surplus 300 याने 400 हो गया, 400 हो गया, 400 divided by 10 lakh shares, 400 divided by 10 lakh shares, तो efficient limited का, 400 divided by 10, 40 का book value हो गया, book value लिख रहा हूँ, healthy का, 75 lakh का share capital, 75 lakh reserves 165, तो 165 प्लस 75, 240, 240, divided by 7.5, 32 रुपीज का price हो गया, 32, यहने 32 divided by 40, book value के basis पर ratio हो गया, 08, 08, I hope it is clear, तीसरा है market price, market price of the share, हम लोगों ने निकाल लाई था, 100 by 50, याने 2, अब इन तीनों के weights दिये में हैं, 40, 25, 35, चलिए, तो यह 1.6, 0.2, 0.7, इन तीनों ratio को अगर add कर देंगे, तो यह ratio में share देना है, याने हम, सामने वाले के, एक share के बदले, अपना 2.5 share देंगे, अपना 2.5 share देंगे, I hope it is clear, चलो, तो पहला तो calculate the swap ratio, तो पहला swap ratio match कर लेते हैं, 17 number, 2.5, ठीक है, आईए, तो कैए repeat questions है, इससे लिए आपन बहुत जादा ऐसा time नहीं दे रहे हैं इनको, आप खुद कर सकते हैं, मतलब मेरा video तक देखने की आप लोगों को ज़रत नहीं है, खुद से ही जम जाएगा, अगर आपने अभीमान अभीशेक का question समझाए, तो ये सारे question खुद कर सकते हैं, calculate promoters holding after acquisition, तो promoters की holding क्या थी, efficient limited के 4.75 lakh shares थे already, तो पहले तो total shares लिख देते हैं, total shares, तो पहले efficient के लिख रहा है, efficient के total shares थे 10 lakh, healthy के shareholders को आप 2.5 into 7.5 lakh shares दे रहे हैं, 18.75 याने 28.75 lakh shares आ गए, अब promoters की बात करते हैं, efficient के promoters के पास 4.75 lakh shares थे, healthy के promoters के पास 5 lakh shares थे, तो 5 lakh into 2.5, ठीक है, यहने 12.5, तो total आ गए, 12.5 plus 4.75, 17.25, 17.25, 17.25 divided by 28.75, ठीक है न, यह आपको percentage holding मिल जाएगा, 60%, 60% देख लीजे, देख लीजे अच्छे से, calculator पे देख लेना, आप लोगों को आ रहा है कि नहीं आ रहा है, 60% आगे बढ़ते हैं, what is the EPS of Efficient Limited, after acquisition of Healthy Limited, EPS क्या हो जाएगा, तो पहले तो अपन Earnings, Total, निकाल लेते हैं, Total Earnings, चला, Efficient Limited की Earnings है, 5 रुपए का EPS था, 10 लाग शेहस के इसाब से 50 लाग, और Healthy Limited की Earnings हमने निकाला था, 20 रुपए, तो 7.5 लाग शेहस के इसाब से, Earnings हो गई 150 लाग, Total Earnings 200 लाग, Merged Firm की यही हो जाएगी, Merged Firm की Earnings यही हो जाएगी, Shares हमने निकाले 28.75 लाग, 28.75 लाग, तो EPS हो जाएगा, 200 divided by 28.75, 6.96, 6.96, चला, फिरो बोलता है, What is the expected market price per share, and market capitalization of Efficient Limited, after acquisition, assuming P.E. Ratio remains unchanged, P.E. Ratio remains unchanged, इंडियाने P.E. कितना हो जाएगा 10, P.E. हो जाएगा 10, तो यह तो अच्छी बात है एक तरह से देखा जाए तो, तो market price हो जाएगा, 6.96 multiplied by 10, याने 69.6, 69.6, और market capitalization हो जाएगा, 69.6 multiplied by, 28.75 लाग, 2,100,00, 69.56 आपनने लिखा 69.6, 69.56 से multiply गर के 1999.85 अपने 2000 point something नहीं का दा तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं है अपने answer में ठीक है चली moving ahead calculate the free float market capitalization of merged firm free float market capitalization of merged firm एक तो तरीका है कि अपने को promoters holding पता है 60% यहने 40% free float है तो free float का market capitalization होगा यह 2001 lakh यह 1999.85 जो institute का है multiplied by 40% directly निकाल सकते है ठीक है 800.4 lakhs या 800 lakhs या आप निकाल सकते हैं कि उनके पास shares कितने है जैसे यहाँ पे 10 lakh में से 4.75 promoter के पास तो free float कितने है 18.75 में से 12.5 promoters के पास तो free float कितने है multiply करके निकाल सकते है I hope यहाँ तक के समझ में आया ठीक है चलिए आईए question number 18 देखते है question number 18 same नाम है abhimaan is a subsidiary of janum and is acquiring swabhimaan which is also a subsidiary of janum तो 50 और 60 percent holding है यहाँ भी 50 और 60 percent ही था जितना मुझे पता है share capital 200-100 200-100 reserve 900-600 reserve 800-500 थे तो थोड़ा तो फर्क है थोड़ा फर्क है तो चलो solve करते हैं फिर तो promoters holding दिया है share capital and reserves दिया है इससे book value मिल जाएगा तो पहले book value निकाल लेते हैं आपने को पता है वो ही करना है same as previous question पहले book value निकाल लिए book value निकाल लिए आपको दिया हुआ है कि paid up share एक value 100 है याने total shares कितने में total shares 2,00,00,00 निकाल लिए book value स्वाभी मान की 550 आ रही है मेरे इसाब से book value 550 अभी मान की स्वाभी मान की 700 divided by 10,00,00 shares याने 70 70 उनका 10 रुपे का share है ठीक है उनका 10 रुपे का share है इसी लिए तो 70 by 550 0.127 EPS अगला है EPS चलो देखते है free float market capitalization दिया हुआ है 500,00,00 total shares total shares 2,00,00,00 है promoter के पास 1,00,00 है तो free float में 1,00,00 shares free float में 1,00,00 shares 500 shares के हिसाब से market price हो जाएगा 500 रुपे market price 500 रुपे 500,00,00,00 divided by 1,00,00,00 free float पे free float या नहीं market में जो free float हो रहे हैं shares चलो यहाँ 10,00,00,00 share 6,00,00 अगर promoter के पास है 6,00,00,00 promoter के पास है तो 4,00,00,00 market में 156,00,00 के हिसाब से divided by 4,00,00,00 39,00 रुपीज का market price हो गया 39 ठीक है तो market price 3rd वाला दिया हुई है तो 39 divided by 500 39 divided by 500 EPS EPS निकलते हैं PE ratio के basis पे PE ratio के basis पे EPS निकल जाएगा मैं यहाँ EPS लिख रहा हूँ निकल यह ज़रा market price 500 है PE 10 market price 500 है PE 10 तो EPS 50 market price 39 है PE 4 तो 9.75 तो 9.75 divided by 50 हाना 0.195 0.078 तो 0.127 का 25% 0.03175 0.195 का 50% 0.0975 0.078 का 25% 0.095 अगर सबको add करें तो आ रहा है 0.14875 0.14875 ठीक है जाहिर सी बात है बहुत काम आएगा 10 रुपे और 100 रुपे के शेयर का ऐसी फर्क है paid up value काई फर्क है तो जाहीर सी बात है यह difference आना ही था आईए question no.18 answer match करेंगे 0.1488525 लिखा है अब अनने 0.14875 निकाला है तो ठीक है चलेगा इतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है छे लिए moving head तो swap ratio पूछा था बता दिया book value बताईए, EPS बताईए, expected market price बताईए और swap भी मान assuming PE remains same all assets and liabilities are taken over at book value तो book value basis पे, book value basis पे यह दोनों same रहेंगे अब वो share capital और reserve and surplus का difference आता है तो ठीक है वो आप लोग निकाल सकते हैं, वो बड़ी बात नहीं अपन उस पे focus नहीं कर रहें अपन direct simply add कर रहें तो 1100 और 700 1100 और 700 1800 का share capital in reserve है 1800 का share capital in reserve हो जाएगा ठीक है तो अपने को निकालना है book value per share दोनों का share capital दोनों का share capital और दोनों के reserves को add कर देंगे ठीक है इतना ही रहेगा reserve and surplus आप चाहिए तो निकाल सकते हैं simply अभीमान के shares अभीमान को जितने shares दी है वो उसमें add कर देंगे ठीक है, multiplied by face value 100 और बाकी अभीमान का reserve अभीमान का reserve और वो थोड़ा बहुत आप लों का balancing figure आएगा difference आएगा क्योंकि ultimately asset liability का total तो हो अभीमान का 700D रहेगा न asset minus liability तो take over में तो 700D आएगा तो तो obvious है तो जो balancing figure हो reserves के basis पे adjust हो जाएगा book value पे adjustment हो रहा है pooling of interest method लग रहा है appendix लग रहा है common control वाला nds103 shares कितने दिये shares कितने दिये सामने वाले के shares हमने देखा था 10 लाग थे ना 10 लाग 10 लाग into point 14875 1,48,750 1,48,750 1,48,750 0.0 पे नहीं है ना 0.14 पे यह हाँ ठीक है तो shares हो गए यह सामने वाले की shares थे 2 लाग तो यह हो गए 3,48,750 shares तो book value per share 800 divided by 3.4875 516.13 516.13 यह हो गया पहला ठीक है दूसरा दूसरा बोला था EPS बताओ EPS हमने दोनों की EPS निकाले थे पर earning नहीं निकाली थी तो दोनों की earning निकाल लेंगे EPS अभिमान का पचास था पचास और उसके shares outstanding थे 2 लाग प्लस अभिमान का EPS था 9.75 और उसके shares outstanding थे 10 लाग यह total earning हो जाएगी combined firm की divided by 3.4875 actions ठीक है तो यह रहा है 56.63 end में एक साथ compare कर लेंगे तीनों मैंने अभी तीनों के तीनों वहाँ compare नहीं कर रहा हूँ आपके पास तो open होँगा ठीक है तीसरा वो बोलता है बताओ market price if the PE remains the same if PE PE remain the same यहने PE तो 10 रहेगा अभी मान का 10 तो market price हो गया 566.3 566.3 आईए question number 18 match करते है 516.02 मेरा 516.13 है 56.62 यह हमारा same आया 0.63 है और PE remains the same पे 566.2 अपने 566.3 निकाता है तो same है पूरा का पूरा यहां तक के match हो गया I hope it is clear यहां तक के कोई problem नहीं है आईए question number 19 पे जाते है question number 19 तो यहां तक तो अपना पूरा का पूरा solve हो गया तो ऐसे बहुत जादा logics की बात नहीं कर रहे है same same repetition है question number 19 आपको number of shares market capitalization दिया है तो यहां तक के मैं market price निकाल लूँगा market price 1000 divided by 20 पचास रुपय 1500 divided by 1500 रुपय फिर P.E. ratio दिया है reserve and surplus दिया और promoters holding दिया है तो यहां तक मैं EPS निकाल लूँगा market price divided by P.E. market price divided by P.E. 5 और 20 अब आप देखिए question number 19 और question number 17 5-20 का EPS market price same number of shares double कर दिया market capitalization 1500 और 1500 तो 500 और 750 P.E. ratio 10 और 5 same ही है reserves को भी उन्होंने 300, 165 का 300 का 600 कर दिया और 165 का 330 double कर दिया हाना 500 का 1000 हर चीज को सिफ double कर दिया उन्होंने और कुछ नहीं है तो answer obviously same आएगा पुरा का पुरा तो हम question number 19 solve नहीं कर रहा है same as question number 17 same answer आने वाला है पुरा का पुरा 40, 25, 35 का percent है 40, 25, 35 वो भी same तो अपने को ज़रत नहीं question number 13 आप खुद भी कर सकता है पुरा का पुरा सेम अंसर रहने वाला है determine the maximum exchange ratio acceptable to the shareholders of XYZ मुझे concept सम्झाना है उसके और कुछ नहीं तो इस question को थोड़ा recall करवाता हूं इसमें XYZ का market price 250 था ABC का market price 160 था PE दोनों के दियेव हैं 6.25, 5.71 Shares outstanding दिया हुआ है सबको दियागा और वो बोलता है maximum कितने Shares ABC देने को तहीं आ ले maximum कितने देने को तहीं आ ले तो हमने बोला था कि आर देखो PE तो 6.25 maintain हो जाएगा PE 6.25 maintain हो जाएगा जो भी आप company बनाना चाहते हैं उस company का market capital XYZ के shareholders का same रहना चाहिए बदलना नहीं चाहिए उनका market capital at gold रहना चाहिए तो हमने कहा था कि company की combined earning ठीक है न एक बार वापस से लिख लेता हूँ जो combined earning होगी company की तो देखिये 40 का EPS है और shares outstanding है 10 lakh तो 400 lakhs 400 lakhs और जो दूसरी company है 4 lakh equity shares है और EPS है 28 तो 28 into 412 lakhs 112 lakhs तो combined company की value की earning होगी 512 lakhs 512 lakhs हम बोल रहे हैं कि यार P maintained रहेगा 6.25 ठीक है तो 512 into 6.25 हम बोल रहे हैं कि market capital fix होगया company का 3200 lakhs 3200 lakhs XYZ के shareholders का market capital unchanged होना चाहिए उनके market capital ले उपर कोई impact नहीं आना चाहिए तो उनका market capital फिलहाल कितना है market price नहीं देख रहे हैं हम मान रहे हैं कि पुराना वाला ही price रहेगा ठीक है 250 तभी तो सामने वाले का market capital stable रहेगा नहीं तो market capital आप कैसे stable रखेंगे आपको market capital सामने वाले का 2500 रखना है उसके 10 lakh shares outstanding है तो market price तो 250 रहना चाहिए वो unchanged रहना चाहिए इसका मतलब आप shares कितने दे सकते हैं 700 lakh divided by 250 ठीक है 700 lakh divided by 250 2.8 lakh shares दे सकते हैं 2.8 lakh shares दे सकते हैं वो भी यहां दखके पुरा का पुरा recall हो गया होगा तो हमने यह निकाला उनका market capital 2500 यह होना चाहिए existing shoulders का existing shoulders के shares भी fixed है 10 lakh मतलब market price 250 रहेगा तो 250 का share price ही रहेगा price अगर change नहीं करना है तो कितने shares अपने सामने वाले को offer करना चाहिए 2.8 lakh shares offer करना चाहिए खताम उससे जाद और कुछ नहीं ठीक है अगर अगर अपन देखें तो अपना ratio क्या है अगर अपन यहां 2.8 lakh shares बूलें याने 70% 0.7 उनका एक share लेकर अपना 0.7 share देंगे I hope it is clear यहां तक के समझ में आया होगा ठीक है याने exchange ratio अगर मैं बोलूँ आपको exchange ratio तो 2.8 divided by 4 उनके फिलहाल 4 lakh shares है और हम बोल रहे हैं हम तुमको 2.8 lakh shares ही देंगे याने exchange ratio होगा 0.7 याने अपन उनका एक share लेंगे और अपन उनको 0.7 share देंगे उनसे एक share लेंगे और अपनी company का अपन उनको 0.7 share देंगे तभी तो अपन दोला का CSI share दे रहे है ना तो यह बनगे अपना exchange ratio I hope यहां तक के clear है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं एक बार रुक चाहिए कुशन अब 8 का answer देख लेते हैं अपन ने जो discuss किया वही है 8 2.8 lakh shares 2.8 is to 4.7 चलो पढ़िया शांदार अब क्यों वापस कराया एक question देखते हैं वो question number 10 normally solve करेंगे normally फिर question में मैं कुछ alter करके आपको पूछूंगा कि क्यों मैंने वापस कराया अभी तो उसका कोई लेना देना नहीं कि क्यों कराया पर एक बार एक question को normally solve कर लेते हैं फिर बाद में बताऊंगा कि क्यों उसको वैसे solve कर रहा था following information is provided relating to acquiring company money limited and target company रत्नम limited दोनों का earning after tax दिया हुआ है दोनों के number of shares outstanding दिये हुए है तो यहां तक में कोई EPS मिल जाएगा फटाफट निकल लीजिए 10 4 PE ratio 10 और 5 दिया हुआ है तो market price of the share निकल जाएगा 10 into 10 100 4 into 5 20 determine the swap ratio based on current market price swap ratio depending on current market price point 2 point 2 I hope it is clear target कम नहीं रत्नम है EPS after acquisition EPS after acquisition तो after acquisition profit होगे 6000 दोनों का profit का total divided by आपके share outstanding है 200 और उसके share outstanding थे 1000 उसके बदले अपन 0.2 दे रहे है याने 200 तो 6000 divided by 400 15 15 तो यह हो गया 15 what is the expected market price per share of money after acquisition assuming P E ratio is adversely affected by 10% adversely affected by 10% किसका P E money का और 10% से affect हो गया मतलब नया P E क्या हो गया नया P E 9 हो गया 10% माइनस कर दीज़े 10% माइनस कर दीज़े तो 9 हो गया बराबर है तो market price क्या हो जाएगा 15 into 9 15 into 9 135 135 determine the market value of the merged company पूरी market value चाहिए तो 135 multiplied by कितने 4 lakhs 400 lakhs 400 lakhs 54,000 lakhs 54,000 lakhs चलो अब वो independent gain loss बोल रहा है उससे पहले अपन ये पहले 4 part match कर लेते हैं question number 10 के तो 0.2 का swap ratio 15 का EPS 135 का price और 54,000 रूपीज का market price ठीक है ना तो यहाँ तक कि तो अपन ने match कर लिया कोई दिक्कत नहीं है concept जो में को समझाना था थोड़ी देर में करते हैं पहले original question तो solve पर लें gain loss to the shareholders of two entities निकाल लेते हैं पहली वाली company का नाम है money दूसरी वाली का का नाम है रत्नम market value before तो before वाली market value है 100 रुपए multiplied by 2000 100 रुपए multiplied by 200 ना number of shares outstanding 200 20,000 लाक और रत्नम का रत्नम का 1000 shares multiplied by 20 रुपए 1000 shares multiplied by 20 रुपए 20,000 लाक ठीक है आफ्टर की बात करते हैं आफ्टर में market price हमने निकाला 135 तो 135 का market price into 100 तेरा पांत सो और 135 का market price into 20 लाक शैज दिये ना अपनने इनको अपनने इनको 20 लाक शैज दिये थे तो 2700 कुछ गट बढ़ गई क्या 1000 into 0.2 200 लाक शैज दिये थे 200 200 तो 27,000 27,000 तो इनका gain आ रहा है 7,000 का जाहिर सी बात है उनको तो gain आ नहीं है PE का advantage मिलिया उनको और यहाँ पर आ रहा है नुकसान 6,500 का 6,500 का आईए question number 10 का last part देख लेते हैं फिर question को थोड़ा सा alter करके देखेंगे 135 का share का price है total value before acquisition money का अपन ने कुछ गड़बड किया क्या 270 का value आ रहा है after acquisition एक मेंट मैं वापत देख लेता हूँ मैंने number of shares गलत ले लिए क्या 10 में number of shares थे 200,000 200,000 अच्छा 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 तो 135 का price into 200,000 यहां गड़बड होगी 135 का price into 200,000 तो 27,000 27,000 तो इनको भी 7,000 का गेन हो गया इनको भी 7,000 का गेन हो गया ठीक है question number 10 gain per share 35 rupees, gain per share 7 rupees से per share निकाल है अचली per share भी बता देता हूँ मैं आपको money का एक share का भाव पहले 100 rupees था अब 135 हो गया तो जाहिर से बात है उनको 35 rupees का पाइदा रत्नम का एक share का भाव 20 rupees था अब 135 का भाव पे उनको 0.2 share मिला है effectively उनको 0.2 share मिला है यहनि 27 उनको तो fractional comparative में fractional share मिला है comparative में 0.2 यहनि 27 तो उनका gain साथ I hope it is clear तो रत्नम का value 7 और money का 35 आप number of shares से divide करके भी निकाल सकते हैं 1000 lakh shares थे 7000 lakh को 7 और 100 lakh shares थे 7000 के 200 lakh shares थे 200 lakh shares थे 200 lakh shares थे 7000 से divide कर देंगे तो बराबा 35 आ जाएगा तो question पूरे तरीके से solve है question में कोई problem नहीं है अब इस question को मैं को थोड़ा सा alter करके आपको solve करवाना है सोच के देखो अगर वो बोलता है कि maximum number of shares हालत तो यह हो गई खराब हालत पी तो गिर गया तो maximum number of shares जो money देना चाहेगा ताकि उनके existing shareholders को नुकसान ना हो उनके existing shareholders को नुकसान ना हो सोच समझ के अंसर देने का है ठीक है चले आईए समझते हैं आप combined earning को तो chain नहीं कर पाएंगे ऐसा तो कुछ दिया नहीं है कि दोनों के combined होने पर कोई synergic effect है earning पर earning के synergic effect की बात नहीं की गई है तो combined earning cannot be changed तो earning after tax दोनों का मिलाके 6000 हो जाएगा दोनों का earning मिलाके 6000 हो जाएगा I hope it is clear PE अपने expect कर रहे हैं PE 9 हो जाएगा याने market capital of the company market capital of the combined company cannot be changed market capital of the combined company cannot be changed 54,000 I hope it is clear जो money के shareholders का market capital है वो उनको नुकसान नहीं होना चाहिए मतलब वो same रहना चाहिए वो same as before रहना चाहिए तो पहले कितना था 100 रुपे into 200 100 रुपे into 220,000 भई उनको नुकसान नहीं होना चाहिए उनको नुकसान नहीं होना चाहिए मतलब 20,000 20,000 याने कि maximum market capital to be transferred सामने वाले को transfer कितना किया जा सकता है इस 34,000 इस 34,000 तो आप transfer क्या price पे करेंगे आप अगर transfer करेंगे तो आप क्या price पे करेंगे देखें हम अगर चाहते हैं कि हमारे existing shoulders को नुकसान नहीं हो याने हमारे existing shoulders के shares तो नहीं बदल रहे हैं shares तो उत्ती है और market capital 20,000 ई रहना चाहिए याने share का price तो 100 रुपे रहना चाहिए share का price तो 100 रुपे रहना चाहिए उसको तो चीन नहीं कह सकते इसका मतलब market price 100 रुपे fix हो गया market price 100 रुपे fix हो गया I hope it is clear तो shares जो आप देने को तयार हैं will be 340,000,000 shares जो आप देने को तयार हैं is 340,000,000 सामने वाले के 1,000,000,000 shares outstanding हैं और आप देने को तयार हैं 340,000,000 याने कि आपका exchange ratio maximum maximum बोल रहा हूं क्या हो जाएगा 340 divided by 1,000 0.34,0.34 हर एक share के बदले 0.34 हर एक share के बदले 0.34 I hope it is clear ठीक हैं भई हम सामने वाले को कितने share देने को तयार है ताकि existing shoulder को नुकसान ना हो तो पहले तो market capital निकाल रहे हैं कि combined earnings 6,000 हो जाएगी PE उसने बोल दिया 9 हो जाएगा मतलब combined market capital of the company 54,000 earning 6,000 PE 9 तो combined market capital of the company दोनों का multiplication 54,000 ही रहेगा है कि नहीं, shares के basis पे नहीं कर रहे हैं overall basis पे कर रहे हैं existing shoulders को नुकसान ना हो तो existing shoulders का market capital 20,000 भई ये नहीं बदलना चाहिए तो 20,000 माइनस कर दिया हैं देने को तैयार है 34,000 देने को तैयार है 34,000 अगर existing shoulders को कोई नए share दे ही नहीं रहे हो इसका मतलब market price भी define हो गया उनके पास में 200,000,000 share है उनके पास 200,000,000 share है मतलब share का price 100 ही रहना चाहिए in fact मैं ये बुलना चाहता हूँ share का price unchanged रहना चाहिए share का price unchanged रहना चाहिए किसी company को take over करने के लिए ताकि existing shoulders को नुकसान ना हो existing shoulders को नुकसान ना हो उसके लिए share का price unchanged रहना चाहिए I hope it is clear तो 100 रुप है इसका उनलब हम देने को तैयार है 340,000,000 चली यहां तक समझे यह तो maximum था ऐसे हमने discuss किया था minimum यहने जिसके नीचे रतनम के shoulders मानेंगे नी जिसके नीचे रतनम के shoulders मानेंगे नी हम share value के basis पे कर रहे हैं earning के basis पे नहीं value के basis पे निकाल रहे हैं तो यार वो लोग नहीं मानेंगे 20 रुपए का बहाओ 20,000 मतलब उनको minimum 20,000 तो चाहिए ही चाहिए उनको required amount 20,000 लाग तो चाहिए ही चाहिए उसके नीचे रहे हो मानेंगे नी forever I hope it is clear फिलहाल share का price 100 रुपए फिलहाल सामने वाले के जो share का price है वो 100 रुपए तो अगर मैं minimum shares बोलूँ तो वो जाएंगे 200 lakhs 200 lakhs or 1,000 याने exchange ratio exchange ratio 200 by 1,000 .2 .2 यह हमारा minimum ratio है समझ मारा अब अगर मैं आपको पूछू कि minimum कितने shares देंगे minimum यह ध्यान से समझेगा क्योंकि काइदे से minimum की case में क्या हो जाएगा minimum shares की case में सामने वाले के share का price हम जितने भी share दे रहे हैं हर case में share का price बदलता चले जाएगा उपर तो maintain करना था 100 रुपय रखना है प्री में क्या पोस्ट में क्या अपने को 100 रुपय गई price रखना है महा दिक्कत नहीं थी यहाँ प्रॉबलम हो जाएगी क्योंकि यहाँ पे share जैसे जैसे बदलेंगे को देने के वैसे वैसे share का price बदलता चले जाएगा तो समझते हैं हम क्या बोलते हैं minimum हम देखेंगे angle से सामने वाले के सामने वाला कॉन रतनम रतनम के angle से सोचने का है कि यार उसको नुकसान नहीं होना चाहिए minimum उसके angle से decide हो रहा है कि उसको नुकसान नहीं होना चाहिए उसका नुकसान कब नहीं होगा जब before merger shareholder को जो मिल रहा था is equal to after merger before merger उसको जो पैसा उसके पास था वो after merger सेम है तो before merger तो अपने को पता है उसके पास कितना पैसा था बीस हजार बीस हजार लाक after merger भी उत्ता ही होना चाहिए after merger भी उत्ता ही होना चाहिए I hope आप लोग समझ पा रहे है ठीक है मैं per share basis पे समझाता हूँ जादा अच्छे से समझ में आएगा per share basis पे कि एक share के पीछे market price 20 रुपय था याने after merger भी 20 रुपय होना चाहिए और after merger तो उसको money का share मिल गया और कितना मिल आपने को Demi पता कितना मिल आपने को Demi पता वो उसको आपन बोलते है swap ratio जित्ता मिला उतना होना चीँ swap ratio बरबर है तो after merger जो भी price रहेगा after merger जो भी price रहेगा price after merger multiplied by swap ratio multiplied by swap ratio equal to 20 होना चीह यह तो clear है ठीक है अपना price ratio price पता ना swap ratio चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं price after merger याने market price क्या होगा earning per share divided by P earning per share divided by P बराबर यही रहेगा ना यही रहेगा आप आप समझ पा रहे हैं मार्केट price क्या होता है P multiplied by EPS P multiplied by EPS price after merger क्या रहेगा price earning ratio जो भी रहेगा multiplied by earning per share अब अपने को ना earning per share पता ना अपने को EPS पता पर price after share को मैं ऐसे निकाल सकता हूँ P E multiplied by earnings divided by total shares divided by total shares यह तो निकाली सकता है बराबर ठीक ना ध्यान से समझे ध्यान से सुनिये price after share is nothing but EPS can be written as earning divided by total shares earning divided by total shares तो P multiplied by earning divided by total shares ऐसे लिख सकता हूँ पहले जो जो पता है वो लिख लेता हूँ 20 रुपे is equal to 20 रुपे is equal to price after merger is P E P E पता है 9 हो गया earnings total पता है 6,000 होगी divided by total shares multiplied by swap ratio फिलाल swap ratio नहीं पता फिलाल swap ratio नहीं पता अच्छा total shares क्या है money और अतनम के shares मिला के money के shares और रतनम को आप जितने shares देने वाले हैं वो money के shares और रतनम को जो shares देने वाले हैं वो चलो याने मैं लिख सकता हूँ कि total shares is equal to money के पास जो shares पड़े है 200 lakhs plus रतनम को आप जो shares देने वाले है 1,000 lakh multiplied by swap ratio 1,000 lakh multiplied by swap ratio I hope it is clear समझ पाई होंगे यह तो लिगी सकता हूँ उसको कितने share देने वाले हैं वो क्या होता है उसके वाज कितने share है multiplied by swap ratio उतने share उसको देने वाले हैं और money के तो उतने share है money के share नहीं बदल रहे है यह concept complicated है पिछला question concept easy था पर यह concept थोड़ा सा complicated है चल याने अब अपने को क्या है यह आ गया 54,000 divided by 200 plus 1000 into swap ratio multiplied by swap ratio अब ठीक लग रहा है कट तो कर नहीं सकते क्योंगी नीचे addition है हाना चलो cross multiply करते है which implies 200 plus 1000 SR को उदर लेगी जाते है याने इस तरफ तो 200 into 20 4000 plus 1000 into 20 20,000 SR is equal to 54,000 SR which implies यह 20,000 उदर गया minus होने 4000 is equal to 54,000 SR minus 20,000 SR which implies SR is equal to 4000 divided by 34,000 वरबर 0.1176 shares 0.116 यह swap ratio यह swap ratio है तो shares किते हुए 0.1176 multiplied by 0.1176 multiplied by 1000 shares याने 117.6 lakh 117.6 lakh आईए देखते हैं क्या इसके कारण unchanged रहा है या नहीं थोड़ी मेनत करनी पड़ेगी चेक कर रहे हैं कि सही में सही रहा कि नहीं रहा रहना ही चीए देख लेते हैं earning 6,000 shares सामने वाले के shares थे 200 और अब भी आपने देदी है 117.6 तो EPS हो गया 6000 divided by 317.6 18.89 P9 याने market price 170 market price 170 देख लीजेगा चलो 170 into .1176 swap ratio 19.99 याने 20 रुपए और पहले का price 20 रुपए तो shareholder of B को कोई नुकसान नहीं हुआ shareholder of B को कोई नुकसान नहीं हुआ I hope it is clear, यह concept थोड़ा सा complicated है यह concept थोड़ा सा complicated है ध्यान से समझेगा, ध्यान से सुनिएगा वापस से एक बार बोल रहा हूँ आप लोगों के सामने अगर मैं acquirer के angle से देखो तो बहुत आसान था acquirer के angle से हम लोगों ने बोला कि देखो combined earning क्या होगी नया PE क्या होगा उसके basis पर market capital निकल दिया market capital के basis पे फिर हम लोगों ने बोला कि यार market capital इतना है existing shareholders का market capital chain नहीं होना चाहिए तो वो minus कर दिया वो minus कर दिया तो बचा हुआ market capital किसका है जो हम pass sound करने को तयार है market price chain नहीं होना चाहिए existing shareholders का market capital chain नहीं करना है अगर existing shareholders का market capital chain नहीं करना है तो market price भी unchanged होना चाहिए तो market price को same रगा उसके basis पर बुला कि shares हो गए 340 lakh shares जो हम सामने वाले को देना चाहते हैं वो कितने हो गए 340 lakh maximum इतना दे सकते हैं इससे जादा नहीं दे सकते हैं ठीक है I hope it is clear अगर आप लोग shares 340 lakh दे रहे हैं तो मैं एक बार आपको EPS के एंगल से समझा भी देता हूँ EPS क्या होगा 6000 divided by 540 lakhs 340 इसके और 200 पहले से थे याने 11.11 अगर आप इसको 9 से multiply करेंगे तो देख लिए 100 रुपय का ही share price आजाएगा याने existing shoulders को कोई नुकसान ने हुआ minimum के angle से बोल रहा है कि यार before merger before merger जो उनको मिल रहा था acquire E को जो मिल रहा था after merger उनको वही मिलना चाहिए before merger एक share अगर 20 रुपय गा था तो after acquisition जितना भी दे रहे हो share multiplied by market price जितना भी swap ratio है याने जितना भी fractional share दे रहे हो है जो भी दे रहे हो multiplied by market price should be same तो 20 is equal to price after merger into swap ratio price after merger कैसे निकाल सकते हैं जब हमको तो price पता ही नहीं है क्योंकि उसको जिनने share देंगे उसके हिसाब से price define होगा तो price नहीं पता है तो price after merger पर ये तो पता है कि price after merger will be PE multiplied by earning divided by total shares PE पता है earning पता है ये दोनों तो पास जितने share है multiplied by swap ratio उसके पास जितने भी share है इस case में 1000 थे multiplied by swap ratio तो वो लिख दिया तो इसके कारण दोनों में एक चीज़ common आगी swap ratio अब सिर्फ swap ratio ढूणना था तो swap ratio के basis पे finally अपना है question solve हो जाता है solve होने के बाद अपने सिर्फ cross test किया ज़रत नहीं थी swap ratio तो आगया swap ratio multiplied by existing shares मिल जाएगा shares किते देना है पर existing हमने सिर्फ एक test कर लिया कि हाँ यहार 117.6 रख ली देने के बंते है I hope यहाँ तके पूरा का पूरा clear है यहाँ तके समझ में आया होगा चली तो question number 9 देखते है XYZ is considering merger with ABC Limited XYZ share is currently traded at 20 तो लिख लेते है XYZ ABC market price 20 it has 2,50,000 shares outstanding shares 2,50,000 and earnings after tax amounts to 5,00,000 रुपीज earnings 5,00,000 ABC has 1,25,000 shares outstanding 1,25,00,000 current market price is 10 ठीक है and earning after taxes 1,25,000 1,25,00 यहाँ तक आप PE निकाल सकते है देखे ज़र अशा पहले EPS निकाल लेता हूँ EPS 5,00,000 divided by 2,00,000 or 1,25,000 divided by 1,25,000 तो PE हो गया 10 और 10 दोनों का PE same the merger will be affected by means of stock swap ABC agreed to plan under which it will offer current market value of ABC's shares ठीक है ABC has agreed to a plan under which XYZ will offer the current market value of ABC share तो ABC के share का जो current market value है वो उसको offer करेगा ठीक है what is the pre-merger EPS and PE यह हमने निकाल दिया if ABC PE is 6.4 ABC का जो PE है वो 6.4 है what is the current market price what is the current market price अगर PE 6.4 है अगर PE 6.4 है ABC का तो market price क्या होगा market price भी 6.4 ही होगा ठीक है what is the exchange ratio and what will be XYZ post-merger EPS ठीक है what will be the exchange ratio है अगर इसके basis पर मैं exchange ratio बोलूँ तो exchange याने swap ratio swap ratio हो जाएगा 6.4 के market price के basis पर बोल रहा हो 6.4 के market price के basis पर इनका price तो 20 ही रहेगा याने 0.32 0.32 बोलता है कि post-merger EPS किता होगा तो आप shares कितने देंगे उनको 1,25,000 into 0.32 1,25,000 के basis पर 1,25,000 उसके existing shares 0.32 shares आप देने की बात कर रहे हैं तो 40,000 shares देंगे इसका मतलब अब नया EPS क्या होगा मैं दोनों की earning को add कर देता हूँ दोनों की earning को add कर दीजे 5,00,000 और 1,25,000 divided by सामने वाले के shares थे 1,500,000 सामने वाले के shares थे 1,500,000 और अब आप 40,000 shares और देने की बात कर रहे हैं तो 6,25,000 divided by 2,90,000 2.16 2.16 आई ये question number 9 का यहां तक का answer देखते हैं 6.4 0.32 2.16 चलिए बढ़िया फिर हो बुलता है What should be the exchange ratio if XYZ pre-merger and post-merger are to be same किसके एंगल से बात हो रही है XYZ के ठीक है XYZ का pre-merger और post-merger EPS सेम रहना चीए acquirer का acquirer का याने की EPS की ratio में share देना है 1 by 2 1 by 2 swap ratio रहना चाहिए याने 0.5 आई ये देख लीजे 1,25,000 multiplied by 0.5 आप उसे shares देंगे 6,2500 0.625,00 combined earning 6,25,000 divided by 2.5,00,00 plus 0.625,00,00 तो 3.125,00,00 shares हो जाएंगे I hope it is clear 2 रूपीज का EPS आ रहे है तो EPS शुड़ भी सेम बोल रहे है अब आपको तो क्या होना चाहिए हमने कर लिया चली question को थोड़ा सा alter करकी solve करने की कोशिश करते है maximum shares हम जो concept पढ़ रहे हैं उस concept पर जा रहे है maximum shares जो XYZ देने को तयार होगा XYZ देने को तयार होगा चली देखते हैं market capitalization की बात करेंगे उसके लिए फहले earning की बात करेंगे earning combined firm की 6,25,000 मान रहे हैं की P.E. same रहेगा मान रहे हैं assume करने इसका मतलब market capital हो गया 62.5,00,000 earnings multiplied by P.E. इसमें XYZ का जो market capital है XYZ का जो market capital है वो same रखना है उनको loss नहीं होना चीए same रखना है याने market price multiplied by number of shares 50 market price multiplied by number of shares 50 तो आप देने को कितना तयार है maximum payment possible याने maximum share is possible 12.5 market price unchanged रहना चाहिए market price unchanged रहना चाहिए हमने market price लिखके रखा था 20 रुपे 20 रुपे अगर मैं पुराने market price के रहसाब से जाओं तो भी 0.5 ही है अब ये तो maximum था हम minimum की बात करते है minimum जो सामने वाले को चाहिए तो minimum के लिए हम लोग क्या बोल रहे थे before merger सामने वाले को जो मिल रहा था और after merger जो सामने वाले को मिल रहा है वो दोनो value सेम रहना चाहिए before merger का market price 10 था एक share का market price 10 था after merger का जो market price है वो तो सामने वाले को कितने share देंगे उसके उपर depend करता है हम लिख सकते हैं कि after merger का share price क्या होता है after merger का swap share price multiplied by after merger market price multiplied by swap ratio after merger market price निकालने का तरीका है earnings multiplied by PE divided by total shares into swap ratio यह हो गया हमारा after merger market price earning जितनी भी होगी multiplied by PE multiplied by divided by total number of shares यहां लिक रहा है 10 equal to earnings combined 6,25,000 divided by सामने वाले के 2.5,00,00,00 shares है आपके कितने shares है वो नहीं पता तो swap ratio multiplied by आपके फिलहाल existing outstanding shares है 1.25,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 1.25,00,00,00,00 multiplied by swap ratio इसको solve करते हैं which implies यह पूरा इदर जाएगा 25,00,00,00 plus 12.5,00,00,00,00,00еле swap ratio is equal to 6.25,00,00,00 swap ratio हो ठीक है अब यह नेगेटिव जा रहा है कि फूर मर्जर का मार्केट प्राइज टैन था ना प्राइज टैन छेला पच्छेसर डिवाइड बाइड बाइड टू पॉइंट फाइल लाक चलो ठीक है विच इंप्लाइज एक मेंट यहां पर इंटू पी करना रह गया इंटू टैन इंटू टैन तो यह हो गया था 62.5 लाक 62.5 लाक which implies 25 लाक is equal to 62.5 लाक swap ratio minus 12.5 लाक swap ratio which implies swap ratio है 25 लाक divided by 50 लाक याने 0.5 65 तो minimum maximum same हो रहा है क्यों same हो रहा है क्योंकि दोनों का PE same है क्यों का PE same नहीं होता अलग अलग होता तो यह swap ratio भी अलगाता इसको समझते हैं suppose कीजिए कि ABC का PE 6.4 था हो जो दिया होता न 6.4 उसके basis पर करते है तो उसका market price क्या हो जाता 6.4 तो यहां पर क्या बदलता यहां पर क्या बदलता market price before merger is equal to combined earning combined earning वही रहेगी multiplied by PE ratio जो combined form कर रहेगा यानि कि यह भी XYZ का XYZ का तो 10 है XYZ का तो 10 है divided by उसके shares 2.5 लाक plus swap ratio into 1.25 लाक into swap ratio तो यह change हो जाएगा अब यह उदर क्या हो तो 2.5 लाक into 6.4 16 लाक plus 1.25 into 6.4 8 लाक swap ratio is equal to 62.5 लाक swap ratio which implies 16 लाक is equal to 62.5 लाक swap ratio minus 8 लाक swap ratio which implies swap ratio is 16 लाक divided by 62.5 minus 8 54.5 लाक्स तो यह किता हा रहा है 16 divided by 54.5 0.2936 0.2936 अपन इत्तेश है is swap ratio में देने को तहीं आ रहा है swap ratio ठीक है 0.2936 आईए समझते हैं 0.2936 अब बिफोर मर्जर तो price 6.4 है अब आफ्टर मर्जर इसके कारण price क्या हो जाएगा आफ्टर मर्जर इसके कारण price क्या हो जाएगा 0.2936 के कारण तो 6 लाक 25,000 की earnings divided by 2.5 लाक प्लस आप 0.2935 या 0.2936 शेर देने को तहीर हैं swap ratio उनके एक शेर के बदले अपना 0.2936 उनके एक शेर के बदले अपना 0.2936 इसको multiply करेंगे 1 लाक 25,000 से 1 लाक 25,000 से 36697 आ रहा है 0.36697 ठीक है या 0.3667 0.367 तो इसको रहा है 6.25 लाक 25,000 से 2.5 लाक 25,000 से 2.867 2.18 2.18 यह क्या है EPS PE तो 10 ही रहेगा याने market price हो जाएगा 21.8 market price 21.8 जो market price पहले 20 था अब 21.8 हो जाएगा existing shareholders gain में XYZ के shareholders gain में ABC ABC को मिल रहा है 0.2936 share 0.2936 share of 21.8 26.4 आ रहा है और वो ही उसका before major price था ठीक है I hope minimum निकालना maximum निकालना अपन लोगों ने 2 questions कर लिए maximum के अपन ने 3 questions कर लिए तो यह समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से इसको हम लोग solve कर रहे है ठीक है I hope यहाँ तक कि पुरा का पुरा clear होगा यह वाला party hand करते है चला चले लिए अगला question देखता है question number 15 तो यह question में कुछ खास नहीं है सिवे concept है जो हमको समझना है बाकि overall बहुत easy है simple limited and dimple limited are planning to merge the value of companies are dependent on fluctuating business conditions the following information is given of total value total value में उन्होंने बोला है debt or equity दोनों दिया हुए आपको याने यहां पर जो values दी भी है उसके total में of each of the companies ठीक है और property दिया और फ़र बोलता है current debt of simple is 65 dimple is 65 but simple is 460 simple is 460 ध्यान दीजेगा उन्होंने नाम इस बार उल्टे लिखे है ठीक है अब वो बोलता है debt or equity की value separately बताइए अगर आप ध्यान देंगे last case में last case में तो simple limited का debt plus equity का value है 410 debt plus equity का value है 410 और आप बोल रहे हैं कि debt 460 है तो ऐसे case में कल जाके अगर company बंद होती है या कुछ भी होता है तो 410 debt वालों को pay होगा और limited liabilities होती है companies तो तो इसका मतलब बचे वे जो 50 वाले debt holders है उनको कुछ भी नहीं मिलेगा equity वालों को तो कुछ भी नहीं मिल रहा debt holders को भी 460 में से 410 ही पे हो रहा है तो that is the main case main clause जो हमारा वाँ पे debt में हमको पढ़ना पढ़ता है presentation कैसा है इस question में बहुत easy चीज है बस यह समझ में आ रहा है debt से 410 value है debt की pair value 410 ही है 460 नहीं है कौन से case में तीसरे case में तो हमको करना क्या है हमको ना debt और equity का split बताना तो पहले debt का बता देंगे फिर equity का बता देंगे तो debt in first case simple limited will be 460 हमारे पास 3 phase है हमारे पास 3 phase है पहले phase में 460 दूसरे phase में भी 460 पर आखरी phase में 410 हो जाएगी value high growth, medium growth, slow growth उनको multiply कर देंगे उनकी probability से 0.2, 0.6, 0.2 ठीक है यह देखे तो 460 into 0.2 92 460 into 0.6 276 और 410 into 0.2 82 तो overall value of the debt अब उन्होंने separately पूछा है इस 450 अब equity की बात करते हैं तीनों case में value of debt minus कर देंगे तो बचाओ value value of equity होगा तो 820 minus 460 इस 360 first case दूसरा case 550 minus 460 90 और आखरी case में 0 तो उनको उनके respective ratios से multiply करतेंगे 72 54 0 तो value बन गई 126 126 बढ़ी तो ये किस की value होगी ये दोनों separate value होगी simple की dimple के case में dimple के case में debt की value तो 65 यह तीनों case में ये कम नहीं हो रही ना जैसा simple की case में हुआ अब ऐसा नहीं हो रहा है तो हम इसे भी equity की value निकालना है तो पहला case 1050 minus 65 985 825 minus 65 760 और 590 minus 65 525 इनको इनकी respective probabilities से multiply कर देंगे तो value आगी तो सरुब बताना क्या चाहता था actually question बराबर frame नहीं हुआ question को frame करना चाहिए था merger होने में किस तरह की त्याने क्या value loss हो सकता है merger करने में dimple limited के shoulders को क्या value loss हो सकता है आप समझे एकल जाके अगर ये दोनों forms merge हो जाती है दोनों form merge जाती है और हम ये slow growth phase देखता है तो slow growth phase के case में अगर आप merged value देख रहे हैं merged value तो merged value कितनी होगी merged value ये पूछा नहीं है question में यह हम discuss कर रहे हैं कि यार ये question क्यों बनाया है इन्होंने तो properly frame नहीं किया मैं दोनों के values को add कर रहा हूँ 550 plus 825 1375 और 410 plus 590 is 1000 तो अगर आपको मैं merged firm के value बोजूँ merged firm का debt अलग बताए और equity अलग बताईए तो आपको नहीं लगता जो last case है उसमें दोनों debt minus हो गए 460B और 65B मतलब debt of simple will be paid by the shareholders of dimple ये risk involved है ये risk involved है वो सबसे बड़ा flaw है 15th question में सबसे बड़ा flaw यह है जो उन्होंने पूछा ही नहीं होगा main reason होता बाकी answer बहुत easy है answer हमारा discuss हो गया है ठीक है चलिए moving ahead question number 21 पर है 21 T and E are in same industry the former is in negotiation for the acquisition of latter यानि T E को acquire करने वाला आपको latest financial statement दी है number of shares debentures की value earning before interest depreciation and tax market price T limited plans to offer E limited business as a whole पूरा business for which it will be 7 times यह जो earning before interest and tax उपर दिया हुआ 7 times reduced by outstanding debt उनका जो भी debt वो minus कर देंगे discharge by its own shares at market price यानि खुद के share price पर देगा वो जो earning before interest and tax है फेलो उसको multiply by 7 कर दो उसमे से debt minus कर दो उनका जिटना value आ रहा है उत्ना हम देने को तही आ रहे जितना value आ रहा हम उत्ता देने को तही आ रहे फटा फट निकाल लेते हैं भाई तो कितना देने को तही आ देख लेते हैं, तो उनका earning है 115.71, ठीक है, earning before interest depreciation and tax 115.71, तो value हो गई 115.71 into 7, 809.97, in short 810, 810, less debentures, तो debentures की value निकली भी है, 240, debentures नहीं है, loan है, 240, तो 810-240, 810 से minus कर रहा हूं, 570, market price of T, 220, तो इसका मतलब आप shares किते देंगे, 570,000,000 divided by 220, 2.59,000,000 shares, 2.59,000,000 shares, original value रखके देखते हैं क्या होता है, 569.97 divided by 220, 2.59,000 shares, फिर भी उत्ता ही हो रहा है, ठीक है, 2.59,000 shares, उनके फिलहाल shares है, 6,00,000, तो अगर मैं 6,00,000 से divide कर हूँ, तो roughly आप 0.43% shares दे रहे हैं, 0.43% shares, आगे बढ़ते हैं, E is planning to seek, सामने वाला क्या सोच रहा है, यह तो आपने देने का offer किया, सामने वाला क्या सोच रहा है, 1 share for every 2 shares, 1 share for every 2 shares, याने वो 50% चाता है, हमारा ratio निकल रहा है, अगर मैं ratio की बात करूँ, तो 2.59 divided by 6 आ रहा है, 0.43, 0.43 और उसको चाहिए 0.5, तो फर्क है थोड़ा सा, आपको tax का rate दिया हुआ है, अब वो बोलता है, बताओ net consideration payable कितनी है, नेट consideration payable कितनी है, इन बोथ alternatives, बोथ alternatives, तो अभी अपने जो पहला alternative निकाला, उसमें तो net consideration वोई बन रही है, 570 lakhs, पहले यह देख लेते हैं, 570 lakhs, question number 21, दूसरे case में तो shares case आप से निकल जाएगा, 569.97, तो अपने को round off नहीं करना है, यह समझ में आता है यहाँ पर, 569.97 lakhs, ठीक है, तो 2,59,000 shares देना है, ओके अपने भी निकाला है, 2,59,000 shares देना है, अपने रेशयो भी निकाला है, चलो कोई नहीं, यह T का offer हो गया, अपन E के offer पे देख रहे हैं, E के offer पे consideration किता बनेगा, चलो ठीक है, कोई नहीं, 1 share for every 2 shares held है, यह हो गया T का offer, अब आते हैं E के offer पे, ठीक है, जैसा institute नहीं किया है, वैसा ही किजेगा, अभी हम दोनों का offer डिसकस कर रहे हैं, तो एक काम करते हैं, अलग-अलग ही करते हैं, अपन भी वैसे ही करते हैं, जैसा institute नहीं किया है, आई, वापस original question पे आ जाते हैं तो पहला तो पूछा था, net concentration, paypal निकाल दिया, number of shares to be issued निकाल दिया, EPS of T after acquisition, EPS after acquisition, तो पहले तो दोनों की earnings चाहिए, EPS निकालने के लिए दोनों की earnings चाहिए, उन्होंने अपने को earning before interest and tax दिया, तो T और E, earning before interest and tax, 400.86, और 115.71, अब question में depreciation तो कहीं दिया नहीं है, तो we'll have to ignore it, interest निकाल लेते हैं, interest, interest less करना है, तो 580 का 10%, 58, ठीक है, और दूसरे वाले का 12.5%, 240 का 12.5%, 30, चलिए, तो 400.86-58 हो जाएगा, 342.86 और 115.71 में से 30 माइनस कर दिया, तो 85.71, अब माइनस करते हैं, tax, 30% का tax दिया है, मैं directly post tax figure लिख रहा हूँ, 342.86 का 70%, 240, और 85.71 का 70%, 60, तो यह आगया, 30,000 हमारा earnings after tax, फिलहाल दोनों का EPS कितना कितना है, तो 12,00,000 शेयर और 6,00,000 शेयर दिये हैं, पहले शेयर लिख देता हूँ, 12,00,00, और 6,00, तो EPS हो गया, 240 divided by 12, 20 और 10, ठीक है, market price भी दिया हूँ है, 220, 110, तो मैं इससे PE भी बता सकता हूँ, उसे भी लिख रहा हूँ, क्या पता आगे काम पढ़ जाए, तो 220 divided by 20, 11, और इसका भी 11, दोनों का PE से हैं है, अब वो बोलता है, merged EPS बता हूँ, merged EPS, तो बहुत simple है, 240 की अर्निंग, प्लस 60 की अर्निंग, divided by 12,00, शेह्स थे, और अपन ने और शेह्स दे दिये 2.59, ठीक है, 300 divided by 14.59, 20.56, I hope it is clear, merged EPS जो आ रहा है, तो आईए, कुश्चिन का answer compare कर लेते हैं, 20.56, ठीक है, चलिए, expected market price of T after acquisition, तो acquisition के बाद market price क्या होगा, अब यह 11 है, ठीक है, तो इसका मतलब market price हो जाएगा, यह 20.56 into 11, 226.18 आ रहा है, 226.18, state briefly advantage to T limited from acquisition, तो ठीक है, उनको क्या acquisition है, synergic benefit वगरे हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, तो theoretical answer है, बहुत सारी बात हैं हैं उसमें देने के लिए, अब अपन E के angle से यही सब कुछ solve परने की कोशिश करता है, ठीक है, E के angle से, value क्या होगा, net consideration payable, तो consideration payable है, 6 lakh shares, हर 2 share के बदले 1 share, और 1 share का बाज़ार बहुँ 220 रुपए, 660 lakhs, 660 lakhs, पहला part, दूसरा part number of shares to be issued, वो तो निकल दिया, 3 lakh, तीसरा part, EPS after acquisition, तो earning तो दोनों की मिला की same ही हो जाएगी 300, divided by 12 plus 3, 15 lakh, 20, market price, तो P multiple से multiply कर देंगे, तो 220, ठीक है, तो पुरा का पुरा same हो गया, यहोपटेस clear, और रहना भी है क्योंकी दोनों का P same, दोनों का अगर आप देखेंगे, तो P same है, 11-11, और आपने ratio भी almost same ही maintain किया है, जैसा P, market price भी वही ratio में, EPS भी वही ratio में, सब कुछ वही ratio में, तो वही ratio आपने maintain किया है, तो ओविस सी बात है कि उसमें कोई, किसी को एक को gain, एक को loss नहीं हो रहा है, दोनों को same ही benefit है, चली, so moving at, question number 23 देखिए, को question shoot किया क्या, नहीं, H limited agrees to buy over the business of B limited, effective from 1st April 2012, the summarized balance sheet, of H and B on 31st March is as under, तो आपके सामने बुरी balance sheet है, H proposes to buy B limited, and the following information is provided to you, पहला, the weighted average post-tax maintainable profit, post-tax maintainable profit of H and B, for the last 4 years, is 310 respectively, 310 respectively maintained profit हो, लोग बुल रहे हैं कि इतना maintained होया, पितले चाहाँ साल में, बोथ companies have a capitalization ratio of 8%, contingent liability of H है 300, contingent liability of H, 300, H limited to issue shares of 100 each to the shareholders of B, in terms of exchange ratio, arrived on fair value basis, fair value basis, तो क्या मतलब है भी तुम्हारे fair value गा, उन्होंने आगे दिखा है, use weight of 1 and 3, use weight of 1 and 3, to net asset basis and earning capitalization method, earning capitalization method and net asset basis, तो net asset basis तो आपको पता है, earning capitalization method अभी देख लेते हैं, तो पहले net asset basis की बात करते हैं, भी 1300 है, H का net assets बराबर, पर इसमें 300 की contingent liability दीवी है, 300 की contingent liability दीवी है, याने अगर मैं net assets बोलूं, net assets, H के तो 1000 हो गए, और B के 31.5, ठीक है, अब shares देख लेते हैं, 100 E6 अब से, इसके 3.5 lakh shares है, बराबर, और B के 0.65 shares है, crore, crore में, सब कुछ crore में, तो इसका मतलब, book value per share, book value per share, 1000 divided by 3.5, 285.71, और 31.5 divided by 0.65, 48.46, खेर हमें book value per share का कुछ काम नहीं, earnings, तोनों ने maintained earning दिये, दोनों की, 300.10, 300.10, earning capitalization method समझे, capitalization का rate दे दिया, मतलब, इतना earning कमाने के लिए, normally, कोई भी business, कितना capital, invest करेगा, उतना capital, जिस पे 8% ये earning का मांट हो, उतना capital, जिस पे 8% ये earning का मांट हो, उसे बोलना है, capitalization rate, ये return on equity भी बोल सकते हैं, return on equity, ये इतना equity आप invest करेंगे, कि इतना return मिल जाए, और मैं return on equity नहीं बोल रहा हूँ, तो इस return on business, return on business, तो इसका मतलब business की value कितनी हो गई, 300 divided by 8%, 3750, और 10 divided by 8%, 125, हमें मतलब, इस line से, और इस line से, ठीक है, इनको वो बोलता है कि आप weight दीजे, आप weight दीजे 1 and 3, तो 1 किसको देना है, net asset, और 3 earning capitalization को, तो पहले H की बात कर रहे है, H का, 1000 को weight 1 देना है, और 3750 को weight 3 देना है, divided by 4, और B में, 31.5 को weight 1 देना है, और 125 को weight 3 देना है, divided by 4, यह हो गया value of business, value of business, 3062.5, 101.625, ठीक है, अब वो सामने वाले के business को, 100 each के साब से अपने शाहस देगा, तो भई, exchange कैसे होगा, यह दोनो values निकालने के बाद में, exchange कैसे होगा, तो पहले तो हम price निकाल लेते हैं, एक share का, तो HK share का price, HK share का price, जो आपने निकाला, वो गया 3062.5, divided by, उनके 3.5 crore shares outstanding है, 3.5 crore shares outstanding है, देखिया, 8.75 और BK, 101.625, divided by, हमने निकाला था, 0.65 shares outstanding है, 0.65 crore, यानि 156.35, यह market price हो गया, तो इससे exchange ratio define हो गया, समझे वहाँ पे लिखा है, कि आप 100 each के share देगे, तो यह तो face value हो गया, issue shares of 100 each, confuse मत हो जाना, issue shares of 100 each, confuse मत हो जाना, यह बोलके कि हाँ, यह वाला जो amount है, divided by 100, इतने share देना है, नहीं, face value 100 के वह shares करेगा, in terms of exchange ratio, जो fair value basis पहेगा, तो fair value तो दोनों की लगेगी न, fair value तो HRB दोनों की लगेगी, I hope it is clear, तो exchange ratio क्या होगा, 156.35 divided by 875, इतने share उनको देना है, ठीक है, 0.1786 आ रहा है, या 1787 exchange ratio, तो shares कितने हो जाएंगे, यह 0.1787 multiplied by 0.65 crore shares, उनके outstanding है, है की नहीं, कुछ 0.1161 crore shares of 100 each, 1.161 crore shares, 0.1161 crore shares of 100 each, इतने देना है, आईए, इस question का answer देख लेता है, question number 23, 875, 156.3475, हमने 35 लिख दिया था, 0.1787 का exchange ratio, तो यहां तक क्या अपना same आया है, बस उन्होंने exchange ratio पर छोड़ दिया, आपने shares भी निकाल रहे हैं, कितने shares देना पड़ेगा, ठीक है, चल, बहुत बढ़ी है, तो काफी, इसका question में नया क्या था, earning capitalization method, ऐसे थो बहुत easy question है, सिर्फ एक earning capitalization method, पढ़ने के लिए नया था, आईए अगला question देखते हैं, question number 24, reliable industry limited, is considering taking over, sunflower industries limited, आपको earnings after tax दिया है, equity share outstanding दिया है, जिससे EPS निकल जाएगा, PE दिया है, तो market price निकल जाएगा, 20 or 5, what is the market value of each company, before merger, निकल दिया, assume that management of reliance, estimates that shareholders of SIL, will accept the offer, of one share, for every four shares of SIL, one share, for every four shares of SIL, market price का ही ratio दिख रहा है मुझे तो, if there are no synergic benefits, what is the market value, of post merger RIL, post merger RIL, market value क्या होगी, चलो निकल लेते हैं, दोनों की earning सेम रही की 30, यहाँ PE अलग अलग है, तो मान लेंगे की PE RIL का ही कंटे की होने वाला है, तो 30,00,00, निकलते हैं, earning 30,00,00, shares जो आप देने वाले हैं, वो इसके shares है 10,00, प्लस सामने वाले को 2.5,00,00, shares दे देंगे, 1 share for every 4 share yield ऐसा लिखा है, तो 12.5,00,00, तो EPS हो गया, 30 divided by 12.5, 2.4, PE, PE 10 ही रहेगा, तो इसका मतलब, market price हो जाएगा, 24,00, तो उसने बुला, what is the post merger value, what is the post merger value, कहां गया, अरे, नहीं, ये, तो value हो जाएगी, ये 24, multiplied by 12.5 actions, 300 lakhs, 300 lakhs, फिर हो बोलता है, what is the new price, बता दिया, are the shareholders of RIL, better or worse off, than before, तो better off ही है, पहले price 20 था, पहले price 20 था, अब वही price 24 हो गया, 20 से 24 हो गया, तो दिया better off by 4 rupees, ठीक है, SIL के shareholders की भी बात कर लेते हैं, बात करने में क्या है, SIL के shareholders को, pre-merger, 5 रुपए का price था, pre-merger, और post, यहां pre-liq देता हूं, post-merger, 24 divided by 4, fractional shares, यानि कि अभी नया market price, multiplied by fraction, तो 24 divided by 4, 6 रुपए है, तो यह भी तो gain में है, यह लोग gain में है, क्योंकि, PE ratio सुधर गया न, PE ratio सुधर गया, PE ratio 10 हो गया, तो they are also at gain, तो दोनों को फाइदा है, I hope it is clear, आगे बट रहें, due to synergic benefit, the management of RIL estimates, that the earning will increase by 20%, earning will increase by 20%, synergic benefit, तो पहले तो synergic benefit, PE का मिली रहा था, और फिर भी ओ बोल रहे हैंगी, synergic benefit से earning 20% से बढ़ जाएगी, तो ठीक है, 20 था, what is post-merger EPS, what is post-merger EPS, अभी इन्होंने यह नहीं बताया कि, exchange ratio क्या होना चीए, मान वो ही रहे हैं कि, जो पहले exchange ratio रहा होगा, वो ही रहेगा, ठीक है, what is the new post-merger EPS, तो earning, हो जाएगी, 36 lakhs, दोनों की earning मिला कि 30 थी, 20 का synergic benefit, shares, 12.5 lakh, तो EPS हो गया, 36 divided by 12.5, 2.88, ठीक है, and price per share, तो PE तो अपन वो ही मानें के 10, तो market price हो जाएगा 28.8, ठीक है, will the shareholders be better off or worse, निकाल सकते हैं, better off ही है अभी भी, तो question number 24 का answer देखिए, market value तो निकाली थी, EPS 2.4, 24, ठीक है, gain on merger, overall gain दोनों का मिला के 50 लाक, हमने independently निकाला था, RIL का gain, overall gain उन्हीं निकालके बताया है, ठीक है, हमने यहां तक तो किया ही था per share basis पर 20% से earning बढ़ गी shares उतने ही 2.88 तो 28.8 तो shareholders तो दोनों के दोनों gain पर ही है तो यह भी हमने किया था ठीक है अब यहां हमने per share basis पर निकाला था यह market value, market value का पूता है market price का पूता है question पर ध्यान दीजेगा और question के accordingly निकाल लिएगा उन values को चल यह फिलाल आगे बट रहे है तो एक्दम यह question हम लोगों ने पहले भी किया ऐसे questions तो जो अभी किया था हमने तो अब कर रहे है question number 25 यह नया question है important marker के रखिए कुछ नया है इसमें पढ़ने के लिए इसलिए AFC wishes to acquire BCD shares of two companies are 10 lakh and 5 lakh तो मैं shares लिख देता हूं दोनों के AFC BCD shares है 10 lakh 5 lakh फिर वो आपको बोलता है current growth rate BCD का है calculate increase in total value of BCD calculate value increase in BCD resulting from acquisition on the basis of following condition कि value BCD की कितने से बढ़ी value BCD की कितने से बढ़ी फिलहाल उसका growth rate था 7% expected growth rate under the control of AFC यह समझ में आ रहा है कि AFC BCD को take over कर रहा है कि उनके under में growth rate 8% हो जाएगा उनके under में growth rate 8% हो जाएगा current market price 100 है current market price per share of BCD 20 है AFC का भी दे दिया, BCD का भी दे दिया market price 100 और 20 ठीक है expected dividend of BCD है 0.6 expected dividend of BCD है 0.6 इसके बारे में कुछ बोला नहीं growth rate pre-merger pre-merger 7% growth rate post-merger 8% ठीक है बोलता है बताओ क्या increase in value of BCD तो बड़ा अजीब है ऐसे कैसे बता दे तो increase in value of BCD मतलब फिलहाल तो पता है 20 into 5 lakh है तो growth rate के change के कारण का increase growth rate के change के कारण का increase इसके लिए हमें growth rate change के कारण market price impact निकालना पड़ेगा growth rate change के कारण market price impact हला कि BCD take over हो गया तो उसका कोई market price नहीं है उनका but still we can determine the gain या value of the form value of the form under AFC okay let's try to understand this तो इसके लिए आपको कही ना कही वो वाला formula लगाना पड़ेगा तो इसके लिए अपने को वो formula लगाना पड़ेगा ना RE is equal to dividend divided by market price plus growth rate हाना क्यों ताकि बाद में हभी एक पर return मिल जाए तो बाद में इसी return के basis पे growth rate revise पे market price निकाल लेंगे हमको ये भी तो पता है कि market price is dividend upon RE minus G हाना तो पहले पुराने market price से RE निकाल लेते हैं क्यों कर रहे हैं क्योंकि dividend दिया और growth rate दिया है तो और तो कोई formula है नहीं अपने पास इसके अलगवा ये ही एक formula है जिसमें dividend और growth rate ही होता है तो बाद में वो दूसरा formula निकाल के market price निकाल लेंगे इससे value of form निकालना है ये इस question में नया है ये इस question में नया है Sir exam में कैसे click होगा same question आएगा ऐसी करना पढ़े हो चलो तो RE है फिलाल dividend 0.6 divided by market price कितना 100 या 20 है न market price 20 plus growth rate pre growth rate 7% so it is 0.6 divided by 20 3% plus 7% 10% तो new market price अगर AFC take over कर लेता है तो value of the firm value of the firm मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँगी separate entity है और value of the firm निकालने का ये ही तरीका है value of the firm रहेगा 0.6 divided by 10 minus 8% ठीक है यह 0.6 divided by 2% 30 रुपीज 30 रुपीज तो value of firm क्या हुआ value of firm 30 रुपीज multiplied by 5 lakh shares outstanding है 150 lakh 150 lakh old value क्या थी 20 multiplied by 5 lakh 100 lakhs तो gain हो गया ना 50 lakh का gain हो गया क्योंकि उनको value of firm firm को gain क्या है वो बढ़ रहा है कि calculate the increase in total value of BCD स्रिफ value वूछ रा था तो value तो ऐसी निकलेगी कि कोई exchange ratio नहीं दिया है कुछ भी नहीं दिया है फिलहाल तो ठीक है तो क्या करना है जब भी growth rate वाला question आएगा ऐसा mark करके रखिए growth rate वाला question and dividend दिया हुआ है तो Gordon's model लगाना है ठीक है यह mark करके रखिए इस question में कि ऐसा करना पड़ेगा आईए on the basis of a four set condition यह जो भी हमने पढ़ा इस पर calculate gain or loss to the shareholders of both if AFC were to offer one share for every four shares of BCD one share for every four shares of BCD चलो देखने है shares to BCD पांच लाग into one by four तो एक लाग 25,000 ठीक है तो बोल रहा है calculate gain loss to the shareholders तो gain loss तो value of firm के अंगल से होगा value of firm के अंगल से value of firm post-merger, post-merger कितनी हो जाईगी पहले तो पुरानी firm की value निकल लेते हैं पुरानी firm की value यहां अपने पास figures है 10,00,000,000 everything, 1000,00,000,000 लाक्स तो AFC की value होगी, 1000,00,00,000 और aforementioned conditions पे बोल रहा है इसका उटलब BCD की वाल्यू 150 लाक लेना है तो टोटल वाल्यू हो गई 1150 लाक्स वाल्यू अब दो फॉर्म ठीक है शेर्स हो गए इसके शेर्स थे 10 लाक्स और अभी आपने 1 लाक पच्चेज आए शेर रोड दे दिये 11.25 लाक्स शेर्स 11.25 लाक्स तो मार्केट प्राइज हो गया 1150 दिवाइड बाइ 11.25 102.22 102.22 हो गया मार्केट प्राइज अब दे शेर्स ठीक है तो शेर्स उल्डर्स का गेन लॉस निकालते है AFC का भी निकालेंगे BCD का भी निकालेंगे Pre-market प्राइज आपको पता है 100 है Post-market price है 102.22 तो इनको गेन हो गया 2.22 बाबर इनको गेन हो गया 2.22 बाबर अब अब शेर्स से मॉल्टिप्लाइज कर देंगे मार्केट वाल्यू बेसेस पे निकाल सकते है BCD Pre-market price 20 पहले तो 20 था अभी तो अपन 30 के बेसेस पे बोली नहीं सकते है उनके share holders के लिए तो price 20 था अब उनको 102.22 में divide by 4 shares मिले तो fraction 1 by 4 है 1 by 4 है की 1 by 5 है 1 share for every 4 shares है था ना हाँ 1 share for every 4 shares है तो 25.56 यानि इनका गेन अगर आप बोलेंगे तो 5.56 I hope it is clear पार्ट 2 का अंसर देखते है पेड़नम 25th question में 11.50 11.100 इन 2.22 पुराने shareholders का उन्होंने totality में gain निकाला है 4 shares पे 22.22 अपने एक share पे निकाला तो 22.22 divided by 4 is 5.56 5.56 जो अपने निकाला है ठीक है एक ही बात है 2.22 चलो कोई problem नहीं है अपना same ही answer है आगे बढ़ता है तो थर्ड पार्ट देखते है calculate the gain to the shareholders of both the companies if AFC pays 22 22 pay करने की बात कर रहे है to each share of BCD assuming that PE of AFC does not change PE of AFC does not change तो सामने वाले की जो earning है उस पे भी अपना PE लग जाएगा ठीक है EPS and AFC is 8 and 2.5 8 and 2.5 तो ये 8 और 2.5 पे 8 और 2.5 पे अपन पहले अपना PE निकाल लेते है अपन अपना PE निकाल लेते हैं तो पहले अपनी जो earning थी अगर अपन EPS का market price देखे market price 100 तो 100 divided by 8 12.5 100 divided by 12.5 और 20 divided by 2.5 8 20 divided by 2.5 8 I hope यहाँ तक है clear है तो पहले तो अपने चार्ट में दो figures अपने इंक्रूट कर लेते हैं ये दो figures EPS तो दिया हुआ ऐसे PE से PE इंक्रूट कर लेते हैं 12.5 और 8 12.5 और 8 I hope it is clear वो क्या बोल रहा है आपको वो बोल रहा है कि यार assume कि EPS 8 रहेगा और 2.5 रहेगा तो इससे combined earning मिल जाएगी हम उनको cash देंगे ध्यान दीजे 22 के आप साम एक शेर पे पे करेंगे यानि हम cash देने की बात कर रहे है cash ठीक है और बोलता है PE नहीं बदलेगा PE नहीं बदलेगा यानि कि हम जो इससे पहले BCD का जो value add कर रहे थे ये तनी महनत करके हमने 150 की value निकाली वो add कर रहे थे तो अब उससे काम नहीं बन सकता न अभी हम 150 की value आड कर रहे थे अब उससे काम नहीं बन सकता सिर्थ क्यों नहीं बन सकता उससे काम क्योंकि अब हम बोल रहे है कि उसकी जो भी EPS है उसका जो भी EPS है उसका जो भी EPS लगेगा 12.5 उसका जो भी Earning है उसका जो भी earning है EPS मत बोलिए earning बोलिए कि उसका जो भी earning है उसके उपर तो अब हमारा PE लगना चाहिए तो वो value हमारे current synergic benefit हुआ पहले हम बोल रहे हैं कि synergic benefit growth rate का है which is 7-8% हाना तो हमारे दिमाग में अभी वो ही चल रहा है कि हाँ यार पहले जो value थी 100 अब वो value हो गई 150 अपने calculate किया था पर आप वैसा नहीं हो सकता क्योंकि हम यह बोल रहे हैं कि भाई तेरी earning 2.5 है तेरी earning 2.5 है multiplied by multiplied by number of shares 5 lakh number of shares 5 lakh याने total earning 12.5 है total earning 12.5 है अब तो इस earning पे हमारा PE लग रहा है 12.5 हमारा PE लगा दो 12.5 तो value of form अगर आप ऐसे निकालेंगे तो 156.25 हा रही है हमने पहले 150 लिया था अब यही value 156.25 हा रही है इसका मतलब वह value नहीं ले सकते है वह value नहीं ले सकते है I hope it is clear तो अब नया solve करना पड़ेगा इसको तो कैसे करेंगे earning capitalization method से ही करेंगे यहने EPS multiplied by PE earning capitalization method नहीं गलती से बोल दिया हमने EPS multiplied by PE उसी से solve करेंगे क्योंकि assuming PE is same तो पहले earning निकाल लेते हैं क्यों earning क्यों निकालना है क्योंकि वहाँ पर एक assumption लिखा हुआ है it is assumed that AFC invest the cash जो उपर cash दे रहा है न at 10% तो उससे 10% कमा रहा था वो उससे 10% कमा रहा था तो यह भी तो उसका नुकसान है यह भी उसका नुकसान है और वो 22 रुपीज पे करने की बात कर रहा है चलो देखते हैं तो earning पहले कितनी थी? earning थी आठ रुपे मुल्टिप्लाइट बाई 10 लाक शेज और सामने वाले की भी earning आड़ कर देते हैं 2.5 मुल्टिप्लाइट बाई 5 लाक शेज तो यह दोनों मिलाके 92.5 हो गई अरनी 92.5 लाक्स इंट्रेस इंकम जो चले जाएगी हम सामने वाले को 22 केस आप से 5 लाक शेज पे पेमेंट कर रहे थे इस पे 10 परसेंट का लॉस तो ओविस ही बात है सामने वाले का EPS उत्ते से कम हो गया हाना उत्ते से EPS तो कम होई जाएगा सीधा सीधा तो 22 multiplied by 5 लाक multiplied by 10 परसेंट 11 लाक इसमें से कम हो गए तो 92.5 माइनस 11 81.5 शेज अब सामने वाले को शेज नहीं दे रहे हैं कैश दे रहे हैं शेज नहीं दे रहे हैं कैश दे रहे तो अपने शेज तोटते ही रहे तो इसका मतलब EPS अपना हो गया 8.15 8.15 उनकी अर्निंग अपने इसमें आड हुई है ऐसा समझिए हमने उनको जो पैसे दिये उससे उनकी अर्निंग हमारे इसमें आड हुई 12.5 12.5 और हमारा लॉस हो गया हमारा लॉस हो गया कितना लॉस हुआ वो 11,000,000 रुपए है ने 1.1 per share 11,000,000 divided by 10,000,000 1.1 और सामने वाले की अर्निंग हमारे इसमें आड हुई है साड़े बारा लाग एड हो रहे हैं, ग्यारा लाग हमारे जब से जा रहे हैं, ये साड़े बारा लाग एड हो गए, और ये ग्यारा लाग हमारे जब से चले गए, तो still we are in a gaining position, still we are in a gaining position 1.5 का, ठीक है, चलो, P 12.5 है, तो market price हो गया, 8.15 multiplied by 12.5, 101.875, 101.875, तो shareholders इसके कितने है, 1.875, 1.875, और BCD के shareholders उसको कितना gain हुआ, वहाँ पे मत करना, 22 into 4, उनको 22 cash दे दिया, 22 minus 20, उनके share का price 20 था, 22 हो गया, 22 minus 20, उनको 2 रुपए का gain, अपना gain 1.875, सामने वाले का gain 20, ठीक है, I hope यहाँ तक है पूरा का पूरा clear है, आईए, question का answer compare कर देते हैं, 25th का, एक मिन हाँ, तो उनको ने gain निकाला है, 1.88, अपने 1.875 निकाला, और BCD का 2 रुपीस per share, I hope it is clear, यहाँ तक है पूरा का पूरा सामन में आयोगा, उनको ने दो method से solve की हैं, अपने यह जो दूसरा वाला method है, इसी basis पे solve करके रहा है, चलिए, पार्टिया hand करें, चलिए, page number 13.32 पे question number 5, the CEO of the company thinks that shareholders, एक मने अपना question number 4 हो गया था क्या, question number 4 हो गया था, CEO of the company thinks that shareholders always look for EPS, therefore he considers maximizing the EPS, his company's current net assets are 80 lakh, profit sorry, current profits 80 lakh P multiple 10.5, तो आपके फिल्हाल profits है, 80 lakh, P है 10.5, he wants to buy another firm, which has a current income of 15.75, दूसरी firm है, जिसकी income 15.75 lakhs है, और P multiple 10 है, चीक है, what is the maximum exchange ratio, which CEO should offer, so as to keep the EPS at current level, तो आपको अपना EPS maintain करना है, ठीक है, EPS at the current level, given that market price of both the companies are 42 and 105, market price 42 and 105, चले देखते हैं, पहले तो इसके basis पर EPS तो पता चले, अभी तो EPS ही नहीं पता, market price पता है, PE पता है, तो उन दोनों से EPS निकल लेंगे, 42 divided by 10.5, चार रुपे, 105 divided by 10, याने 10.5, ठीक है, इसके basis पर shares भी निकल लेंगे, profit divided by EPS, तो 80 लाग divided by 4, 20 लाग shares and 15.75 लाग divided by 10.5 का EPS, याने 1.5 लाग shares, ठीक है, अब यह shares तो जानना ज़रूरी है, बरना सामने वाले को consideration क्या देना है, समझेगा नहीं, हम अगर अपने EPS maintain करना चाहते हैं, याने 4 पर ही रखना चाहते हैं, तो हमको सामने वाले को shares EPS की ratio में देना पड़ेगा, अब उसका EPS जादा है, 10.5, तो हमारा swap ratio होगा, 10.5 divided by 4, 2.625 लाग shares, 2.625 लाग shares, ठीक है, चलिए देखते हैं, एक बार निकाल देते हैं, अब profit होगा, 80 और 15.75, 95.75 लाग shares हो जाएंगे, आपके share है 20 लाग, और सामने वाले के, 1.5 लाग shares multiplied by 2.625, आप इतने shares देने वाले हैं सामने वाले को, यहने 3.9375, ठीक है, तो total shares हो गए, 23.9375, 95.75 divided by 23.9375, इस 4, ठीक है, EPS 4, तो यह तो हम लोगों ने पढ़ा है, कि आप EPS के ratio में देंगे, तो EPS maintain हो जाएगा, what is the maximum exchange ratio, यह maximum है, यहने maximum सामने वाले को share देंगे, तो इतने देंगे, इसके उपर देंगे, तो अपना EPS गिर जाएगा, ठीक है, फिर हो बुलता है, if CEO borrows funds at 15%, आप 15% पे पैसे borrow कर सकते हो, और आप सोच रहे हो, cash पे करोगे सामने वाले को, cash, ठीक है, how much cash should he offer to maintain the EPS, how much cash should he offer to maintain the EPS, चलिए, देखिए, आपको EPS maintain करना है, ठीक है, तो फिलहाल आपकी जो earning है, फिलहाल आपकी जो earning है, वो 80 है, बरबर है, 80, सामने वाले की earning add हो जाएगी, target company की earning add हो जाएगी, अगर आप उसकी entity को take over कर लेते हो, याने 95.75 lakhs, ठीक है, पर अगर आप कुछ borrow कर रहे हो, तो उस पे interest expense लगेगा, बरबर तोत्ते से आपकी earning कम हो जाएगी, वो बुल रहा है, आप 15% से borrow कर सकते हैं, और tax rate भी दिया है, क्योंकि जो profit हो तो post tax है ना, और जो interest हो pre tax item होता है, तो आप कुछ amount borrow कर सकते हो, कुछ amount borrow कर सकते हो, पर borrowing पे जाहिव सी बात है interest लग जाएगा, तो कुछ interest deduct होगा, at the rate of 15% और post tax करना है, तो मैं into 70% भी करूँगा, 30% तो tax है, 30% tax है, ठीक है, of what amount, यानि सामने वाले को जितना amount देना है अपने को, सामने वाले को जितना amount देना होता, मान लेते हैं कि वो amount x है, मान लेते हैं कि वो amount x है, तो 15 का 70% होगया, 10.5% of x, 10.5% of x, यह इस में से minus हो जाना चाहिए, यानि अपनी earning हो जाएगी, 95.75 lakh minus 0.105 x, ठीक है, जो अपने shares है, अब अपन तो सामने वाले को cash दे रहे हैं, shares नहीं दे रहे हैं, यानि अपनी shares रहेगा है, 20 lakh, अपनी shares रहेंगे न, और तो कुछ रहेगा नहीं, and we have to maintain the EPS at 4, तो इसका मतलब 4 should be equal to 95.75 lakh minus 0.105 x divided by 20 lakh, यह equation को solve करेंगे तो हो जाएगा, तो ध्यान रखिए, आप सामने वाले को जितना भी cash दे रहे हैं, उसके case में उतना interest expense आपने minus कर देना चाहिए, Sir, ऐसा एक similar question अपन लोगों ने किया था कुछ दिन पहले, पर वहाँ आपने ऐसे नहीं कराया था, वहाँ पे आपने profit के basis पे नहीं कराया था, वहाँ पे आपने कराया था on the basis of की combined profit है, फिर combined profit के अंदर में दोनों के profits add होने के बाद में, I think same ही तरीके से कराया था जितना मुझे थेयान में, value of firm basis मुझे लग रहा था मैंने शायद value of firm basis पर कराया था नहीं शायद profit की basis भी कराया था profit लिया था फिर उसमें से interest cost minus कर दिया था और फिर P multiple से multiply कर दिया था same ही था same ही था वहाँ पर value of the firm निकाल रहा है कि value of the firm बाद में क्या होगा इसलिए मैं confused होगे था कोई नहीं same तरीके से किया हम लोगों ने तो जब भी आप cash payment करेंगे cash payment तो आपकी earning कम होगी कित्ती कम होगे आपको निकालना पड़ेगा था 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 इस question में वही हुआ है आई यह इसको solve करते हैं अब यह जो 4 है 20 lakh उदर गया multiply होने तो 80 lakh हो गया minus 80 यह lakhs divided by 0.105 देखो तो यह आ रहा है कुछ 169 lakh 169 lakh यहने सामने वाले company को अगर cash में acquire करना है तो 169 lakh rupees देंगे आई यह answer देखते हैं question number 5 का तो 2.625 यह तो अपना सही हो गया ठीक है 95.75 minus 0.105 x is equal to 20 20 into 480 minus 95.75 is 15.75 यही लिखाना आपने भी 15.75 divided by 0.15 का 70% हो गया 0.105 तो 15.75 divided by 0.105 150 हो रहा है मेरा calculation mistake है 150 lakh ही हो रहा है calculation mistake था तो same ही answer आ रहा है जो institute का answer आ रहा है 150 lakh is the maximum cash जो आप सामने वाले को pay कर सकते हैं I hope यह वाला question भी पूरे तरीके से clear होगा institute का चल तो we are done with question number 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14th question देखिए 14th question P is considering to take over R by exchange of 4 shares of P for every 5 shares of R सामने वाले के 5 shares लेंगे अपने 4 shares लेंगे ठीक है 4 by 5 swap ratio the relevant financial details of the two companies are as under profit before tax before tax number of shares दिया है P ratio दिया है tax rate 30% है market value of both the companies तो चलिए profit से शुरुबात करते है P और R profit before tax 15 और 13.5 ठीक है tax का rate दिया हुआ है 30% तो profit after tax आ जाएगा निकालिएगा 10.5 9.45 चलिए पहला क्या बुला है market value of both the companies market price नहीं market value of both the companies simply P से multiply करूं तो हो जाएगा पर फिर भी market price भी निकाल लेते हैं आपन shares लिख लेते हैं 25 and 15 तो EPS हो गया 0.63 0.42 ठीक है market price पी पता है पी इए है 12 और 9 तो market price हो गया 5.04 5.67 तो market value हो गयी this multiplied by shares जो value आपने निकाला multiplied by shares तो 15 करोड़ shares से multiply करूँगा तो 85.05 करोड़ और 5.04 multiplied by 25 करोड़ shares से multiply करूँगा तो 126 करोड़ तो यह निकल गया market value ठीक है question का second part देखते हैं value of original shareholder value of original shareholder यहाँ पर merged firm के angle चे आपको पूछ रहा है कि merged firm में original shareholder's की value क्या होगी अब यह बड़ा confusing question है मतलब आप क्या बोलना चाहते हैं मैं elaborate करके देता हूँ क्या आप यह बोल रहा है पहले हम merged firm की value निकाले और फिर बताएं दोनों shareholder's की कित्ती value हुई यह हम यह करें कि हमने already question में दोनों firms की value निकाल दी है हमने already दोनों की दोनों firms की value निकाल दी हम यह दोनों को add कर दे हैं और बोलते हैं यह merged firm की value रहेगी युकि दोनों case में अंसर अलग अलग आ रहा है एक तरीका हम लोगों ने पढ़ा है कि earnings add कर लेता हैं एक हमने पढ़ा है कि earnings add कर लेता हैं फिर उस पर P multiple multiply कर दे तो market value आगी फिर दोनों holders की value निकल जाएगी ठीक है और दूसरा तरीका अभी हम लोग यह देख रहे हैं कि यह दोनों की market value add हो जाएगी ठीक है और उसके basis पर हम लोग profit निकाल लेंगे यहने दोनों की value निकाल लेंगे तो यहां कौन सा करना है तो देखिये जेनरली second वाला जो question होता है उसमें first वाले part में आपको बुलता है कि देखो सामने वाले की earning और अपनी earning add हो जाएगी सामने वाले को अपना ही P लगने वाला है assuming कि अपना ही P लगने वाला है what will be the value of the firm ऐसा कुछ तो question होता है और फिर बोलता है दोनों shareholders का gain loss निकालो यहां directly gain loss निकालने बोल दिया उसने और उसके just उपर उसने बोले है बताओ दोनों firms की value वित्ती है इसका मतलब हम यह मान रहे हैं यह समझे कि उपर के question में क्या पूछा है उसके continuation में हम चल रहे है तो हम यह मान रहे हैं कि यहां बहुत दोनों firms की value अड़ होगी दोनों firms की value अड़ होगी और उसके basis पे हम लोग यहां पर बता रहे हैं कि अब merged firm की वेब में original shareholders की value बित्ती होगी merged firm की value हम मान रहे है 12 करोट ठीक है तो इसका मतलब total shares हो गय है इनके 25 उनके 12 दोनों मिला के 37 याने market price हो जाएगा 211.05 divided by 37 5.704 ठीक है न तो इसका मतलब P के shareholders के लिए value होगी 5.704 multiplied by 25 और R के shareholders के लिए value होगी 5.704 multiplied by 12 क्योंकि value पूछा है per share gain loss नहीं पूछा तो यह हो गया 142.6 142.60 और 68.448 68.448 मतलब अपने कोई swap ratio में यह समझ में आ रहा है कि R के shareholders को नुकसान हो रहा है और P के shareholders को gain ठीक है चल question number 14 का answer match कर लेंगे 142 और 68.44 अब इस question में profits add करके P multiply करके भी answer निकाला जा सकता है price per share after merger price per share after merger यह तो अपने निकाली दिया affect on share price of both the companies if directors of P expect their own pre-merger P ratio to be applied to the combined earning ठीक है हम तो इसी की बात कर रहे थे हैं मैं तो बोल रहा था कि दूसरा तरीका यही हो सकता है सामने वाले के merge form का value निकालने का तो यह तो उनों ने वैसी अलग से मांग लिया इसका मातला point number two और ज़्यादा signify करके clarify करके बता रहेगी original market value यह total value रहेगी आई अब इसके basis पे solve करते हैं दोनों की earnings combine हो जाएगी earning हो गई 10.5 को add करना हाँ 10.5 और 9.45 after tax वाले को 19.95 ठीक है shares हम तो यही मान रहे हैं कि 37 crore shares है ठीक है तो इसका मतलब 0.539 EPS PE combined firm में P का लगेगा याने 12 तो market price 6.47 6.47 P के shareholders की value हो गई 6.47 multiplied by 25 और R के shareholders की होगी 6.47 multiplied by 12 77.64 161.75 इसमें भी अपने को तो यही दिख रहा है कि R के shareholders को नुकसान हुआ है हाना आई ये question number 14 match कीजे 6.47 6.47 combined price उसको 5.04 से compare किया और 5.67 से compare किया 6.47 को 5.67 से compare किया पर जब वो compare इन्होंने price को compare किया तो उसमें उन लोगोंने पहले तो उसको ratio लगा दिया न 5.18 होगी 80% 80% 6.47 का 80% 5.18 उस तरीके से ठीक है चलो आगे बट रहा है तो अपनने question number 14 देखा भी 16 D-merger का है तो अभी नहीं करेंगे 19 हो गया है 20 हो गया है 21 हो गया है 22 D-merger का है बाद में देखेंगे 23 हो गया है 24, 25 हो गया है 26 पहा जागी 26 AB Limited is planning to acquire and absorb the running business of XY Limited Valuation is based on the recommendation of merchant banker and consideration is to be discharged in the form of equity shares by AB Limited शेर्स देगे हम लोग acquire करके 31st March the paid up capital of AB Limited consists of 80 lakh shares of 10 each जो acquirer है उसके 80 lakh shares outstanding है highest and lowest market value 570 और 430 है in last 6 months याने कहीं न कहीं हम पितले 6 महीने के basis पे जो price में fluctuation है या जो price है उसमें कहीं शायद averaging करेंगे कहीं averaging करेंगे और वो price पर अपना share देंगे ठीक है for the purpose of exchange the per share is to be recurrent on the average of the highest and lowest of the last 6 months we were 570 और 430 divided by 2 500 का average price मान रहे है 500 का average price अब उन्होंने दिया है XYZ की balance sheet XYZ की independent merchant banker engaged in the negotiation has produced the following estimate of cash flows जिस entity को हम acquire करने की बात कर रहे है उसके cash flows दिये वे हैं आपको ठीक है आने वाले 5 साल और end में terminal value का भी estimate दिये terminal value 5 साल बात का it is a recommendation of merchant banker that business of XY may be valued on the basis of aggregate of discount cash flow at the rate of 8% at the rate of 8% और 8% का discount rate दिया हुआ है आपको तो multiply कर देंगे simply तो यह देखो 0.93 0.86 7974 68 और terminal value भी तभी की है 0.68 के basis पे चीक है चलो फटा फट cash flow basis पे value निकाल देते हैं आप लोग calculate कीजेगा मैं यहाँ independently सबके figures नहीं लिक रहा हूँ कर दो कर दो झाल झाल पॉक आ है 592.4 592.4 और दूस्रा तरीका उन्होंने बोला नेट आसेट वैल्यू अब नेट आसेट वैल्यू क्या होता है नेट आसेट वैल्यू मतलब कि कि इतना सा teh 250 मतलब इसमें क्या है ऐसा बोल रहूम् उछ बतता भी नहीं है इसमें तो 250 तो एक value आ रही है 592.4 और एक आ रही है 250 question number 26 आईए दिखते है 500 का average price 592.4 value on net asset basis 250 ठीक है यह दुनों match हो गए है अब आगे बट रहे है उसने बोला है आपको average करना है इन दोनों का यह दोनों method से जो values आ रही है उसका average करना है याने दोनों की value को divide by 2 कर दीजिए 421.2 देख ली जा रहा है कि नी calculate the total value of business of XY limited number of shares to be issued हम 500 का अपना एक share issue देने वाले है ब्राबर है तो हम सामने वाले को 0.8424 0.8424 lakh shares देने वाले है number of shares to be issued basis of allocation of shares among the shareholders of XY limited basis of allocation of shares among the swap ratio swap ratio पूछ रहा हो आपको 0.8424 divided by यहां 10 each के share है और 5 each के भी shares है तो 10 each के 20 lakh और इनको अपन equivalent shares बोलेंगे 5 lakh भाई 5 रुपए के 10 lakh shares याने 5 lakh shares आना तो divide by 25 lakh कर देता हूं तो swap ratio आ रहा है 0.033696 0.033696 आईगे बस swap ratio match कर लेते हैं 84,240 shares देना है तो यह तो निकाले ही था अपने है 84,240 shares सामने वाले के equivalent shares निकाल दिया और वह equivalent shares के basis पे 20 तो 5 के ratio में उन्होंने बाढ़ भी दिया distribution अमों के shareholder मैंने सिफ swap ratio निकाला था मैं सिफ swap ratio नहीं आपको distribution भी बताना है कि किते किते shares किस कि shareholder को देना है तो भी उन्होंने question number 27 R and S companies operate in the industry and financial statement हार as under दोनों companies के profits को दोनों companies की balance sheet आपको दीवी है tax rate भी दिया है earning after tax भी दिया हुए number of shares दिया है dividend payout ratio दिया है dividend payout ratio और market price दिया है assume that both companies are in the process of negotiating a merger through exchange of equity shares तो बोलता है पहले तो decompose करो the share price of the company into EPS and कहां क्या हाँ EPS and PE हमने question number 26 किया था इसमें भी हम यही कर रहे थे decompose करना EPS में और PE में तो चलो वो बोलता है कि share price के दो तुकडे बताओ इसमें EPS क्या है और इसमें PE क्या है हमारे पास earning after tax है हमारे पास number of shares है तो earning after tax divided by number of shares EPS आ गया ठीक है यहां लिखते जाता हूँ company का नाम है R और S तो EPS हो गया 2.665 दूसरे बाले का 249600 divided by 1,60,000 1.56 ठीक है market price आपको दिया हुआ है 50 और 20 तो इसका मतलब PE हो गया 50 divided by 2.665 18.76 और 20 divided by 1.56 12.82 ठीक है फैला बाला part also segregate EPS into return on equity and book value intrinsic value of the component चलो हमारा जो book value per share है book value के उपसे शुरुवात कर रहा है तो ये दोनों का total हो गया 24,00,000 divided by 2,00,000 shares 12 रुपे ये है 16,00,000 कोई reserves नहीं दिख रहे तो 16 रुपे दिवाइड बाइड नहीं 10 रुपे 10 रुपे 10 रुपे return on equity EPS divided by book value 2.665 divided by 12 22.21% और 1.56 divided by 20 is 15.6% ठीक है चलिए पहले यहां तक के match कर लीजे cushion number 27 के data को 22.21 15.6% ठीक है चलो पढ़िया आगे बढ़ रहे हैं estimate the future EPS growth rate of both the companies आपको dividend payout ratio दिया है dividend payout ratio मतलब retention ratio आप बता सकते हैं अगर 20% dividend pay कर रहे हैं तो retention ratio 80% है और अगर 30% का dividend payout ratio आपको 70% है retention ratio ठीक है cushion के अंदर में आपको growth rate दीवी थी ना अगर आप कोई dividend pay करके बचावा पैसा reinvest कर रहे हैं बचावा पैसा reinvest कर रहे हैं तो return on equity का retention ratio के basis पे आपने को growth rate मिल जाएगा growth rate is equal to return on equity multiplied by retention ratio याने 22.21 का 80% 17.77% और 15.6 का 70% 10.92% यह growth rate आगया दोनों की दोनों कमनी इसका 17.77 और 10.92 फिर हमने पढ़ा था यहां तक के पहले हम लोग compare कर रहे थे हैं तो देख रहे थे कि market price R का बेटर है EPS R का बेटर है PE R का बेटर है book value R का बेटर है return on equity R का बेटर है growth rate भी R का बेटर है याने कि R के कम share S को take over करते हैं समय S के हर एक share के बदले R का एक share से कम देना चाहिए ठीक है अब वो आपसे मांगेगा range based on expected operating synergies are estimated intrinsic value of S limited equity share will be 25 per share सामने वाले का intrinsic value roughly 25 rupees हो जाएगा you are required to develop a range of justifiable equity share exchange ratio that can be offered range range यानि minimum maximum minimum maximum क्या range में आप shares दे सकते है minimum कितना और maximum कितना that can be offered by R limited to the shareholders of S limited R limited to the shareholders of S limited आप maximum कितना देने को तैयार रहेंगे उनको ये निकाल के देना है तो अगर आपको याद होगा question no.28 जब हमने किया था start कहीं ना कहीं इंच आप questions से हम लोगोंने किया था तो मतलब revision के point of view से हम इसको end-end में कर रहा है कि भई minimum निकालते से हम हम बोल रहे हैं सामने वाले के share orders अपने share का loss तो करेंगे नी उनका जितना share value है उत्ते तो ratio में shares चाहिए ही रहेंगे यानि कि market price basis market price basis यानि अगर मैं minimum बोलूं minimum तो minimum रहेगा 20 by 50 ठीक है तो यह point 4 और अगर हम maximum बोलें तो हमको उससे जितना फाइदा हो रहा होता maximum उसको pass on करेंगे उससे जादा तो देंगे नी तो उसका share का price 25 वर्थ का है 25 वर्थ का तो that is the maximum benefit हाना तो 25 by 50 0.5 यह range हो जाएगा यह range हो जाएगा कि हम 0.4 minimum और 0.5 maximum देने को तहीं आ रहे हैं और कौन सा justifiable है कौन सा justifiable है तो सीधी बात है lower side पे justifiable है 26 27 27 ही कर रहे था न 0.4 lower limit 0.5 maximum limit और lower side पे रहना चाहिए क्योंकि सब कुछ S का R का better है compare to S ठीक है question में बाकी के parts पूछे वे नहीं है जो question number 28 में पूछे गए थे ठीक है अपन calculate करके देख लेते हैं अपन calculate करके देख लेते हैं उन्होंने बुला calculate post merger EPS 4th part में question number 28 से उठा रहा हूं जो मैं 27 में आप से solve कर रहा हूंगा calculate post merger EPS on the exchange ratio of 0.4 is to 1 में यहीं बान रहा हूं 0.4 is to 1 हमने lower 0.4 ही दिया था offered by BA limited and NGKate immediate EPS accretion or dilution if any that will occur to both the shoulders चलो तो हमने देखा था दोनों का earnings हमको पता है पहले दोनों का earning ले लेते हैं दोनों के earning का total है 5,33,000 और 2,49,600 7,82,600 ठीक है earning हो जाएगी combined 7,82,600 shares हो जाएगे combined अपने 2,00,000 शेर और सामने वाले के 1.6,00,000 into 0.4 जो हमने उनको दिया याने 0.64 तो 2,64,000 shares मतलब EPS हो गया 78,2,600 divided by 2,64,000 2.96 2.96 P.E. अपना लगेगा कितना P.E. निकाल लेते हैं 18.76 तो market price हो जाएगा 55.53 55.53 एक बार समद लो उसने क्या मांगा था आप से उसने बुला calculate post-merger EPS निकाल लिया based on exchange ratio being offered by BA and indicate the immediate EPS का accretion और dilution EPS का accretion और dilution अपने को बताना है ठीक है तो एक तो है R earnings पे किसका क्या accretion है और किसका क्या dilution है R और S before merger EPS कितना था before merger EPS अपने निकाला था 2.665 और 1.56 after में R को तो कोई नए shares नहीं मिले तो उसका EPS होगया 2.96 तो उसको तो फाइदा ही हुआ S को 2.96 का 0.4 क्योंकि उसको हर एक share के बदले 40% share मिले तो swap ratio multiply हो जाएगा 1.184 तो S dilution में R accretion मतलब benefit में ठीक है totality में भी निकाल के दे सकते हैं हम लोग multiply it by number of shares चलो question का next part था based on 0.4 is to 1 pre-merger PE ratio will continue या अपने किया था market price निकाला था अब बोला बताओ accretion dilution तो market price के basis पे बोलते है market price के basis पे before में R का market price था 50 और दूसरे का 20 after में R का हो गया 55.53 तो वो तो फाइदे में आ गया अब सामने वाले का 55.53 multiplied by 0.4 याने 22.21 22.21 तो S भी फाइदे में आ गया तो value wise तो benefit में है S के shareholders earning wise वो लोग loss में है पर value wise तो लोग benefit में ही है और value ही main तो value में आगर वो लोग benefit में है तो कोई दिक्कत ही नहीं है किसी प्रकार की I hope यहां तके पुरा का पुरा clear है समझ में आया होगा ठीक है तो यह था अपना question number 28 I think we are done 29 हो गया था 30 demerger पर चलिए ठीक है एक बार का यहां पेंट करते हैं तो चलिए अब जो illustrations दिया है उनको solve करते हैं और फिर demerger की concept के साथ शुरुबात करेंगे illustration 2 page number 13.25 Company X contemplating to purchase Company Y Company X has 3 lakh shares EPS to a 30 per share ठीक है तो हम X के बारे में और Y के बारे में लिख लेते हैं Company X के 3 lakh shares है Market Price आपको दिया हुआ है 30 per share Y के 2 lakh shares है Market Price 20 per share EPS is 4 and 2.25 Management are discussing 2 alternatives पहला है proportion of relative earning per share of 2 companies याने EPS के ratio में बाठ दो तो swap ratio on the basis of EPS 2.25 divided by 4 याने 0.5625 0.5625 ठीक है दूसरा 0.5 per share 0.5 to 1 swap ratio 2 है 0.5 ठीक है You're required to calculate EPS after merger under 2 alternatives तो पहला alternative तो मैं calculate नहीं कर रहा क्योंकि EPS के basis पेगर swap ratio है तो बाद में EPS X का ही रहने वाला है पूर कुछे नहीं होगा दूसरे वाले case में हम लोग check करेंगे हमें पहले जानना है कि earnings कितनी है तो consolidated earning हो जाएगी 4 रुपे X का multiplied by 3 lakh shares X के plus 2.25 Y की earning multiplied by 2 lakh shares Y के divided by अब नया वाला EPS चाहिए तो पहले यह निकाल लेते हैं यह हो गया 16.5 lakh तो नया वाला EPS होगा 16.5 lakh divided by X के तो उतनी ही shares रहेंगे plus हम 2.25 into 2.5 shares देने वाले हैं तो 1.125 ठीक है तो it will be 16.5 divided by 4.125 यहाने EPS 4 ही आ रहे हैं यहासा किसे 4.5 plus 43 है 12 16.5 2.25 divided by 2 1.125 plus 3 4.125 16.5 divided by 4.125 is 4 और 0.5625 तो अगर हम 0.5625 shares देंगे अच्छा एक मिनुट एक मिनुट एक मिनुट मिनुट सॉरी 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 मैं यहां पर shares 2.25 के fraction में ले लिया number of shares तो 2,00,00 है न तो 1,00,00 share दे रहे हैं 1,00,00 share में इसे गलती होगी 1.125 1,00,00,00 share दो लेना था मैंने EPS पर multiply कर दे तो 16.5 divided by 4, 4.125 4.125 ठीक है show the impact of EPS to shareholders of both the companies X और Y पहले वाले case में तो कोई दिक्रत नहीं है पहले वाले case में EPS maintained रहेगा तो वो वाला मैं नहीं solve कर रहा है मैं second वाले ही कर रहा हूँ before में इसका EPS 4 था X का और Y का 2.25 था after merger इनका 4.125 तो ये तो गेन में है सामने वाले का 4.125 पर fraction यानि कि 2.5 swap ratio से multiply करना पड़ेगा ठीक है यानि 2.0625 2.0625 तो ये loss में है तो X को गेन हो रहा है Y को loss हो रहा है बस ये बताना है gain और loss निकाल के देना है ठीक है impact on EPS of 2 companies चलिए ये यहाँ पर बताय हुआ है 0.125 gain 0.1875 का loss moving ahead to the next illustration X is studying the possible acquisition of YB by way of merger आपको after tax earning दी है number of shares दी है अगर मैं divide कर दूँ तो EPS आ जाएगा मैं यह EPS लिख रहा हूँ 10,00,000 divided by 2,05,000 और 3,00,000 divided by 50,000 shares छे market price दिया है उससे P.E. मिल जाएगा ठीक है तो 75 divided by 5 पंद्रा और 60 divided by 6 तेन ठीक है if the merger goes through by exchange of equity shares and exchange is set as per current market price what is the new EPS current market price के ratio में अगर रहेगा तो 60 by 75 ठीक है 80.8 0.8 तो नया क्या रहेगा EPS 13,00,000 की earning हो जाएगी 10 or 3 मिला के divided by 2,00,000 share plus सामने वाले को 50,000 की 80% देंगे आने 40,000 shares तो 2,40,000 तो 13,00,000 divided by 2,40,000 5.416 या 417 ठीक है या नया EPS है B wants to be sure that earning per share is not diminished by the merger B, B को चाहिए कि earning diminished ना हो what is the relevant exchange ratio तो exchange ratio EPS के ratio में रहना चाहिए याने 6 by 5 ठीक है 6 by 5 ये ratio में रहना चाहिए I hope it is clear चलो देखो 40,000 shares देंगे present earning उन्होंने निकाल के दी है A limited is rupees 5 therefore 60,000 shares 1.2 60,000 shares उन्होंने जैसे निकाला हम लोग उने ratio के basis के निकाल दिया ठीक है I hope समझ में आ रहा होगा यहां तक के आगे बढ़ रहा है illustration 4 देखे तो आपका current EPS दिया हो एक मत पहले question पढ़ लेता है Simpson is considering merger with Wilson the data below are in the hands of both the directors issue at hand is how many shares of Simpson should be exchanged for Wilson both are considering 3 possibilities आपके सामने 3 possibilities है है तीन बार हम लोग उन्होंप अंसर निकालना है ठीक है you are required to construct the table demonstrating impact in all चलो हम निकाल लेता है आपको current EPS दिया है आपको shares outstanding दिया है EPS दिया है अब हमको क्या निकालना है shares outstanding किते रहेंगे वो निकालना है EPS निकालना है price per share निकालना है वो बलता है P 10 और रहे गा यानि market value 35 लाकी रहने वाले यानि हमें price per share shares outstanding और EPS निकालना है in all 3 cases आईए मैं लिख देता हूँ यहाँ पर Case 1 Case 2 Case 3 हम कितने shares दे रहे हैं 20, 25, 30 चौद Simpson के shares outstanding जो है वो तो 50 रहेंगे वो तो नहीं बदल रहे हैं तो यह तो share issued है Simpson के shares 50,000 ही रहने वाल है तो उन्होंने बुला था भई share outstanding बताओ तो यह तो हम बता देंगे shares outstanding पहले case में 70,000 दूसरे case में 75,000 और तीसरे case में 80,000 फिर उन्होंने बुला EPS बताओ Earning in all 3 cases 3.5 लाकी रहने वाली है तो EPS हो जाएगा पहले case में 3,50,000 divided by 70,005 रुपे 3,50,000 divided by 75,004.67 और 3,50,000 divided by 80,000 4.375 फिर उन्होंने आपको बुला कि आप price per share बताईए 35,00,000 याने PE के basis पर बता देंगे आपन PE 10 है तो इसका मतलब market price is 50, 46.7 और 43.75 काईदे से question खतम हो गया फिर भी हम existing shoulder के angle से इस question को थोड़ा सवर solve कर लेते हैं कि भई existing shoulder के लिए market price क्या था? value of firm के basis पर अपन solve कर रहे है market price था 40 और 100 ठीक है? value basis पर अपन solve कर रहे है कि before क्या था? 40 और 100 हाँ ना? चलो after में इनके लिए तो 40 after में case 1 case 1 50 हो गया? 50 हो गया? और एक मिनिट इसको ऐसे नहीं लिखते है before में किस के लिए? Simpson के लिए price था 40 और Wilson के लिए price था 100 after में Simpson के लिए price 50 तो गेन पर है और Wilson के लिए ratio देखना पड़ेगा कि भी उसके 10,000 शेहस थे आप 10,000 शेहस के बदले में उसको 20,000 शेहस दियो डबल दियो बरबर तो 15 to 200 15 to 200 no gain no loss बढ़ी है ये तो हर केस में सेम ही रहने वाला है अब यहाँ price 50 हो गया यहाँ price 46.7 हो गया तो he's at gain 46.7 43.75 he's at gain Wilson के केस में आपने 2.5 ताइम्स शेहर दे दिये 2.5 ताइम्स तो 46.7 into 2.5 समझ रहे ना swap ratio 2.5 है सामने वाले के 10,000 शेहर थे उसके उतले 25,000 शेहर दे रहे हो जादा शेहर दे रहे हो ठीक है तो 116.75 ये भी gain पर है फिर अगला देखो 43.75 into 43.75 into 3 times 3 times share दे रहे है तो 131.25 यहाँ पर भी gain पर है I hope यहाँ तक है पूरा का पूरा clear है तो Wilson first case में gain पर नहीं है बाकी दोनों में gain पर है Simpson तो तीनों ही cases में gain पर है EPS Simpson का Wilson का before तो before वाला EPS question में दिया हुआ है 4 और 10 after में Simpson का Wilson का हमने EPS निकाला था 5 दूसरे case में 4.67 और 4.375 तीनों ही case में gain में है Wilson पहले case में 5 इंटो 2 10 5 इंटो 2 10 तो same level पर है दोनों का P same है क्या दोनों का P same है इसलिए दूसरे case में 11.675 तीसरे case में 13.125 ठीके ना मैंने क्या किया मैंने से उपर जो मैंने market price निकाला था Wilson का उसको divide by 10 करके निकाल दिया इस बाइड by 10 करके I hope it is clear तो यह सब नोंने बहुत बार कर लिया बस एक बार और और practice कर लिए देखने के लिए कि यार जम रहा है कि नहीं जम रहा है but we are still continuing to solve question number 16 देखने है so question number 16 is the most common technique of valuation of companies याने अगर आप valuation report देखेंगे तो maximum time आपको इसी तरह की report दिखेगी projected cash flow or discounted cash flow technique यह हो है दिखें समझे yes bank wants to acquire yes limited wants to acquire no limited and cash flows are as under आपको 5 साल का cash flow yes का दिया है और merged entity का दिया है यह यह और no अगर साथ में आ जाए तो क्या cash flow रहेगा earnings would have witnessed 5% constant growth without merger and 6% merger on account of economies of scale after 5 years 5 साल बाद अगर merger नहीं होता है तो growth rate 5% रहेगा और merger हो जाता है तो 6% रहेगा terminal benefits की बात कर रहे हूँ terminal benefits long term वाला the cost of capital is 15% उन्होंने आपको cost of capital दे दिया है number of shares outstanding दिया है उन्होंने PV factors दिया है और बोल रहे है compute the value of yes limited before and after merger यानि आपको जो basically PV factors दिया है उनके basis पर discount कर दीजिए terminal cash flow निकालिए terminal cash flow को भी discount कीजिए ठीक है वो हो जाएगी value of the form तो ये तो हम लोग उने बहुत बार किया है portfolio management में भी किया है तो कोई बहुत ऐसा hard and fast नहीं है बहुत simple चीज है आई ये इसको discount करते है चलिए तो पहले yes लिख रहा हूँ मैं 175, 200 320, 340 और 350 PV factors दिये हैं आपको 0.87, 0.756 0.658, 0.572 और 0.497 तो present value निकाल देते हैं फटा फट मैं directly total लिखूँगा यहाँ पर independently नहीं लिख रहा हूँ ठीक है 882.44 882.44 अब merged firm भी यही लिख लेते हैं 400, 450 525, 590 or 620 चली 167, 9.27 अब हम निकाल रहे हैं terminal value तो terminal value में तो growth rate भी आड़ होगा 5% यानि last cash flow पे 5% आड़ कर देंगे तो 350 में अगर मैं 5% आड़ कर दूँ तो 367.5 और 620 में 6% आड़ कर दूँ merged firm के case में 6% आड़ हो रहे है 657.2 अब यह value है जिसको हमें discount करना है तो अब इसकी present value इसकी तो पहले present value लाना है 5th tier पे इसकी present value हम निकाल रहे हैं यह 6th tier का cash flow है न 6th tier से ला रहे हैं तो यह 6th year के beginning यानि 5th year end पे पहुँचेगा पहले वो आएगा terminal value तो यह तो सिर्फ cash flow है इस cash flow को discount करना पड़ेगा तो discount करेंगे discount rate दिया है 15% पर इसमें से मैं growth rate माइनस कर दूँगा वैसे यहाँ भी discount rate दिया है 15% मैं growth rate 6% माइनस कर दूँगा 15% ही था न 15% तो यह तो सिर्फ cash flow है 6th tier end का terminal value के लिए इसको discount rate से हटा देते हैं तो terminal value पर आ जाता है तो यह 6th year beginning की value आईगी याने 50 year end 50 year end देखिए 367.5 divided by अब मैं मान रहा हूँ कि आपने portfolio management देखा है और यह technique आपको पता है present value निकाल देखिए ठीक है 657.2 divided by 0.09 तो वो आ रहा है 7302.22 अब इसकी present value ले रहा है present value last year के basis पे last year का discount rate 0.497 है तो यहां आया 3629.20 और यह आया 1826.475 तो पुराना cash flow और यह नया cash flow इन दोनों को add कर देंगे तो value मिल गई value of form using discounted cash flow technique यह पूरी future cash flow इसमें discount हो गई तो 1826.475 प्लस 882.44 हो जाता है 2708.92 और 3629.2 प्लस 1679.27 मिला के हो गया 5308.47 यह value हो गई yes limited के before merger and after merger चलो पहला हो गया acquisition की value acquisition की value मतलब वैसे तो देना चाहे था इन्होंने मैं यह बता सकता हूं कि maximum कित्ता देंगे maximum कित्ता देंगे maximum इन दोनों का difference हम pay करने को तही आ रहे हैं क्योंकि यह तो हम कमा ही रहते extra जो मिल जाएगा वह हम देने को तैया रहे है तो वह गया 2599.55 2599.55 2599.55 चलिए यह देखते है question number 16 part 2 2599.55 चलिए यह आगे बढ़ेंगे तीसरा part है gain to the shoulders shareholders of yes limited को क्या फाइदा हो गया चलो देखते हैं तो yes limited के shareholder shares दिये वे थे न company के number of shares outstanding before the merger is same and companies agree to exchange in the ratio of 0.5 shares of yes limited for each share of no limited ठीक है 0.5 share of yes limited for each share of no limited चलो देखते हैं आपने यह value of the firm निकाल दी number of shares अगर मैं बोलू number of shares तो shares है हमारे अच्छा shares तो दिये नहीं है shares दिये वे नहीं है तो अब इसको कैसे निकालेंगे कि value to shareholders क्या हुआ हमको यह पता है कि firm की value हो गई 5308.47 और पहले अगर shares x थे shares अगर x थे तो अब वो 1.5 x हो गए क्योंकि हमने सामने वाले को 0.5 shares दी हमारे shares के ठीक है 0.5 share of yes limited for each share of no limited ठीक है क्योंकि पहले दोनों companies के shares same थे न shares outstanding in both companies वा same तो अगर yes में 1 shares थे तो no में भी 1 shares थे और yes के x shares और सामने वाले को अगर आप 0.5 shares दे रहे हैं तो उनके हो गए 1.5 shares याने value of yes limited shareholders value of yes limited shareholders divide करेंगे 1.5x तो cash price divided by number of shares market price per share market price per share multiplied by number of shares is value of the shareholders ठीक है न तो xx तो कड़ जाएगा cash flow को अगर आप number of shares से divide करते हैं तो value of market price हो जाएगा market price याने value क्या होना चाहिए एक share का और उसको multiply करते हैं number of shares से तो value of shareholders हो गया तो existing shareholders x है मैं बोल रहा हूं तो xx कट गया तो यह value हो गई 5308.47 divided by 1.5 3538.98 या 3599 3539 3539 को 2708 से compare कीज़े यह gain हो गया shareholders को 3539 अभी value हो गई तो वो हो गया उनका gain gain to the existing shareholders बस ही हो गया question number 16 का final answer आईए देख लेते हैं 3538.98 3538.98 3538.98 माइनस 2708.91 वो ही difference उन्होंने निकालके बताया है चलिए I hope यह भी clear है तो काफी simple concept था पर एक दूसरा नए type का question था cash flow techniques तो अब आगे बढ़ रहे हैं अब देख रहे हैं de-merger का question question number 22 से देखेंगे de-merger से related question है देखिए following information relating to fortune India Limited having two divisions एक company है Fortune India उसके दो divisions है pharma division and FMCG division आपको दो division का data दिया है pharma और FMCG paid up capital had 3000 lakhs of one each यानि 3000 lakh shares है fortune India decided to de-merger pharma as fortune pharma division अपने business में से एक division को अलग कर रहे है यानि अपना पूरा का पूरा company में पहले दो division थे एक pharma एक FMCG उसमें से pharma को de-merge करके अलग company बना रहे है ठीक है कब से 1st April 2009 से details आपको दी भी है company का secured loan, unsecured loan, current liability, fixed asset, investment, current asset सब कुछ आपको दी होगा है board of directors decided to issue necessary equity shares of fortune pharma of one each without any consideration to the existing shareholders existing shareholders तो पूरे company के owner थे अब उन में से एक part को अगर अलग कर देते हैं तो वो part के shares भी तो existing shareholders को देना पड़ेगा नहीं तो उनका तो नुकसान होगे न उनका नुकसान होगे आप समझ रहे हैं दो possibilities है de-merge करो और उसके पूरे के पूरे shares fortune India ही रखेगा as investments, subsidiary दिखाएगा उसको fortune pharma को जाइसी बात है उनका सेम ही रहने वाले है estimated profit दिया हुआ है दोनों अपनी इसके estimated price fortune pharma का दे दिया उन्होंने कि हम expect कर रहे हैं बाद में price यह होगा average P of FMCG sector 42 P of pharma sector भी दे दिया उन्होंने अब तो question है ratio in which shares of fortune pharma are to be issued to the shareholders of fortune India तो क्या ratio में बाते हैं तो यार market price के ratio में बाते हैं EPS के ratio में बाते हैं कुछ बताया नहीं उसने बस सोचिए, सोचिए आपको company का PE पता है आपको fortune pharma का fortune pharma का PE पता है आपको fortune pharma का market price पता है market price पता है PE पता है, यहने Shares पता है EPS, EPS पता है EPS अगर पता है तो जाहिर सी बात है कि Shares भी पता है अगर आप EPS निकाल सकते हैं किसी कंपनी का तो आप Shares भी निकाल सकते हैं क्योंकि Estimated Profit भी पता है Fortune Pharma का तो Shares तो Defined है ना Shares Defined है, यह नहीं सोचना है मुझे कि भाई Market Price के रेशियो में देना है EPS के रेशियो में देना है उन्होंने बता दिया आपको सब कुछ उसके basis में हम सर्फ Calculate कर रहे हैं, आईए करते हैं Calculate PE देखते हैं PE PE, Fortune Pharma का 25 ठीक है Market Price 24.5 Earning 1470 ठीक है EPS Market Price अपॉन PE 0.98 यानि Shares Earning divided by EPS 1500 लाग 1500 लाग Shares अब सामने वाले के जो Shares Outstanding है वो आपको 3000 दिये वे थे 3000 दिये वे थे तो Ratio क्या हो गया Ratio of Shares हो गया कि हम 1500 दे रहे हैं 3000 में यानि 0.5 का Ratio तो यह तो Define हो गया, कोई दिक्कत ही नहीं तो पहला पार्ट बहुत easy था बस समदना ज़रूरी है यह चीज Expected Market Value of Fortune India FMCG यानि Post Demerger पूछ रहा है वो आपको की Price क्या होगा Post Demerger तो ठीक है, आपने PE तो दिया ही है PE 42 42, After Demerger ही दिया हो है वो तो Profit 114910 का है और 1st April 2009 को Demerger हो गया यानि Profit से व FMCG Division का है 11900 तो PE multiplied by Earning, Market Value होता है Market Price नहीं, Market Value 11900 into 42 499, 800 Market Value हो गया Shares हमको पता है 3000 lakhs है तो अगर मैं इसको 3000 से divide कर दूँ तो Market Price 166.6 ठीक है आईए, पहले यहाँ तक के देख लेते है हम देख रहे है, Question 22 22 1500 Shares Ratio 0.5 ठीक है 11400, 3000 Shares EPS 3.8 अपनी तरफ से क्या गड़ भड़ भी फिर 42 से ही है 11400 है Profit मैंने 11900 लिख दिया 11400 तो 42 इंटू 11400 478 800 divided by 3000 159.6 तो सेम अंसर है बस मैंने 11900 लिख दिया था उसके करेंट फर्क आ गया 159.6 तो देखेंगे तो अंसर बहुत इजी है कुछ बहुत जादा नहीं है Question के अंदर में बहुत बेसिक चीज़े पुछी भी है आप लोगों को चलिए आईए आगे बट रहे है Book value per share of both the companies immediately after demurger demurger के बाद book value क्या होगा तो यहाँ पहले तो asset minus liability निकल जाएगा assets दिये भी है, liabilities दिवी है तो fortune pharma fortune pharma आपको जो dv.a value फार्मा और fortune इंडिया जो दिवी है वो fmcg वाली रहेगी न ठीक है उन्होंने बुलाए details of fortune इंडिया on 31st March 2009 and of fortune pharma on 1st April 2009 मतलब उसमें included है included है, अपने को exclude करना है तो यह हो जाएगा 2600 हाना fortune pharma on 1st April 2009 ठीक है unsecured loan 800 और 2400 यह थोड़ा आजीब हो गया बाकी सब तो बराबर माइनस हो रहे है 21,200-1300 is 9900 2400-7740 is 12,660 12,300-7,600 is 4,700 3,200-8,800 is 21,400 और 7,300-900 is 6,400 deferred tax asset या miscellaneous expenses negative 200 और वहाँ पे 60 ठीक है तो पहले तो अगर मैं यहाँ देखूँ तो 800-2400 तो minus 1600 हो रहा है ठीक है वैसे ही minus 200 minus 60 minus 260 हो रहा है asset side पे भी तो दो जगे पे थोड़ी सी गड़बड हो रही है total निकाल लेते हैं एक बार Fortune Pharma liability side total 4100 25 100 asset side 25 100 minus 25 400 21,000 Fortune Pharma का value 21,000 2600 minus 1600 plus 1900 Fortune FMCG 2900 44,900 44,900 44,900 में से 2900 minus किया तो 24,000 दोनों मिला के 45,000 Fortune India का total नेंगे तो वही हो जाएगा ये दोनों हो गई net book value divided by shares करेंगे तो book value आईए question number 22 में देखते हैं कि में को दो figures में doubt है कि वहाँ पर उन लोगों ने किया क्या क्योंकि there is some conversion कुछ पार्ट loan में convert हुआ है या ऐसा कुछ तो हुआ है जिसका data missing है उन्होंने सिवh asset और outside liabilities करके अलग-अलग निखाल दिया 21, 24 ठीक है हमने ऐसा नहीं किया था तो 24,000 और 21,000 21,000 divided by 1500 book value आ जाएगी और 24,000 divided by 3000 book value आ जाएगी चलिए I hope D-merger यहां तक कि clear है पूरा का पूरा किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी बहुत basic questions आते हैं मतलब एक company को अलग कर देना है उससे जो आपको primary company दीवी है उससे तो कुछ खास था नहीं इसमें बस इसमें जो पहला point है यार ratio क्या होगा वो click होना जरूरी है कि हाँ ठीक है आपने market price दे दिया आपने PE दे दिया आने कहीं ना कहीं आप shares जानते हैं ये click होना जरूरी है जब आप first part solve कर रहा हैं तो ठीक है so we are moving at एक और ऐसा ही question है question number 30 I believe question number 30 देखिए tiger limited wants to acquire leopard limited the balance sheet of leopard limited on 31st march is as under तो आपको पूरी balance sheet दीवी है फिर लिखा है shareholders of leopard limited will get one share in tiger limited tiger limited wants to acquire leopard limited ठीक है de-merger नहीं है tiger leopard को acquire करना चाहता है और आपके सामने leopard limited की balance sheet है shareholders of leopard limited will get one share of tiger limited for every two shares हर दो share के बतले एक share ठीक है याने अपन 35,000 shares देने वाले external liabilities are expected to be settled at 5 lakh rupees shares of tiger limited would be issued at a current price of 15 पर शे 15 रुपे में issue होने वाले debenture holders will get 13% debentures in the purchasing company for same amount 3 lakh के 3 lakh का ही मिलेगा debtors and inventory are expected to realize 2 lakh तो यह जो debtors है और यह जो inventory है इन नोनों से 2 lakh मिलेंगे जब कि टूटल 270 आ रहा है 270 Tiger limited decided to operate the business of leopard limited Tiger limited decided to operate the business of leopard limited as a separate division the division is likely to give cash flows to the extent of rupees 5 lakh याने कि आप बोल रहे हैं कि यार हम इसको अलग से run करेंगे आम इस business को run करेंगे याने कि कही ना कहीं feasibility के उपर question रहने वाला है feasibility देखते हैं ठीक है 5 lakh rupees for 6 years 5 lakh per year हर सा 5-5 lakh रुपे की earning होगी यह बोल रहा है Tiger limited planned that after 6 years the division will be disposed off for 2 lakh rupees 5-6 साल बाद यह division को disposed off कर देंगे disposal के 2 lakh मिल जाएंगे ठीक है cost of debt है 16% make a report advising the financial feasibility लेना चाहिए की नहीं तो देखो पैसा कुछ जा रहा है आज पैसा आज कुछ जा रहा है और future में कुछ आएगा आज भी external liability settle करने का कुछ पैसा देना है external liability यही वाली होगी ठीक है debenture holders को तो अपन debentures ही दे रहे है फिर अपन बोल रहे है future में पुरा का पुरा business dispose off करने के 2 lakh रुपे मिल जाएंगे याने debenture holders को अभी पैसा तो नहीं देना आपने को comparatively अभी पैसा नहीं देना है हम उसके बदले में हमको debentures ही देने की बात कर रहे है ठीक है cash आ जाएगी debtors से कुछ पैसे मिल जाएगी inventory से कुछ पैसे मिल जाएगी cash तो पढ़ी है cash तो अभी 50,000 plant and equipment जो है plant and equipment 13 lakh रुपे के तो जो plant and equipment है 13 lakh रुपे के वो नहीं बिक रहे है अभी वो तो use होंगे ना उसके करेंट 6 साल cash flow होने वाला है तो cash flow का present value ले ले लेंगे और 6 साल बाद अपन dispose off करेंगे तो क्या वो plant and machinery को dispose off करेंगे तो उसके अपने को 2 lakh रुपे मिलने वाले है ठीक है 1862 प्लस 0.743 प्लस 0.641 प्लस 0.552 प्लस 0.476 प्लस 0.41 तो 3.684 multiplied by 5 lakh 18 lakh 42,000 ठीक है 18 lakh 42,000 चलो disposal के 2 lakh मिलेंगे multiplied by 0.41 तो 82,000 और add हो गए चलो यह बढ़िया तो यह हो गई अभी तक की value inflows यहां लिक रहा हूं inflows आप properly present कर सकते हैं institute का answer दिया हूँ है 19 lakh 24,000 अब बात करते हैं outflows की आपने shares दिये कितने 35,000 क्या price के 15 रुपे के तो 35,000 into 15 5 lakh 25,000 पर external liabilities भी settle कर रहे हैं तो 2 lakh रुपे नहीं 2 lakh रुपे नहीं external liabilities को settle करने के 5 lakh रुपे यह भी outflow है ठीक है पर अपने को कुछ पैसे realize हो गए realize amount तो सीधी बात है 2 lakh रुपे realize हो गए तो उत्ते से आपका expense कम हो गया बराबर है आपके पास cash पढ़ी है business में already 50,000 तो उत्ते से आपकी liability और कम हो गई I hope यहां तक के clear है तो यहां तक के आ रहा है 7,75,000 ठीक है अब बतता है debtors same amount ने debentures debentures तो debentures same amount के है 3 lakh ठीक है debentures 3 lakh रुपे के उसके हर साल interest देंगे फिर उसके आदे end में maturity आईगी यह भी एक प्रकार का outflow तो सब मिला के 10,75,000 inflow से जादा है hence business is seems to be feasible तो as such कुछ बहुत जादा समझाने के लिए नहीं था मेरे पास 10,75,000 18,42 और 82 यह दो value अपने निकाली थी ठीक है तो net आ रहा है net अपने निकाला नहीं है आ जाएगा 10,75,000 minus 19,24,000 8,49,000 कोई concept नहीं बता है मैंने इस question का ठीक है यह solvable है आराम से manage कर सकते हैं आप किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी इस question को solve करना है ठीक है I hope question number 30 50 भी आप लोगों को जंग गया होगा बहुत basic था यहने सिर्फ calculations थे और कुछ नहीं बस यह समझना था हाँ भी feasibility test है inflows और outflows को compare करना है बस